स्लामों अलेकुम मैं हूँ एसन महमूद एंड वेलकम तो जायूंस लास्ट सीरीज में हमने अपनी न्यूसपेपर एप के कोर्स को कम्प्लीट किया था जिसमें कि हमने एक न्यूसपेपर एप बनाई थी फ्रेंट एंड में रियक्टियर्स को यूज़ करते हुए और बैक एंड में लालावल को यूज़ करते हुए ये एक नई सीरीज होने वाली है जिसमें हम उसी सीरीज पर कंटिनुव करेंगे और वो जो हमने एप बनाई थी उस पर टेस्टिंग करेंगे ऊप टेस्टिंग में बहुत कुछ में आजाता ऐ तेस्टिंग में करन next ने या एक ने और मका आलो सबसे पहले के मिन इन ये तेस्टिंग तेस्टिंग आजाती है और भी बहुत ज्यादा तेस्टिंग کی फॉर्म्स होती है बोसुत zd DO होता है और मकसद होता है हम इस परक्ष्स में सबसे पहले अपने परजक्स से स्टार्ट करेंगे यह द देखेंगे कि हमारे परजक्त में कौन-कौन सी टेस्टिंग प्री-डिफाइन है बिसीकली जब अपने परजक्त बनाया था क्योंके हमने आरनिक को यूज करते हुए अपना परजेक्ट बनाया था सिर्फ उसको यूज करते हुए उसकी एलाई को क्योंकि उन्होंने एक वाइलेंट प्लेट स्टार्टिंग के लिए बनाया वाद में हमने आइनने को रिमॉफ कर दिया था क्योंकि उसमें जरा इशूस हैं इस वजह से और इसके साथ भी कंपेटिबल नहीं है अगर बाद में वो कर देते हैं तो वैलन गुड लेकिन उसकी वजह से और क्योंकि हम वीट को यूज कर रहे हैं तो उसके साथ हमारे पास वीटेक्स आ गया है और साथ में एक और उन्होंने हमारे लिए टेस्टिंग फ्रेमवर्क को से चलते हैं वीडियो की तरह पहले हम यह देखेंगे कि हमारे प्रजेक्ट में क्या क्या टेस्टिंग सेट अप है उसके बाद फिर हम एक टेस्टिंग की टाइप से स्टार्ट करेंगे उसमें कुछ टेस्ट्स लिखेंगे और बाद में फिर हम अपने टेस्ट केसिस को डिफ in one un'tasso light करेंगे को complete करेंगे जब हमारी सारे product complete हो जैघने हम उनको एक दफ़ारण करेंगे और उसके बाद अगर हमने एक Old Testing टाइप साथ continue उवा MEM करेंगे आधर यूजिए के साथ से 알 से कंप्लीट करेंगे चलते हैं वीडियो कीत तरह स्टार्ट करते हैं सबसे इंपॉर्टन ट्वेस्टन से वट इस टेस्टिंग, टेस्टिंग क्या है? जब भी हम कोई सॉफ्टरे लिखते हैं तो उसमें टेस्टिंग ज़रूरी होती है वो बिसिकली मैनुल टेस्टिंग हो सकती है वो उटोमेशन टेस्टिंग हो सकती है और भी बिसिकली यह दो मेन टाइपस है मैनुल टेस्टिंग मेन के कोई एक यूमन बीन बैठा हो और वो वेबसाइट ओपन करें कोई भी एक वेबसाइट उसमें ओपन कर लिया और जब वो वेबसाइट ओपन हो जाए उसके बाद फिर वो वन बाई वन उस चीज़ को टेस्ट कर रहा हो कि वो इसके बटन से पर क्लिक करके देखें वो बहुत है और उसके रिजल्ट को चेक करें कि वो जो रिजल्ट आया वो ठीक है यह सारी मैन्वड टेस्टिंग है एक एक एक्चल हुमन गिन बैठा हूग है वह एक्चुली चीजों पे क्लिक कर रहा है और उसके रिस्पॉंस को देख रहा है, उसने इसे बटन पे क्लिक किया, उसने देखा कि नैविगेशन होई है, कि नहीं होई, रिस्पॉंस टाइम कितना आ रहा है, ये सारा कुछ, उसके बाद हमारे पास next form आती है, वो है automation testing, उस के बाद जब एक दफा वो test cases को develop कर देता है, तो बाद में सिल्फ मशीन का काम होता है, जब भी tests करने होते हैं, आप scripts को run करते हैं, उसके बाद उन scripts को जब भी जरूरत होती है, run किया जाता है, और वो scripts automatically पूरी जो भी test cases define होते हैं, उनको run करके जो test cases pass हो जाते हैं, उसकी report generate कर देता है, और जो fail हो जाते हैं, उनकी भी report generate कर देता है, और depending on के हमने failed cases पे alerts लगाए होएं, तो वो alerts वगारा भी send कर देता है, वो predefined cases होते हैं, जिस पे सिल्फ बच सिल्फ मशीन, जैसे के एक test case हम automation में लिख सकते हैं, आपने इस पे hover करना है, इस पे click करना है, और जो इसमें खुद वेट लगाना पड़ता है, और जब navigation आपकी complete होजाए, उसके बाद आपने search कर लेना है कि आपके जो page है, उसमें यह heading आई है, अगर यह heading आगी है, मतलब आप उस page पे आगए है, और आप URL को check कर सकते हैं, इस तरह के elements को check कर सकते हैं, जिससे कि आपको लगत Next, continue करते हैं कि तेस्टिंग क्यों जबूरी है, कोई भी software app development का project हो, उसमें टेस्टिंग बहुत ही important होती है, क्योंकि without testing, let's say कि हमने एक app develop किया है, और उसमें हमने एक button यह button जैसे develop किया है, इसका काम यह था कि जब users पे click करें, तो यह उसको contact page पे लेखे जाए, लेकिन let's say क जब user इस पे click करता है, तो वो इसको who we are इस page पे ले जाता है, तो अगर यह case है, और हमने इसको deploy कर दिया हम यही समझ रहे हैं कि user और हमने खुल भी इसको manual testing नहीं की, हमने सिरफ उस software को develop किया और deploy कर दिया, अब user इस पे click कर रहा है, और वो contact page के पे आने की बजाए, वो who we direct होता जा रहा है, इसकी वजह से नुकसान क्या हुआ कि जो potential clients पे जिन्होंने हमें reach out करना था latest generate होनी थी, वो सारी जाया होगी, इस वजह से, और यह सिरफ एक specific scenario है, इस तरह के और बहुत ज्यादा हो सकते हैं, तो testing किसी भी software development like cycle में important character pay करता है, उसकी basically success को ensure करने के लिए, अब next continue करते हैं और यह देखते हैं कि हमारा जो newspaper app का code है, उसमें already कौन-कौन से testing framework set up होई होई है, स्टार्ट करने के लिए मैं यहाँ पे code को उपन कर लोंगा, और last time हम इस project में काम कर गए थे और हमने अपनी जो newspaper app है, उसको complete कर लिया था, मैं आपको इसे run करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे के last time हम कहां तक काम कर चुके थे, यह back end है, और यह हमारा front end है, हम यहाँ पर आएंगे और इसको यहाँ पर run करके देख लिए, यह एप यहाँ पर हमारी काम कर रही है, और यह इसका कोर्स जायोंस को यूट्यूब चैनल पर अवेलिबल है, उसका लिंक आपको description में भी मिल जाएगा, जिसमें के हमने यह पूरी एप को develop किया है, react.js और larval को यूज़ करते हुए, उसके इलावा भी काफी चीज़ें यूज़ की हैं और वह सारा कुछ आप उस कोर्स में सीख सकते हैं, continue करते हैं और यहाँ पर code में वाफिस आ जाते हैं, यहाँ पर basically हम simple package.json को open कर लेंगे, और यहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास कौन कौन सी टेस्टिंग जो framework है, वो setup है, सबसे पहले क्योंकि हम WIT को use कर रहे हैं अपने development engine के लिए, तो हमारे पास VTACS automatically इन्होंने मेरे लिए configure किया हुआ है, जो के हम use कर सकते हैं यहाँ पर unit testing के लिए, basically VTACS यह Jest का alternative है, हमारे पास Jest, यह JavaScript testing के लिए है और यह basically काफी ज्यादा mature है, काफी लोग इसको काफी prefer करते हैं और यह काफी बहतर भी है, इसकी community ETC काफी ज्यादा अच्छा है, जैसे आप देख सकते हैं कि यह friendly 29.7 version पे हैं तो obviously यह काफी मुझे हो रहा है, इसके against VTACS निकाला है, जो के basically जरा latest modern syntax है, और जो modern features हैं वो इसमें काफी easily available है, लेकिन क्योंकि यह modern है, यह अभी Jest के मकाबले में काफी ज्यादा इसकी community, sport, ETC कम है, तो अगर आपने किसी बहुत बड़े project में unit testing implement करनी है, जो काफी ज्यादा आपको features और sport, community, ETC वगएरा आपको चाहिए, तो Jest आपके लिए ज्यादा recommended है, और अगर आपने basically unit testing से start करना है, और आप सारे modern features के साथ testing करना चाहरे हैं, तो VTACS एक आपके लिए अच्छी choice हो सकती है, हम यहाँ पे आते हैं, VTACS basically हमारे लिए already configured है, यहाँ पे हम अभी continue करते हैं, और देखते हैं और हमारे लिए क्या configure है, यह basically जो testing libraries हैं, यह use होती हैं, यह दोनों के साथ ही use होती है, VTACS और Jest, यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि Jest Dawn भी उन्होंने किया और हम इनकी behind the scene इसको भी use कर रहे हैं, लेकिन इसके लावा जो एक और important चीज़ में आपको दिखाना चाहता हूँ, और वो है Cypress, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि यह Cypress का folder यह basically बहुत ही important है, और बहुत ही ज्यादा powerful है compared to Jest और VTACS दोनों के, क्योंकि Cypress जो है वो एक complete testing framework है, Jest भी है लेकिन यह mainly unit testing पर focus की होगे, यह basically full end-to-end testing और component testing के लिए use होता है, और यह काफी मिचोर है, इसका currently version 11 या 13 चाहरा है, जो कि हम यहाँ से check भी कर सकते हैं, हम यहाँ पर आते हैं, और 13 इसका version चाहरा है, हम यहाँ पर Jest का version देख लेती हैं, Jest भी बहुत मिचोर है, उसका 29 जैसे हमने अर्वेड़ी देख लिए 29.7 चाहरा है, और VTX क्योंकि वह जड़ा latest है, modern है, तो वह अभी version 1 पर यह, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह अभी version 1 पर यह, तो यह दोनों काफी ज्यादा मिचोर हैं, compared to this, और यहाँ पर आप डाउनलोड्स की चेक कर सकते हैं, कि Jest क्योंकि बहुत ही ज्यादा, ब्रॉडली यूज होता है, और बहुत ज्यादा पराना है, तो इस वजह से यह काफी ज्यादा मुचोर है, continue करते हैं, और यहाँ पर, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको Cypress को, रन करके दिखाना चाहता हूं, ताकि आप थोरा सा Cypress को देख लें, कि साइप्रस का जो इंटरफेस है, वो किस तरहां का है, और उसके बाद पिर हम वीटेक्स को चला के देखेंगे, क्योंके वीटेक्स किस तरह भी यह कर रहा है, और लास्ट फिली फिर हम चेस्ट को इसमें सेट अप करेंगे, continue करते हैं, और Cypress को चला के देखेंगे, Cypress के साथ स्टार्ट करने से पहले, क्योंके हम यह जो हमारी Crunk Project की स्टेट है, इसको में टेम रखेंगे, तो हम सबसे पहले तो यहां से एक नई ब्रांच क्रीट कर लेंगे, जो के जिसको हम नाम देंगे, Frontend, Teststream, V1, क्योंके हम टेस्टिंग कर रहे हैं, अब इस ब्रांच से हम एक बैसिकली न्यू ब्रांच बना लेंगे, Cypress T1, सोरी, यहां पर हम कर रहते हैं, Frontend, Testing, Cypress T1, T for Test और V for Version, क्योंके यह Actual है और यह सरफ हम टेस्ट कर रहे हैं, इसमें आ जाते हैं और यहां पर जो हमने टेस्टिंग करने हैं उसको करते हैं, क्योंके हम सरफ और सरफ इसको Demo Purposes के लिए भी कर रहे हैं, बाद में हम इसको Actually Implement करेंगे, मैं यहां पर Package Door JSON में वाफिज आ जाता हूं, और यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास Command भी और रेड़ी सेट अप है, Test.E2E, EndToEnd, और उसमें हमारे पास जो Command है वो है Cypress Open की, यहां पर आपके पास Cypress Run की Command भी हो सकती है, मैंने इसको रिसेंटली चेंज ही आता Open में, मैं पहले आपको Run की Command के साथ चला कर दिखा देता हूं कि उसका क्या behavior आता है और उसके बाद दूसरी, इसको delete कर देते हैं, इसको भी delete कर देते हैं, default जो होंगे वो आपके पास सिर्फ और सिर्फ यह चीज होगी, features होंगे और यह फाइले होंगी, अब मैं इस test की command को run करता हूं, यह unit पर हम वाफिज आते हैं, इसको मैंने run किया, जो run की command है वो basically इसको open करेगी और headless mode में, यहां पर आप देख सकते हैं, headless mode में उस test को run करने के बाद, जो उसकी report वगएरा सारा कुछ generate करेगी और सारा कुछ headless mode में करेगी, इसको करके दिखा देगा, यहां पर आप देख सकते हैं, इसने screenshot भी लेकर दिखा दिखा दिया, कि यह fail हुआ है, और भी जो भी इसने reports और जद्रेट करनी थी, इसने सारा कुछ कर दिया, that's it. लेकिन मुझे इसका basically जो graphical user interface है, वो ज्यादा चलिकता है, तो इस वज़ा से मैंने इसको change किया था open में, अब इसको दुबारा run करेंगे, अब की बार यह basically cypress का graphical user interface है, उसको open कर देगा, और cypress यह सारी चीज़े हम manually खुल भी adjust कर सकते हैं, जो के बहुत ही straight forward है, आप सब cypress की website पे आएंगे, और इसको setup परना बहुत ही असान है, आप install cypress के आएंगे, वो आपको बता देगा, इस command को run करेंगे, वो configure करके आपके लिए, जो cypress की default configuration है उसको करते हैं, अब आपकी सारा यह docs में हैं, लेकिन हमने, आईवनिक के जो वायले प्रेटर्स को use ही इसलिए किया था, ताके हमें यह सारी चीजें predefined, pre-setup मिलें, और basic जो configuration है, वो हमारी पहले इसे ही हुई हो, आप यहाँ पे installing में आके यह सारा कुछ follow कर सकते हैं, अगर आपको कोई issue हो, अगर आप किसी और project के लिए लिए इस project में तो obviously आपके पास already available है सारा कुछ, यहाँ पे हम वाफिस आते हैं, यह component testing हम बाद में इस पे आएंगे, अभी इस पे नहीं जाएंगे, end-to-end testing यह देख सकते हैं, पहली configured है, इस पे click करते हैं, और यह basically मुझसे पूछेगा किस यहाँ पे, अभी यह दो हैं, यहाँ पे all be add कर सकते हैं, वो documentation में लिखा है, यहाँ पे यह जो लिखा हुआ है, यह test यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे click करूंगा, तो यह जो test था, यह चलना start हो जाएगा यहाँ पे, और यह test अभी, एक element डून रहा है, जिसकी container, hash container ID है, basically container की ID है, और उसमें, यह text डून रहा है, ready to create आया, basically जब हमने, अपनी app को बना component available था, और उसमें, जो main screen थी, उसमें यह चीज available थी, लेकिन क्योंकि अब हमने सब कुछ चेंज कर लिया, इस वजह से यहाँ पे यह चीज available नहीं है, तो हम इसको improve करेंगे, यहाँ पर basic साएक काम हम करने लगें, कुछ खास नहीं, इसको select करते हैं, that's it, इसको close, sorry, यह हमा इसको resolve करने का तरीका यह है, कि आप यहाँ पर, तीन यह forward slashes लगाएं, और बाद में, reference, types, equal to, cypress, और इसको close कर लें, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह type होगे, लेकिन इसके बिना यह क्या कह रहा था, इसको basically, मैं comment कर लें, कि आप mocha जो है, उसकी types को install कर लें, क्योंकि यह सारी types मोका में भी available होती हैं, लेकिन हमने वो नहीं करना क्योंकि हम cypress यूज कर लें, हम यह काम करेंगे, और cypress automatically इसको बता देगा, क्योंकि यह type का क्या मतलब है, क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो automatically सारा link create होगे, अब हम इस test को update करेंगे, तो यहाँ पर हम क login text is visible on login page, यह visit हम यही करेंगे, क्योंकि हमारा जो visit का URL हो, यहाँ पर automatically आजेगा, लेकिन हम इसको confirm करनेंगे, कभी हमने visit login को करना है, और उसके बाद हमने क्या करना है, इसको करना है, यहाँ पर get, get जो होता है, वो element get करने के लिए होता है, यह element है, और इसमें dot contains यह, और यहाँ पर आजाएगा login, इसको save करेंगे, और यह test automatically रणना होगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसमें login पर redirect किया, यहाँ पर इस element को select किया, और इसमें contains को check किया, वो यहाँ पर है था तो इस हो जाएगा, अगर आप इसमें कर देंगे कि does, sorry, dot function, किया अजा अम आप पर आप दो ओर आप दोगा किया, नहाँ अब душ प्लोगो, और सकते हैं, यहाँ पर प्ल question समें, यहाँ आप WAT, birा हो जाप आप start okay have you you uh झाल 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 यहां पे मैंने इसको इस तहां अब्डेट कर दिया है अब हम कलचा रहे हैं यहां झाल यहां पर झाल उसके साथ की है आप मैंने शोटकट की उसकी है Ctrl Shift I, Mac OS पे Command Options I आप Windows पे अप्टोर दबाएंगे तो यह उपन हो जाएगा और अगर इसमें आपको लोग चाहिए तो आप सिंपल जो पहा है Javascript का Console Log उसको यूज़ कर सकते हैं In JS Console, Save करेंगे तो यह यहां पे यह आप देख सेखते हैं कि आगए In JS Console एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहाँ हूँ यहां पे जो c y.get है इसके end पे आप .then लगा के इस element को यहां पे करके receive इसके ओपर यह सारे जो basically यह आपके पास actual जो element है j query element वो आगया mean कि आप इसके ओपर इसका text यहां पर लेके cost l text equal to this और इसको c y.lock भी कर सकते हैं यह basically यहां पे यह पास हो गया और contains यह basically इस वज़ा से पेल हो गया क्योंकि इसका जो काम था वसाला यही पे खतम हो गया और अब इस यह इसका रहतास यहां पे नहीं मिला क्योंकि यह then में हम चलेगे तो इसको खतम कर देंगे और यह चीज हम यहां पर कर देंगे यहां पर हम कर सकते हैं expect इस text को to equal और यहां पर जो भी आप जिसके equal के हम कहते हैं कि expect पर इस text को to be equal यहां पर b लगाना चाहें तो बी लगा लें otherwise to equal भी चल जाएगा दोनों चल जाएगे और यहां पर हम साइक्रस में आके यह देखें assertion यह assertions होती है और यहां पर बी लगा रहता हूं to be एक English syntax कंप्रीट हो जाएगा लेकिन इससे कोई यहां पर basically result में कोई फरक नहीं करेगा सिर्फ वो कहलें कि आपने उसको chain थोड़ी लगी कर दिया that से तो to equal direct भी चल जाएगा यह आपके पास लाएगा यहां पर यह जो element है यह जैक्यूरी element है जैसे कि आप देख सकते हैं यह लोग है यह सिंपल लोग है यहां पर इसको conclude करते हैं और next continue करते हैं Vitex के साथ Vitex के साथ continue करने के लिए मैं सबसे पहले Cyprus को यहां पर close कर ढूंगा और क्यूंके मैंने इसको पहले बनने था किया इस होजा से यह इस तरह हुआ है अब next continue करते हैं इसको मैं यहां पर close कर लोगा और यह भी और screenshot मैं चाहता हूं कि कोई भी backup ना हो क्योंके otherwise जो रैपो का size है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा तो मैं इसमें सिर्फ और सिर्फ एक चीज एड़ कर लोगा कि Cyprus में जो screenshot है वो हम exclude कर लोगा तो यह चीज हमारी exclusive होगी अभी के लिए बस इतनी इसको close करते हैं और इसको commit कर लिए यह हमारा हुगा है Cyprus testing demo completed अब हम वाफिज आ जाएंगे अपनी जो पहली ब्राश थी हमारी यह आप चाहें तो यही से अगली ब्राश बना सकते हैं मैं इसी से बना लिता हूँ क्योंकि हमने इसमें थोड़ा काम किया है तो मैं आप यही से एक नहीं ब्राश बना हूँगा frontend Vitex T1 यह हमारी नहीं ब्राश बना गी अब इसमें हम Vitex की testing करेंगे और सबसे पहले हम यह देख रहे हैं कि Vitex जो है वो basically थोड़ी से इसकी definition वगरा देख रहते हैं और फिर हम continue करेंगे क्योंकि क्योंकि यहां पर हमारे project में setup वगरा तो सारा हुआ हुआ है तो उसका तो कोई मसका नहीं है लेकिर हम उसको अगर खुद करना परे तो क्या उसका flow होगा क्या चीज़ है यहां पर मैं package.json में आता हूँ जो command हम यूज़ कर रहे होंगे यह वह यह वाली है test.unit for Vitex को यूज़ करेगा यहां पर जो वीट में आप देख सकते है test का जो parameter है वो already configured हुआ है json को यूज़ कर रहा है उसके बाद अगर मैं source में आता हूँ तो यह यहां पर setup हुआ है जो के jest dom extend जो भी उसकी support है उसको extract कर रहा है और उसके बाद हमारे पास अभी कोई test नहीं बना हुआ यहां पर यह इसकी basically default जो file है जो configuration की वह है कहां पर हम get set it पे click करते है ताके यह हमें आगे ले जाए basically ही है SP है तो वो loading में तोगा time ले रही है Vtex हमारा install है उसके बाद यह कह रहा है कि इसने यह sum बनाया है हमने इसकी जो भी file है end पे सरफ text.txt.js करना है हमारा obviously ts हो जाएगा और उसमें फिर Vtex से हम करेंगा expect test और यह sum यह basically test को start करेगा और expect कर दिया है ओके ठीक है यह direct उसको कर रहा है और हम उसकी जो configure, obviously यह इसकी काफी ज़्यादा configuration है काफी ज़्यादा इसमें चीज़ें होगी तो हम यहां पे simple side test लिखेंगे और उसके साथ इसको finalize करेंगे हम let's say के यहां से कोई function देख लेते हैं जिसको अगर हम use कर सकते हैं otherwise हम और के चीज़ देखेंगे ओके यह truncate को हम test कर दते हैं तो इसके लिए मैं यहां पर जो होगा बनाऊँगा vtex tests slash utils slash helpers dot test dot tx यहां पे हम import करेंगे vtex import करेंगे हम यहां पे देख लेते हैं क्या क्या है एक तो expect assertion के लिए describe block define के लिए test test के लिए और इसमें मुझे एक और चीज़ चाहिए from add slash utils helpers इसमें से मुझे truncate to title case भी कर सकते हैं लेकिन इसको बिल देख और यहां पे describe यह basically आपको रूप कर रहे हैं कि यह क्या है testing with vtex memo और यहां पे एक function और जिसमें test आ जाएगा testing testing truncate helper function using vtex ले हो गया और अब इसमें हमने करना किया है और यहां पर const result यहां पर const result truncate dot com यह आप में से भी कोई भी यूज कर सकता है यह आप सब के लिए सिंपल सा helper टूल बनाया है जिसको यूज करते हुए आप काफी जो इसमें टूल्स अवेलेबल है उनसे फाइदार सब्सक्ते हैं जिसमें के currently अभी एक percentage calculator available है word counter available CSS specificity यह टूंकेट का जो function है यह क्या करता है basically string लेता है और length का एक variable लेता है जो के अगर उस string की length उस length के variable से ज्यादा हो तो उसको basically उतना substring बना लेता है उसको cut कर लेता है string को उतना और end पे यह ellipse sign एड़ कर लेता है तो यहां पे मैं कहा जाता हूँ कि मुझे सिर्फ और सिर्फ तीन की count चाहिए तो इसमें क्या होगा कि यह तीन character को पकड़ेगा और end पे dot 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 add कर देगा तो टोटल जो length होगी वो six हो जाएगी और end जो होगा वो उसके साथ होगा तो यहां पे मैं कहा सकता हूँ expect sorry expect result to end sorry end close okay यहां पर basically साथ देखना पड़ेगा तो to to equal match which okay to यहां पर end बेद नहीं है तो आप basically इसमें कह सकते हैं to contain यह कह सकते हैं यह भी true हो जाएगा उसके लावा to to equal आप कह सकते हैं कि यह space v होगा क्योंकि हमने three character के हैं तो यह भी true हो जाएगा तो इन दोनों को देखते हैं अब इसको run करने का तरीका का यह है कि हम यहां पर command run करें npm run और यह हमारे पास command अब test.unit इसको run करेंगे यह automatically vtext क्योंकि हमारे प्रजेक्ट में configure हुआ यह sub को देखेगा क्योंकि यह helper text को इसने automatically define कर लिया और यहां पर यह कहरा है existing dot extend specifier in this okay यह basically इसकी configuration में पुरा साइशू आया अला कि हमने इसकी configuration change भी ने की यहां पर आते हैं यह कह रहा है इस चीज़ extend expect okay हम simply यह करते हैं कि जो भी यहां पर हमें error आ रहा है उस error को जब भी कोई error आए उसको सबसे पहले तो search करें और यहां पर हम ztools पी search देख रहते तो खेर यह यह ztools है इसमें से आप word counter यहां पर इसको use करते होगे यहां से जो भी यह था इसको वहां पर put करेंगे तो यह आपको बता देगा चार वर्ड रेक्टर जो भी आपने देखना हो उसके लावा भी है खेर इस पर आते हैं किसी एक पर चले जाएं और यह इसका solution है basically यह breaking chain 6 में आया उन्होंने इसको remove कर दिया और default के लेगे है that's it तो हम भी यही करेंगे हम इसमें आएंगे और इसको यहां से remove कर देंगे और इसी के साथ आप देख सकते हैं हमारी यह दोनों test pass हो गए ओके one passed, one passed दो session थी इसको यहां से close कर दो दो sessions थी दोनों pass हो गए और यहां पे हम इसमें message दे सकते हैं the string contains in it okay, अगर आपने इस तरह के helpful message messages देने हो तो इससे basically आपको फाइदा यह होगा कि जब आपका test अगर fail होगा यहां पर pass नहीं, fail में तो fail में basically यह the string contains यहां पर obviously फिर यह होना चाहिए the string does not contains this in it ताके obviously जब fail हो तो हमने आपके के string में यह नहीं है तो expecting to include this तो इससे काफी और अगर हम यह message नहीं देंगे तो जब जब default था वो यहां पर आप आजएगा तो आप चाहें तो इसको तुला सा बेतर कर सकते हैं उसके लावा आप और देख सकते हैं यह सब बोई expect कर रहा है तो मैं इसको यही दाने दूंगा ऐसे और अगर मैं इसकी length को खत्म कर देता हूं तो आप यह एदर आएगा क्योंकि अब उसकी length है वो काम में कापी और वो as it is return हो जाएगा क्योंकि इसकी default value जो है वो 240 तो यह सारी चीज है यह वीटेक्स हो गया अब next continue करते हैं इसको यहां से close कर देते हैं और that's it यहां पर एक मिनट मैंने शार उसमें से इसको खत्म करती है और यह का कह रहा है oh sorry यहां से मैंने 3 नहीं याड किया यह दोनों pass हो गया that's it next अब continue करते हैं और jest को set up करते हैं और उसके साथ जो अपने test cases हैं उसको demo करते हैं यह थी हमारी testing vtex के साथ obviously इससे हम बहुत ज्यादा यहां पर testing कर सकते हैं जैसे के हमारे पास यहां पर इसमें हम import कर सकते हैं from testing library react render और इसमें हम कह सकते हैं render यहां पर हम component import कर सकते हैं हम इस testing में बहुत आगे जा सकते हैं इसमें as such कोई restriction नहीं है इसमें obviously इसकी बज़रह में जाना चाहिए आप में और यह और यह बिसकली यहां पर बट्रे इस बिंग यूस्ट अज़र टाइप एं okay just one minute render this and that यहां पर यह क्या क्या रहा आप okay render okay यह error जो यहां पर आता है यह basically actually इस फाइल की वज़ा से आता है क्योंकि हमारी ts की फाइल है और यहां पर हम यह jsx से यूज करने की कोशिश करें तो हमें इसको convert करना परेगा tsx और फिर यह देंटर कर से करेंगा okay इसको यहां से remove कर जाते है और इसको अब आप रहने देंगे तो फोई इतना इशो नहीं यह that's it इसको भी remove कर जाते हैं और press to be false यहां पर इसको अभी के लिए इसको save करते हैं यहां पर यह सारा करेगा और यह result यहां पर क्या हुआ है oh sorry यह result और यहां पर एक field हो गया क्योंके इसको false ही समसरा था और यह यह render हो जाएगा और यह true होना चाहिए तो इसको एक दफ़ा close करते हैं उसके अलावा एक चीज़ में आपको और बताना चाहरा हूँ कि यहां पर wheat ने आए तो यह देख रहे हैं कि आप यह configuration error दे रही और यह means कि यहां पर auto concrete भी हमें नहीं proper दे लिए तो उसके लिए आप इसको इसको डिफाइन करने का वीट से आ लिए तो आप इसको लेकर आएंगे वीटेक्स configs से और एक तो यह यहां पर यहां पर इसकी जो प्रोपर जो है आटो कंप्लेशन वह भी आप पर जाएंगे जैसे कि यह coverage है तो अगर coverage में आते हैं तो यहां पर all कर सकते हैं otherwise आप इसकी जो है इसको reporters और उसमें कह सकते है tax यह अभी मैं आपको बताता हूं अच्छा यह क्या रहा है normal voter tax is not assigned to this okay just run provider provider have यह reporter reporter in type coverage में आ जाते है coverage options में आ जाते है यह कह रहा है कि इसमें provider और वो किस टाइप रहा है इसमें यह reporter ही आना था tax okay और provider V8 reporter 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 आपको किस तरह जाएप चाहिए all provider जो actual basically जिसके through वो करेगा पुट है आपके इसको लन करते हैं यहां पर आके VTX में dash dash coverage इस command को add करना पर देगा इसको close करते हैं और फिर run करते हैं अब की बार यह इसने पूच आपकेज इसको चाहिए तो yes कर लेते हैं यह package इंस्टॉल कर ले ताके यह इसकी dependency है इसको और यहां पर basically यह यहां पर भी mention यह आप देख सकते हैं VTX यहां पर आप privilege में इसको बता सकते हैं जो भी आपको चाहिए optional by default V8 will be used coverage this and that यह package चाहिए अगर otherwise आपको यह करना परेगा दूसरा अगर आप यह तब करेंगे जब यहां पर इसको यूज करेंगे उसके बाद coverage यह जो हमें flag app लिया है और यहां पर रिपोर्टर्स में आप बताते है यह कौन कोंसा चाहिए यह यहां पर hopefully इसको करेंगे तब तक हम यहीं पर continue करते हैं आप इसको और ज्यादा बेसिकली कस्टमाइज कर सकते हैं और यह कस्टम रिपोर्टर्स को नहीं चाहिए इसको रहने पर यह रिपोर्ट वाइ रेक्ट्री अग्नोरिं देस और यह इस तरह की रिपोर्ट में क्रिएट करके देगा यह जैसे ही इंस्टॉल हो जागा फिर कंटिनु करेंगे तब तक हम यहां से बागी चीजों को देखते हैं कि इसके फीचर्स में क्या क्या वी कंटिक जो हमने करके देख लिया उसके बाद यूस असे बाद करना हो चल जाएगा यहां पर आप देख लिये हैं कि बेसिकली टॉप लेवल अबेट ओके इसको भी देख लिए यह भी यहां पर इंस्टॉल गर रहा है वर्कर्स मल्टी थैट बाई इस यह एक पैकेज है बेंचमार्किंग स्पोर्ट इस टाइनी बेंच फिलिक्रिंग टाइम आउट पर सूर उसके बाद वर्कस्पेस यह बिसिकली इसी में लेकर जाएगा मेरे क्राव से यहां पर ले जाएगा मैक्स पर जैस्ट कंपेटिबल स्नैपशोट यहां पर स्नैपशोट यह इस पर लेकर जा रहा ओके चाहे बिल्डिंग जो हम एक्सपेक्ट तोगेदर सर्चन कर दें उसके बाद यह मौकिंग के लिए बेसिकली आप डेता मौक करके इसको सेंट कर दें जैस्टोम हम यूज कर दें सकता है यह भी जो हमने कवरीज को देख रहा है और रस्ट लाइक यह ज़रा मैं आपको भी लिखा रहता हूँ यह एका चीज है हम टाइप को भी टेस्ट कर सकते हैं चीजों की यह इस पर लेकर जा रहा होगा यहां पर यह टेस्टिंग टाइप यह ज़रा आप उसको भी टेस्ट कर सकते हैं यह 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 यहां पर कंप्रीट हो गया है हम फिर इस एक मांड को रूं करेंगे और अब की बार यह हमें बिसिकली कवरीज रिपोर्ट दे रहेगा कि हमने जो हमारा टेस्ट हैं हमने कहां कहां तक टेस्ट को रूं कर दी आउट यहां पर हमने कवरीज रिपोर्ट में क्या क्या सेटिंग की है रिपोर्टर टेक्स और इसमें मैं सिंप्ली एच्टी एमल याइड कर रहा हूं बिसिकली वह हमारे लिए एक एच्टी एमल बना रहेगा और इसको यह देखें वो उसने कवरीज रिपोर्ट जड़ा बना रहे हैं लेकिन इसको मैं क्लोस कर रहा हूं ओके बस एक वह बना रहा था कि मैंने उसको चेंज गिया लेकिन रन करती हैं अपकी बार जब यह कवरीज रिपोर्ट कंप्रीट ली बनाएगा तो यहां पर हमारे लिए यह इसने वैसे बना रिया था लेकिन वस अब जैसे ही कंप्रीट होगा तो यह पूरी कवरीज रिपोर्ट के हमारे लिए एक HTML डॉक्मेंट बना देगा जिसको कि हम यूस बार में यूस करके देख सकेंगे तूअ में से कौन कौन से टेंस हम ने कर लिया और कौन से ट् мощ हमारे लिए हमारे लिए रिमेंट गए यहां पर यह बहु आपस बन रिया और यहां पर यह भी आप देख सकतें जो गया ज करड़ीड़ा नहीं पर दोए पूह इसमें क्या है , इसमें की चीज है इसमें कोई तेस्ट बिने वाली इसमें कहा दिया 100% टेस्ट्टेड है यहाँ पे अगर आते हैं यह बसी कली कपैस्टर गए रहा है और यह ऑबजेक्ट था इसवजा से इसको पहला है कि हम जो नहीं है इसी तरह बिसीकली यह सारे criteria पुट define करना होता है कि इसको करना है जैसे कि यह helper सबसे जब इम्पोर्टेंट है यहां पर आप देख सकते हैं जो जो यह रेड में है वह बिसीकली हमने अभी तक test नहीं किया और यह बिसीकली पाक्ति अच्छा है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह truncate वाला जो पाम है यह test हो चुका है इसमें से जो string वाला काम है वो टेस्ति नहीं हुआ string वाला काम जो है वो इसवजा से टेस्ति नहीं हुआ क्योंकि हमारा test case था यहां पे अबिए अगर मैं आपको test case दिखाओं this without anything और इसको यहां पे कट करके const text equal to this यह text हम यहां पे भी pass कर लते हैं और यह text यहां पे भी two be equal यह to equal to equal यह to equal यह to equal यह to equal यह text के तो यह उसके भी प्रोब हो जाएगा इसको अब फिर run करते हैं अब की बार आप देखेंगे अभी यह part tested नहीं था और इसको हम ऐसी रहने देंगे यहां पे इसको फिर run करेंगे यह basically सारा test पहले तो कि यहां पर这 benda करेगा कुछोंום कर देगा कुछ रंड चार्बूर्ड के सब्सक्राइब कुछ इसको उतल रख देखो todavía मैं थिसको पर हो高छाइगाई ऊ और अख्री बार अगल मैं उसके आता हूँ, त minder आप देख सकते हैं कि यह वाला जो part है यह properly test हो चुका है, यह see Zhen. और यह जो yellow का है, यह हम documentation में टेख सकते हैं, यह build को मतलब करता है कि य falar रहे एक मगुणति है ओनके हैं कि यलो का मतलब है, फिर इसको ही करें और अब की बार कुछ भी पास ना करें सेफ करें और यह पिर एक दफार टेस्ट को रन करेगा और बिसिकली इस केस तक हम कैसे पहुंचेंगे जब हमारा स्ट्रिंग जो है वो अनडिफाइन हो यह फॉल्स हो जाएगा यह फॉल्स होगा और यह वाली जो कंडिशन है वो मैट हो जाएगी और इसी तरह क्योंकि अभी यह कंडिशन मैट हो चुकी थी इस वज़ा से यह केस तो टेस्ट हो गया इन दोनों में इस वज़ा से यह कंडिशन तो मैट होगी लेकिन यह कंडिशन मैट नहीं होई अब हमने इस टेस्ट में कुछ भी पास ने किया उन्डिफाइन पास किया तो इस वजा से अब हमारी जो दूसरी केस है वो भी ओके जस्वन निनट ओके यहां के रहने एक गल्जी किया इसको हमने करना है तो भी एकल टू डेस क्योंकि हमारा अधरवाइस मारा जो टेस्ट है वह फेल हो जाएगा क्योंकि वह एम्टी स्ट्रिंग है यह हो गया पतम इसको मैं इसी तरह कोपी कर लोंगा उसको वही तरह में दोंगा और इसको बेसिकली खिल सेफ करेंगे ताकि यह कबरीज रिपोर्ट है उसको रीजनरेट करते हैं यह यहां पर इसको प्लोस करते हैं दोबारा करेंगा जिससे आप देख सकते हैं कि काफी ज्यादा बेनफिट होगा और हमें पता चल जाएगा कि हमारे पोर्ड भी क्या चीज जो है अभी टेस्ट नहीं हुई और अविएसली यह सिर्फ इतना ही नहीं है यहां से हम अगर वाफिज आएंगे और फाइल्स में तो यह बाकी सारी अगर किया और बाकी जो है और इन 20% में से भी काफी फाइल्स इस तरह किया है जिसमें ऐस सच टेस्ट करने के लिए कुछ नहीं था वह स्ट्रेट टाइप सो गयरा थी इस वजा से उनको और्टमेटिकली उसने कह दिया कि ठीक है यह पूरी टेस्ट है क्योंकि इसमें ऐस स अगर हम इस कंपोनेंस में अते हैं तो इसमें आप एपस को नहीं किया गया लेकिन जो बाखी चीज है जैसे के जो एक्टूल कंपोनेंट है वो अभी अंटेस्टेट मार्क हो आए और उसको टेस्ट करने का क्रीका है क्लिंग एग और बाद में उसको देखा जाए उसमें आपकर स्पाँटे करिये शिर्म सक्षांगे स्फारा कर देखी कए यह नहीं और ही इसारा काम कि अीड़ में डाइओ whेश्स पार की अ मुलत करे दिय अपमाश्वार सब्सक्राइब कर नहीं कि अल्सक्राइब डिए कर दोदूरा तो सब्सक्राइब गुए है, कि अथिए इत डिए अर्व प्सादिए अपने जिए एल खंग कर दोली जाल या है, बीज़ कि अज़ असलामा अलेकुम मैं हुआइसन महमूद एंड वेलकम तो जायोंस लास्ट वीडियो में हमने टेस्टिंग के साथ स्टार्ट किया था और उसमें हमने बेसिकली पहले टेस्टिंग की डेफिनेशन देखी टेस्टिंग क्यों जूरूरी है यह देखा हमारे न्यूस्पेपर ए दो-तीन ब्रांचे q3 को मर्च करके वाफिस एक ब्रांच सेंगे जोंसेरी इमन टेस्टिंग वीवन ब्रांच आ और उसके बाद वहां से कंटीनिव करेंगे और सयप्रस से हम स्टार्ट करेंगे एंड-एंड न स्टिंग से और उसमें बैसि कली अपने स्ट रिजिस्टर की की चाहिए जाब करें चलते हैं वीदेयो की तरफ हुआ हुआ है सब्सक्राइब करेंगे और यहां पर यहां पर यहां पर सिंप्ली इंको मर्च कर लोगा इसमें मैं चेंच कर लूगा टरिख टुक्राइब करें और टाष न यहां पर यहां पर यहां पर प्रक्राइब यहां पर श्रप्ठेब आपकेंज। करेंगे तो हम सिंप्ली जो बेसिकली उसको कर लेंगे एक सब्सक्राइब ज्यादा रूल है और जी यह कि इस इसका कश देंगे और उसके बाद फुल ले लेंगे डी से कुल करेंगे है इस में भी कंशीजा देगा लेखिए है यह जो निवाद आभी से कर सकते हैं इसको से यह को से अपसे यहां पर सकू घगा होगया नेक्स अब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करेंगे और इसको यूजर वारे सबसे पहले मैं इसमें एक पेजिस्टर का और उसमें इंडेक्स डॉट टेक्स डॉट टी एस सॉरी यह होगा साइ सीवाइ डॉट टी एक्स जो साइप्रस के टैस्स हैं वो हमसे रिक्वेस्ट करते हैं वो हमसे रिक्वाइड करते हैं कि हम उनकी फाइल की जो एक्स्टेंशन है वो डॉट सीवाइड और उसके बाद टी एक्स जे एस टी एस एक्स और यहां जे एक्स एक तरीखा कार यह है कि यहां पर देडिय डिस्क्राइब करूँ और यह वीटेक्स में से आ गया मुझे वीटेक्स में से नहीं चाहिए । इस तरह से मैं सिरफ एक चीज ट्राइए अगर वो काम करे तो यहां पर आने के बाद मैं यहां पर करूँगा टाइप्स और साइप्रस लेट सी ओके शायद इसमें इंट्रियूर तरवाना परेगा लेकिन चलें एक मिन देखते हैं नहीं खीगा अभी के लिए हम मिसी के साथ करेंगे यह जो काम हम कर रहे हैं उसके बाद इसको मैं कोशिश करूँगा तोरा सा स्टरी करके आपको इसको एक्स्प्लें कर दूँगा ओके प्रेजिस्टर पेज एटूए टेस्ट यह करेंगे ओके बिफॉर इच और अब बेसिकली मैं यहां पर थोरा सा आपसे एक्सपेक्ट रिखाँ कि आपको जो बेसिक जो टेस्ट की कमांड्स है जैसे डिस्क्राइब बिफॉर इच इट टेस्ट इट डॉट और और इस तरह कि जो बाकी है सीवाई साइपर्स के रिलेटिड में यहां पर बदाता रहूंगा लेकिन यह जैस्ट में और बाकी जो टेस्टिंग लाइबरेजिस हैं यह सब में कॉमान है डिस्क्राइब जो होता है वह ग्रूप करनाने के लिए यूज होता है बिफॉर इच बेसिकली आ और यहां पर अब मुझे वो चाहिए फाप तो मैं बिसिकली आप लाउट्स मुझे चाहिए जो के यहां पर शायद नहीं मेलेबल होंगे एक मिनर बस आप लाउट्स और उसके लिए मैं देखता हूं कि क्या कर सफ़ता हूँ अभी के लिए क्विए यह जो कॉंस्टेंस है यह हमारे यहां पर हैं और यह हैं जिसमें के यह चीज़ है एप लाउट्स मुझे यह वहां पर चाहिए और मैं डूबलीगेट नहीं करना चाह रहा लेकिन अभी के लिए जो हमारे मारे बार स्विशन है क्योंक्र साइप्रस बाहिर है अभी के लिए इसको डूबलीगेट कर लेते हैं और इसको बाद में मैं जरा इंप्रूव करके आप लोगों के साथ शेयर करना हूँगा क्योंके और अभी के लिए इस चीज को रहने देते हैं इसको बाद में यहां फिर इसको भी चले मैं इंपोर्ट कर लेता हूं at least बागी फिल बाद में देख रहेंगे एपर आउट्स को कॉपी गया यहां पर आए और अभी भी यह आटो कम्प्लीट नहीं दे रहां इंपोर्ट देस प्रॉम यह जो है यह पे सिक दी मुझे यहां पर रिजिस्टर के पेज़ पर जाए और उसके बाद अगर आपने कुछ और करना हो तो यहां पर लिए बेसिकली जब हमारा कर सकते हैं दोनों में से जो आपको सही लगे मैं और इस पर भी बेसिकली और यहां पर टेस्ट रहने दूंगा क्योंकि इससे जरा थोड़ा सा एजी रहता क्योंकि यह एक टेस्ट केस हैं साइन इन सौरी साइन आप यूजर विद कोरेक्ट डिटेल्स यहां पर हम एक फंक्शन को करेंगे और यहां पर मेरे ख्याल से यह बेसिकली इसमें आप स्किप अगर आपने जब इसको ना चलाना हो तो आप स्किप कर सकते हैं और एक और होता था जो शायद एट पे है कॉंक्रीट नहीं वह नहीं है और यहां पर आप सरसे पहले यह उसमें चला जाएगा बिसिकली लो डिजिस्टर के पेज पे इसको करते हैं से इससे यहां से क्लोज करते हैं और यहां पर जो जो टैस्प.e2e है उसको रण करते हैं यह साइप्रस ओपन को रण करेगा और वो साइप्रस को जो गुई है उसकी उसको चला देगा ताके मारे फ़सा में यह ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आजाए इसका और वहां से हम कंटिन्यू करेंगे यहां पर इसमें आ जाएंगे इसमें से एलेक्ट्रॉन को अभी के लिए मैं कर्टीनियू करूंगा आप उसा भी ट्राइब कर सकते हैं कोई इश्व नहीं है और यहां पर आप देख सकते हैं यह जिस्टर का टैस्ट है यहां पर आए और अभी के लिए इसमें बिसीकली the following error originated from text code not from cyprus okay क्या क्या रही है ठीक है अभी के लिए कंटीनु करते है test is not defined कि उसका कोई logic नहीं लिखा continue करते हैं और फिर आगे यहां पर अभी के लिए मैं सर्फ cv.log लिख रता हूँ देखने के लिए अगर यहां पर इट कर देखने के लिए यहां पर यहां पर नहीं चल रहा हूँ अगर यहां से अब हम continue करेंगे सबसे पहले हम सिंपल सी एक असर्शन लगाएंगे कि यह जो रिजिस्टर है यहां पर अवेलिबल है इसको देखेंगे यहां पर आजएंगे और यह हैडिंग है लेकिन जो टेस्ट केसि जब हम लिख रहे होते हैं को चोटी से मैंने कि निशन मनाई हुई है कि टेस्ट केसिस जब आप लिख रहे हो तो आप उन टेस्ट केसिस में जो ऐलेमेंट्स हों उनको specific selectors assign करें ताके आपके लिए असानी रहें जैसे कि basically यह हो जाएगा कि heading, register page heading, इस तरह का कोई assign, यहां पे register page form, name field, जो भी आपने specific size का identifier हो, ताके आपके लिए उसको select करना असान हो, बजाए इसके कि आप इस तरह के जो automatically generated selectors हैं उसको use करके करेंगे तो test काफी नुकसा उससे हो जगता है, अगर वो selectors change हो तो, तो सबसे पहले हम इनको selectors assign करेंगे, यहां पर page में आएंगे, auth में, register में, यहां पर, और, मैं यहां पर basically data, testing selector, ts, tels, testing, okay, ETS, element testing selector, और यहां पर आप हम basically इसको एक assign कर देंगे, let's say के, यह जो है, हमारे पास, इसको देख लेंगे, यहां पर basically हमें जो testing selectors चाहिए हैं, उसके accordingly हम काम कर लेंगे, ताके हमारा काम सही रहे, इसको यहां से खट कर देंगे, यह heading है, इस पर करेंगे, यह क्या है, register page heading, इसी तरह इसको copy करेंगे, यह link है, इसकी हम short form कर लेते हैं, rp, rp heading, rp login, page link, page navigation link, okay, और यह जो abbreviations हैं, उनके लिए हम एक file बना लेते हैं, जो के हम लेक्से के project record slash abbreviations md, और यह बेसिकली यहां पर तोड़ा गलत हो गया, यह abbreviations होगा, अच्छा कर, यहां पर अब यहां पर इसको ही कर लेंगे, abbreviations, used in project and their meaning, अच्छा यह का कह रहा है, सबसे पहले हमने rp किया है, जो के equal है register page, उसके बाद हमने किया है page link navigation, यही किया है, confirm कर लेते हैं, तो वो है page link navigation, अभी के लिए ठीक है, बाकी हम बाद में add कर लेंगे, उसके बाद, यह हम form में आ जाएंगे, और इसमें हम, यह सबसे पहले, इसको assign कर देंगे, यह form point है, और इसके लिए मैं data, ETS, element और इसको भी मैं यहां पर activation में mention कर दूँगा, testing, labels, उसमें, ETS, element, testing, selector, element test selector कर लेते हैं, और उसको भी आगे कर लेंगे, यहां पर अब equal करेंगे, यह equal होगा, जिस्टर page, form, font, और font को भी यहां पर define कर देंगे, container, ओके, अब नीचे आते हैं, यहां पर अब हम इस चीज को assign कर रहे होंगे, यहां पर आते हैं, हमें चाहिए data, element selector, और यह होगा, ETS इस तरह से, जो के string होना चाहिए, इससे basically फाइदा यह होगा कि हर जगा पर आदा आजाएगा और हम उसको resolve करते वक्त उसे collect कर सकेंगे, और, बस एक मिनट, लिस्ट, इसमें क्या क्या चाहिए, हमें एक selector चाहिए, जो field के लिए हो, उसके बाद, एक हमें selector चाहिए, जो icon के लिए हो, या icon button के लिए, उसके बाद, एक selector चाहिए, जो इसके लिए हो, error message के लिए, ओके, field, data ets, और, यह required, field, icon, data ets, और, lastly, field, error, message, और यह जो दोनों है, यह optional हो सकते हैं, लेकिन यह required है, लेकिन सिर्फ आइकोन ही optional हो सकता है, error message भी almost हर एक field का हो सकता है, लेकिन उसको फिर भी हम optional ही रहने देंगे, ताकि उसमें issue ना हो, ओके, मैं चाहता हूं कि क्योंकि error हम अपने form में सब को भी कर ले हैं, अभी के लिए, कैद इसको रहने जेते हैं, बाद में इसको करेंगे, जो भी हमने इसको करना होगा, यह आ जाएगा, यह आ जाएगा, यह आ जाएगा, इसको जो data ETS तेंगे, वो होगा, field, data ETS, इसके बाद यह बटन को जो assign करेंगे, वो होगा, field, icon, button यह होना चाहिए था, from ETS, and lastly, इसको इसे जो देंगे, वो होगा, field, error message, ETS, इसी के साथ यह complete होगया है, इसको हम close कर देंगे, यहां पर आ जाएगे, यहां पर जो जो चीज़ें required हैं, यह सबसे पहले, और यह जो basically हम बना रहे हैं, जो assign कर रहे हैं, बहतर यह होगा कि अगर हम इसका एक constant बना लें, क्योंकि वो constant बाद में हम एक centralized जगा पर रखे, तो इससे भी फाइदा उठा सकते हैं, तो इसको थोड़ा साइं प्रूव करते हैं, हम आएंगे utils में, और यहां पर testing, यह tests, slash, index.ts, और यहां से export कर देंगे const, test, element, test, selectors, जो कि एक object होगा, जो हो जाएगा, let's say register page, register, page, उसमें basically क्या हमारे पास आ रहा है, सबसे पहले heading, और वो यहां पर आ जाएगी, उसके बाद हमारे पास यह form आ रहा है, और सुरी, navigation link, login, page, navigation link, यह PLN, page, link navigation, नहीं, navigation link, यह थीज़ी क्या, ओके, और पहले इनको implement कर देंगे, तिर आगे continue करेंगे, this, this, यह, इससे फाइदा ही होगा, एक जगा पर change करेंगे, और selecting के लिए काफी ज्यादा बेहतर हो जाएगा, यह हो गया, इसको as constant कर लेते हैं, यहां पर वाफिज आ जाते हैं, और अब हम इस पर काम कर लेते हैं, और यहां पर basically हमारे पास field का जो है, basically field पर related होगा, अब यहां पर आपको थोड़ा सा इसका फाइदा नज़र आएगा, क्योंकि हम, यहां पर इसकी field type यह है, तो हम यहां पर, form, वहां पर हो जाएगा, यहां, whatever, इसको यही दाने जाते हैं, form, form, और उसके बाद fields, और उसमें यह आएगा, अब मैं आपको यह देखें, name, यहां चले, name, और क्योंकि अब देखें, जब यहां पर चेंज होगा, इस तरह, mean code एक जगा पर चेंज करें और हर जगा पर चेंज करें, और हर जगा प register page form field ओके, इस एप डिवेक्शन को एड़ कर जाते हैं, register page form field, ओके, इसको हम एड़ कर लेंगे, अपनी, यह वर्ट स्पेस सेटिंग में, ताकि यह जो error आ रहा है, वो भी खतम हो जाए, और, यहां पर हम इसको repeat कर लेंगे, यहां पर email आ जाएगी, यहां पर password आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा password confirmation, और अगर आप थोड़ा सा और इसको बेतर करना चाहें, तो आप वो भी कर सकते हैं, आप इसको खतम करें, यह करें, और, इस में, इसको, स्री, इसको select करें, और यहां पर यह करते हैं, और, इसका तरीका का इस तरह से होगा यह ले सेफ कर दे और यहां से इसे बेसिकली यहां पर करके क्या हो जाएगा यह स्वरी इस तरह नहीं element selector.this form fields और उसमें यह यह ले ले तो यह हो गया लेकिन सिर्फ यहीं पर बात नहीं खतम हो नहीं हमें इसका बिसिकली जो error selector है वो भी चाहिए और जो icon button selector है वो भी चाहिए उसके लिए हम यहां पर यह करेंगे कि इसको हम ज़रा बहतर करेंगे क्यूंकि यह हो जाएगा input यह है यह है उसके बाद icon button इसका लेट से undefined हो जाएगा क्योंकि इसमें नहीं चाहिए और error message उसके लिए field error message इसको अब copy करेंगे paste करेंगे इन दोनों में यह undefined नहीं होगा क्योंकि इन दोनों में इसका वो basically आएगा दोनों में हमारे बास यह icon है इस तरह से और इसमें basically इसको हम copy paste कर लेंगे इसमें हम इसको copy paste कर लेंगे और यहाँ पर हम कहलेंगे के field icon button field icon button मैं उस पर वाफिस आता हूँ यहाँ पर यह हो गया और field error message lastly इसको किया यहाँ पर यह किया इस शिस को यहाँ पर कर दिया that's it अब इस पे आजएगा input और इसको दो दफा कॉपी कर लेंगे यहाँ पे आजएगा field icon button और यहाँ पे आजएगा field error message यहाँ पे आजएगा error message और यहाँ पे आजएगा icon button यह लेंगा इसी के साथ यह finalized हो गया next move on करते हैं और आगे करते हैं इसको खतम कर देंगे जो unused है और यहां पे मैं आप को open करके इधर verify करूँगा और मैंने जैसे last time कहा था इसको खाम कर देंगे disable अभी के लिए कि इसको मैं disable कर दूंगा अभी के लिए यहां let's say इसका हम कुछ और काम करते हैं just one minute करते हैं कॉंस्ट और यह होना चाहिए बैसे कर यह से नहीं यह सारा इस तरह होगा return यहां पे कॉंस्ट search params और मेरे काल से इसकी वज़ाए हम use कर रहे होंगे get search params data यह हमने किया और यहां पे search params चाहिए cost search params use search params और यह search params हम इसको दे रहेंगे और इसमें basically अब मुझे चाहिए यह data इस तरह return कर देगा data को sorry और मुझे यहां पर जो मैं चीज expect करा रहा हूँ theme theme panel number यहां पर is open यहां पर हम कर लेंगे बिस्टी कर लेंगे बुलियन कर लेते हैं इसको वट्सवाबर इसको कर लेते हैं okay search params data उसमें से हम इसको extract कर लेंगे इस चीज़ को और अगर यह है और यह है तो फिर आगे काम है यहां पर हम एक बटन एड़ करतेंगे जिसका काम यह होगा कि जो यह पर लिए तो एम को बसिकली यहां के तुडू एड़ कर जैते हैं in search phrams for now अभी के लिए बस्तूदा इसली के साथ इसको रिफ्रेश करते हैं और इसको अफ़न करते हैं ओके यहाँ पे इस वज़ा से यह नहीं चलेगा यह चीज मेरे जेन से निकल गई यहाँ पे इस वज़ा से यह नहीं चलेगा तो हम इस चीज को जो है इसको पुरा सा नेस्टिट लेवल पर कर देते हैं अब ही के लिए मैं फिर इसको ख़तम भी बस कर रहा हूं इसको कमेंट कर रहा हूं जालेक्स अभी के लिए इसका बैक अप रख लगते हैं और इस चीज को डिलेट कर दो और इस चीज को भी अभी के लिए डिलेट कर दो अब है यहां पर हो गया जिस्टन पे आ जाते हैं और देखते हैं कि कौन कौन सा एलिमेंट हमारे पास आ गया है यहां पर हमारे पास होना चाहिए यह हमारे पास आ गया उसके बाद हमारे पास फॉर्म्स में यह सईसे होना चाहिए यह पास है यह कौन आ गई उसके बाद यह रहा हमारे पास सेलेक्टर आ गया जो हमें चाहिए था और जब हम इसमें एरर मेसेज आएगा तो हमारे पास उसका भी जो है सेलेक्टर है और जो आइकॉन है उसका भी हमारे पास सेलेक्टर है यह बटन है और यह इसका सेलेक्ट अब इसका भी हम पीज़ेक्टर लगा चुके तो इसके पास भीज़ेक्ता सत्राइब तlle mismos रगाना है अच्छ ऑ रहर क्थू लगाना है और इस पेज़ि़ेक्टर लगाना है और इस पूरे केज़ेद़ angels स्नुन engaging अगाता है अगाता है पर मुव़ा उन करते हैं? हमें तो डिसेत का चाहिए र॒िसेट होगा है और अक्षंच रिसेत और रिजिस्टर पेज फायम्ट पार्म अक्षूं ग surprises cayettes.. इसको एड कर लेंगे उसमें यह हो गया और एक्षन मारे पास यहां पर रीसेट है रीसेट और सिंपल यहां पर बीटी एन एड कर लें या वटसुएवर इसको मैं ऐसे ही रहने दे रहा हूँ आप चाहें तो बीटी एन एड कर लें सब्मिट सब्मिट और यह दो ही एक्षन हमारे पास हैं इसके अलावा जो एक्षन हमें पहले चाहिए हैं उनको हम एड कर लेते हैं बाद में हम वाफिस यहां पर जाएंगे यह हमें बेसिकली एक इसका हमने नाम क्या रखा था इसका नाम था हैंडल फॉर्म वैलिडेशन स् है फॉर्म वैलिडेशन स्पेट हैंडलर फॉर्म वैलिडेशन स्पेट हैंडलर ओके यह हो गया और उसमें बेसिकली यह हो जाएगा चेक चुक और यह हो जाएगा उसकी बेसिकली स्पेट्स और अब हमें हैंडर नेविगेशन का चाहिए है हैंडर नेविगेशन आइटम यह जाएगा header navigation items और उसमें यह login देस्ट है उसके बाद मुझे footer का चाहिए एक मुझे चाहिए basically hc header con यह container हो रही लिख लेते हैं क्योंकि कौन लिखोंगा और उसके बाद मुझे चाहिए सब्सक्राइब क्योंकि क्योंकि हमने कौन का ओपर डिफाइन किया हुआ है container as a उसके बाद मुझे चाहिए copyright text copy right और टेक्स आगे वैसे लिख देंगे यह अब और एक मुझे चाहिए okay footer, links, footer, links, okay? or developer, information, con developer, information, con that's it इसी के साथ ये page complete होगा और जैसे ये page complete होगा हमारे क्वाफी selector औरों के भी हम आड़ कर चुके होगा continue करते हैं, reset पगएदा उसको add करते हैं यहाँ पर आगे और यहाँ पर basically पहले form को हम complete कर चुके हैं इससे उपर basically मैं header को add करूँगा header header ओके और इसको basically मैं recommend ये करूँगा कि इसको हम pages में कर दें, pages उससे obviously हमारा यहाँ पर ज़रा नुकसान हो जाएगा लेकिन यह अभी छोटा ही है क्योंकि हम pages लिखके इससे बच सकते हैं अब और यहाँ पर footer इसको कर देंगे pages यहाँ लिखा होगा है तुना भी करने के जोटनी यह भी उस होदेगा फिर फीचर का यह उसके चक्रड़गा इसमें मुझे अब चाहिए copyright copyright और इसमें basically मुझे चाहिए tax sorry tax इसका होगा copyright tax उसके बाद मुझे चाहिए developer information.com tax और यहाँ पर basically once again बस इनको confirm करना है कि यह वही है के नहीं यहाँ पर developer information.com okay okay links links में basically आजएगा LinkedIn आप पूरा लिखने है या जैसे भी आपने लिखना है मैं इसकी भी short format कर लोगा उसके बाद इसके बाद you are you are or you see in यह क्या था footer links s or in इसको करेंगे g इसको करेंगे you are और इसको करेंगे you see और इसमें आ जाएंगे इसमें मारे पास सबसे पहले और एक हमने सच यहां पे कौन की भी एड करनी थी जो के था footer s c i think okay footer मैं as it is add कर रहा हूं क्योंकि okay इसको रहने देते हैं अभी के लिए पुटर कौन यह यह मुझे पूरे कॉन्टेनर में चाहिए और एकसी को ज्याद ही शोट कॉम होज़े कि वह जड़ा यह मुझे इस तरह चाहिए लेकिन जब हम इसको किसी और के साथ इस्तमाल कर रहे होंगे जहां पर फुटर कॉम की बेसिकली चाहिए होगे तो बहां पर एकसी कल देंगे यहां पर सबसे पहले कॉम तो हेडर कॉम उसके बाद नैभ इसको भी दे देंगे यहां पर वैसे तो यह काफी कॉमाल है लेकिन बचसा अबट नैविगेशन और इसमें बेसिकली क्या आजाएगा इसको नैविगेशन लिंक्स ही कर जाते हैं इसमें मारे पास आ रहा है लॉग इन और अब आएगा hc nav और nls कर जाते हैं इसको और nl कर जाते हैं नविगेशन लिंक्स अब के यह हो जाएगा nls और यह nl login इसको पॉपी कर लेंगे यहां पर जिस्टर आजाएगा उसके बाद सर्च आर्टिकल्स यह बेसिकली हैं पेजिस आपको बाद में नजर आजेंगे न्यूस फीट उसके बाद और कुछ है और अकाउंट माई अकाउंट है और उसके इलावा एक और रहा गया लोगाउट इसके इलावा हमारे पास कुछ है इस लोगो को इसका लगा देते हैं एक लिस्ट लोगो एच सी लोगो और यहां पर वाफिज आती है उसके लावा उसका भी थे लेकिन पहले इनको सबको एड़्यस कर लेते हैं बजाए इसके हम बहुत ज्यादा क्रिएट कर लिए और मैनेज करना मुश्किल हो जाए यहां तक हो गया एक्शन में आते हैं सबसे पहले एक्शन को फाइलाइस कर लेते हैं ओके यहां पर मारे पास होगा डेटा kts equal to element test selector.pages.rt.form.actions.reset copy paste और submit एक चीज़ हो गई इसी को copy कर लो यह हमारा काम खतम हो गया और इसी के साथ हमारा यह भी काम खतम हो गया इसका काम रहा गया इसको कर की जाते हैं ताके यह पेज पूरी तरह खतम हो जाए इसमें आ जाते हैं यह basically हमारे पास individual components है जो के itself किसी page को ब्लॉंग नहीं करते हैं components और उसमें हमारे पास कौन सा है यह मैंने अभी इसकी application लिकिती form validation state handler इसमें आ जाएंगे और इसमें अब क्या है सबसे पहले तो इसका कौन container उसके बाद इसमें जो state text है उसके बाद स्विच बटन इसको हम कर लेंगे यह और इसको कर लेंगे ऐसे और यह भी आ जाएगा यहां पर इसमें आते हैं और सबसे पहले हम इसको देंगे बेसिकली यह जो container है इसको data pts और यहां पर आजएगा elementslector.components.this.com और एक चीज़ यहां पर मैं आपको बहुत ही important बताने वाला हूँ और यह क्योंकि बहुत ज्यादा important है तो इस वज़ा से section heading add करेंगे ताके यहां इसका chapter भी add होज है और जो basically specifically इस पे वाफिज आना चाहें कि उनके लिए असानी होगी chapter animation आपको पता चली गया होगा मैं आपको custom attributes के मतलीक बताने लगा हूँ क्योंकि basically मैं इसको लिखता जा रहा था हूँ अचानक मेरे जहन में आया यहां पर अगर हम अभी project में आते हैं और इसको open करते हैं यहां पर और इसको एक दफा रिफ्रेश करते हैं सबसे पहले अभी आप देख सकते हैं कि इसको ignore कर दें प्लीज यह basically किसी और चीज़ का यह 401 इसके icon को देख रहा है इसको icon भी मिल रहा whatsoever और care यह important नहीं अभी इसको अगर आपको ज्यादा basically यह annoying कर रहा है क्योंकि कभी-कभी errors होते हैं वो annoying करने लग परते हैं जो कि understandable बात है तो यह है जो कि इस icon के उतने version को देख रहा है इसको 144 pixel का चाहिए तो मैं simply यह इसको यहां पर आता हूँ newspaper में front end में और public में icon को copy पिया पेस्ट किया इसका नाम क्या था यह इसका नाम यह रखा और WPNG को खतम किया इसको open किया और इसको adjust size किया 144 किया save this और refresh किया खेर वो error कितम हो गया जो बात मैं करने लगा था वो यह थी कि मैंने तबके इतने ज्यादा custom attributes add की हैं जैसे के obviously data ETS ही रही हैं लेकिन काफी elements कोगी हैं अभी तक हमें error नहीं आया क्योंकि मैं proper format को use कर रहा हूँ error कैसे आएगा error ऐसे आएगा कि अगर मैं let's say यहाँ पर आता हूँ किसी को try कर लेते हैं ETS refresh और यह आपके सामने error आ गया error गया है कि यह जो आपने चीज इसको pass कर दी है यह acceptable नहीं है इसको नहीं चाहिए है यह चीज जबके यह मैं जो चीज पास कर रहा था यह okay थी क्योंकि data hash जो है यह HTML की तरफ से allowed है वल्लब हमें कोई भी अपनी customer even कि मैं यह कह सकता था यह ठीक है लेकिन मैं यह नहीं कह सकता यह नहीं कह सकता लेकिन मैं यह कह सकता हूं यह allowed है ओके लेकिन इसको ट्राइ करते हैं यहां पर देखें यह रहा नहीं आदा ओके जो इस तरह के होते हैं one word यह फिर बिसकली जो camel case होते हैं वह attributes जो है ना वो रीयक्त टेक ओवर करने को कोशिश करता है जैसे यह है और उसके लावा name class name है रीयक्त उनको टेक ओवर करने कोशिश करता है और देखता है कि क्या यह element जी जो attribute है इस component को चाहिए का नहीं चाहिए जब नहीं मिलता तो यह error आता है आपके प्रजेक्ट की इस कंसोल में और इस कंसोल में कोई errors यह warning नहीं होने चाहिए अच्छे developer का यह है वर्णिंग्स नहीं होने चाहिए एन ही नहीं होना चाहिए कोट जितना बहतर हो से क्यों इतना हो तो इस वज़ा से आपने जब यह pattern follow करेंगे यह basically hash वाला तो यह उसको बताएगा कि ओके आप इसकी जगह जैसे मैंने बताएगा आप जायोंस लिख सकते हैं आप SNL लिख स कोट लिखना है और वो खुद ही इसको टेक ओवर कर लेगा इसके लिए जो जनरली नोन है जो अल्मोस सब डेवलपर्स को बता होता है जो डेटा एट्रिव्यूट्स होते हैं वो इसी काम के लिए होते हैं इस वज़ा से मैंने डेटा यूज किया ने तो नॉर्मली मैं जा हम एक फंक्शन बनाते हैं गेट एट्रिव्यूट्रिव्यूट्रियूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव्यूट्रिव् कि यह प्सिकली कहलें के को पार्टी को इंप्रूव किरने कुछ करें जिससे के फैदा होगा और यहां पे बिसकली हम वह पास कर लें जो हम आगे पास कर रहे थे यह क्या है यह कंपोनेंट्स है यह और और इदर हम केंगे कि हमें एक चाहिए selector string और उसको हम return करेंगे जो के होगा data ETS selector ओके यह लें और यहाँ पर मैं refresh करता हूँ आप देखेंगे के यह चीज इसको apply हो चुकी है और इसका फाइदा क्या होना था अगर मैंने हर जगा पर यह करना और हम इसको improve कर देते हैं हम हर जगा पर यह यूज़ करते हैं इसका फाइदा यह होगा कि अगर मैंने आपको समझा दी आपार मैंने जायोंस करना है एक जगा पर change करूँगा पूरी एप में change हो जाएगा कोड आपका इस तरह होना चाहिए कि एक जगा पर change करें और पूरी एप उससे effect होनी चाहिए बैतर कोड की यह निशानी है लेकिन अच्छा होना चाहिए यह ना हो कि एक जगा पर change और सारी एप लोग हो जाती है यह भी अच्छा नहीं है यह बहुत important concept है तो प्लीज इसको याद रखिएगा next up continue करते हैं और पहले जो अभी तक हम testing selectors add कर चुके हैं उनको update कर देते हैं और मैं अब इसको use कर रहा हूँगा और जहां जहां पर हमने testing selector add की है वहां वहां पर basically हम इस function को call करेंगे ताके जो उसका logic है वह थोड़ा सा improve होजाए और हमारी functionality उसकी वज़ा से overall improve होजाए इसको यहां पर copy कर लेते हैं आप इसको obviously already improve कर सकते हैं इनम और बनाके लेकिन मैं यहां पर simply ही रखता हूँ काम को और obviously इसको जो है यहां से cut करते हैं और इसको एक लाइदा helper file में इसको अभी के लिए रहना जाते हैं फिर एक ले helper में जाते हैं और हमें यह helper की चीज़ का है यह testing helper आगा तो इसको general में यह add कर जाते हैं फिर remove export cost this ok save get ok अब हम search करेंगे data ets sorry ets equal और जहां जहां पर use or else इसको change करेंगे यहां पर यह करेंगे इसको import करेंगे और इसको इसकी जगा पर use करेंगे यहां पर import नहीं आप एक जो हो यह यह हो जाएगा और यह हो जाएगा और यह हो जाएगा copy और close कर दें पहले फाइलों को थोड़ा साथ आके समझ लगे और इदर हम इसे कर देंगे यह और यह इतर आ जाएगा sorry यह इतर आ जाएगा और यह खतम आ जाएगा इसी तरह इसको यहां पर करेंगे और यहां पर करेंगे यह चीज यहाँ पर आजाएगी और यह चीज यहाँ पर आजाएगी यह क्या होगा और उसके लिए फिर यह है कि हम इस चीज को undefine कर सके और अगर यह const less equal to this जो के होगा record of string and string okay and if selector then इस में obviously आसे करने के जाएशे करो और less को return कर दो ओके यह लगा यह हो गया और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर इसको close करो यहाँ पर और इसको copy कर लेना वेकर था यहाँ पर इसके आजाएंगे यह यह इस तरह से और इस तरह से इसके कंऌने कर दो your और मूह है आज चै ucर मजुटा यह इक रहाँ गया उसको भी कर लेदे हैं दूख और यह यह भी अच्छा हो गया चलें इसी बहांदे हमारा यह तोड़ा सा बेतर हो जाएगा यह form.com यह container बच लाओं इसको कर लेंगे और पिर हमने कौन वगयरा काफी जगा पर कह चुके होई हैं तो फिर कौन ही करें इसको container कहने कर पर कोई जबूरत नहीं है ओके इसी के साथ हमारा यह काम खतम हो गया data का कोई attribute नहीं है और जो सारी attributes से वो update हो गया है जो मेरी normal convention है उसके साथ और once again मैं आपको इसका benefit बता चुका हूँ यहाँ पर आप इसको यह करें save करें और आपके सारे attributes अबडेट हो गया है हर जगा पर यह बैख कर रहा है continue करते हैं अभी तक हम कहां कहां पर attributes set कर चुके हैं almost this form में कर चुके हैं इसमें भी I think कर चुके हैं शर्थ नहीं इसमें नहीं नहीं कर चुके ओके इस form को हम कर चुके next move on करते हैं और इस component में जो form validation state handler है उसमें testing attributes एड़ करते हैं इसको मैं यहां पर आ जाओंगा code में और इसको open करेंगे और इस पर हम आप कर रहे थे सबसे पहले मैं इस पर एक आप कर लोंगा और यह वेसिक लिए है टैक्स और उसके बाद मैं इसके एक हैट कर लोंगा switch पर और इसको एंड़ पर रखा करें प्लीज जो के हो जाएगा switch button that's it इसी के साथ इस पर भी लग गया है और इस पर भी लग गया है जी next move on करते हैं और header को finalize करें यहां पर आएंगे और components में हमारे पास है header इसमें आ जाएंगे और इसमें हमारे पास सबसे पहले इसके container को करेंगे यह container का box है इसको कर लें यहां इसको कर लें दोनों ही okay है मैं इसमें कर लूँगा क्योंकि इसको मैंने वह class की दिए है get testing attribute this और इसको चाहिए element selector this header और font और उसके बाद मुझे लोगो के लिए चाहिए logo उसके बाद मुझे navigation links के लिए चाहिए once again हम प्लोड़ा सा इंट्रूर करेंगे काम को और उसके साथ continue करेंगे लेकिन यहां पे अब issue यह है के यह जो हमारे पास इसमें अगर आएं हम देखते हैं हमें इसको कुछ इस तरह से करना है इसमें आके अगर मैं इसको as const करता हूं सबसे पहले इसको भी as const और वाफिज आता हूं एक तो यह मुझे इसकी value बताने लग परेगा एक चीज मैस का मखसद आपको बताता हूं किसका मकसद कया था इसका मकसद यह एए कि मैं यहां पर इस चीज को automate कर सको कहा है और अब यहां पर मैं कुछ इस तरह से इसको करना चाह रहा हूं कि यह हो जाय배 बिए कि मैरे क्याल मुझे यहां पर individually करना परेगा, no problem, तो यहां पे individually कर देगा, okay, element testing selector, जो क्यों हो जाएगा, element selector.header.navigation links. अब अपना अपना link आजाएगा, सब से पहले सब को मैं यहां पर search articles का दे दूँगा, और, यहाँ जाएगा, newsfeed, यहाँ जाएगा, my account, यहाँ जाएगा, login, यहाँ जाएगा, register, उसके बाद, एक logout का button है, उसको बाद में देख रहेंगे, और यहां पर, यह basically हमें, यहां पर कर देगा, el.ats, और, इसी चीज़ को कॉपी करके, यहाँ पर आके, इसमें आगे, और, इस चीज़ में इसको कर दिया, सबसे पहले, इसको import किया, यहाँ पर element selectors को import किया, यहाँ पर headers को import किया, इसको किया, और, मैं इस तरह नहीं करना चाहरा, क्योंकि यह component है, यह button नहीं है, यह एक लएदा component है, तो उसको मैं components में आजाओंगा, logout, okay, और, logout, button, BTN चलें आई गया है, इसके आगे भी बहत हो रहीती है, यह दा project record, abdivations, BTN, button, वैसे यह boot चलें पर दर बहुत जगा पर यूज़र है, लेकिन फेख भी, let's not take anything from, for granted, let's not take anything from, let's not take anything for granted, और, हम अपना जो code है, उसको सही रखते हैं, यहाँ पर यह हो गया, और इसी के साथ, यह complete हो गया, सिरफ एक चीज़ रह गी है, जो के लोगो, लोगो को के में लगा चुका हूँ, save करेंगे फिर इसे, और, एक दफा चेक कर लेंगे, कि हमारे पास जो लिंक्स हैं, वो साथ को लग चुके हैं, जी, इसको, इसको कहां पर लगा है, बस एक अनक, ओके, ठीक है, यह नज़र नहीं आ रहा है इसको, ओ, सॉरी, सॉरी, इश्यू यह वह रहा है कि, मैंने उसको इस परहा लगाया हलांके, मुझे करना था उसे, यहां पर receive करना चाहिए था, और यहां फिर, इश्यू यहां पर यह है कि, यहां पर इसको पास कर रहा था, लेकिन receive नहीं था कर रहा था, तो सबसे पहले, और यह इसके अब काफी तरीके हो सकते हैं, एक तरीका यह हो सकता है, कि आपको जो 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 बेसिकली नेम्ड पैरामिटर चाहिए, उसको इस तरह कर लें, यहां पर यहां तो नेम्ड पैरामिटर आट कर लें, यहां पर एक आर्ड की अरे कर लें, कि बाकी जितने पैरामिटर्स हैं, वो सारे इसमें पास कर दो, और उसको यहां पर डिस्टिविट कर दो, वो तरीका मुझे इतना पसंद नहीं है, क्योंकि कुछ भी फिर पास हो कि वो अप्लाई हो जाएगा, तो इस वज़ा से मैं ETSC यहां पर रसीव करूँगा, जो कि स्ट्रिंग होगा, ओके, और उसके बाद मैं यहां पर, जस्ट वन मिनट, यहां पर ETSC रसीव करूँगा, और यहां पर मैं यह करूँगा, इस परा से, यह, सेव, और इसको अब ETSC चाहिए, तो इसको ETSC परवाइब कर देंगे, होफुली आपने गैस कर लिया होगा, यह वाला ETSC, और अब यहां पर, यह प्रोपरली, शो करेगा, जी, यहां पर भी यह शो कर रहा है, और इस पर भी यह शो कर रहा है, इस पर, यह शो कर रहा है, जी, यह कर रहा है, और कॉम पर भी आप देख सकते हैं, होफुली कॉम पर भी होगा, जो के यह है, यह कॉंटेनर की है, यह कॉम की है, और इसको यह assign है, that's it, move on करते हैं, और footer को जो elements, factors हैं, उसको assign करते हैं, मैं यहाँ पर इसे close कर लूँगा, और abbreviation को open रहने दूँगा, इसको close कर लूँगा, abbreviation को यहाँ पर इस तरह से, footer को open कर लूँगा, और इसमें आ जाओंगा, सबसे पहले, once again, इन सबको ETS assign कर लेंगे, क्योंकि वो required है, sorry, ETS, और हमें चाहिए elementselectors.footer.links.onebyone, GitHub, updated resume, and updated CV, ओके, यह हो गया, उसके बाद, यह जो है, हम यहाँ पर इसको चाहें, तो इसको भी दस्रीव कर सकते हैं, इसका एक लेड़ा component भी बना सकते हैं, जो चाहें कर सकते हैं, मैं अभी के लिए वैसी इसको रहने दूँगा, और इसको कर दूँगा, get at testings attribute, el.ets, ओके, उसके बाद, यही मैं copy कर लूँगा, और इस पर आ जाँगा, इस में आ जाएगा, element selector.footer.ya, उसके बाद copyright this, और उसके बाद lastly यह, चले, इसी के साथ हमारा पुटर भी complete हो गया, इस में आ गया, hopefully, जी आ गया, मैं सब को assign हो गया, जी हो गया, यह basically मैं यहां पर देख रहता हूँ, कि यहां पर नीचे आ गया कर नहीं, और इन सब को भी assign हो गया, रेजिस्टर पेज का complete हो गया, तो आप बेजिस्टर पेज का जो है, वो testing की तरफ move on करते हैं, लेकिन उससे पहले इस code को commit कर लेते हैं, क्योंकि हमने काफी code changes कर लिया है, dot, testing, sorry, element, testing, selectors, edit, moving on to the cypress, testing, end to end testing, for register page, और इसको push भी कर देते हैं, just in case, ओके, यह यहां पर finalize हो जाता है, और यहां पर यह finalize हो चुका है, वाफिज आ जाते हैं, cypress में, यहां पर, और pages में, इसमें, और अब हमें, यहां पर, utils में, testing selectors भी चाहिए हैं, तो, उनको copy कर लेते हैं, यह, once again, अभी यह, बहुत best नहीं है, क्योंकि मुझे, यह चीज़ चाहिए, कि, यह, इस दो जगा पर भी repeat ना हो, यहां पर मैं comment add कर देता हूं, to do, find a way, sorry, move these, constants, in a separate package, so, we can import them in app code and test code from one place and we will be able to make changes in one place and it will effect everywhere both in app code and test code and this एलिमेंट, टेस्टिंग, स्लेक्टर्स, यह कहां से आ रहे हैं, ओके, मैंने एक लाइदा एट किया था, यह और यह, ठीक है, इसको, अच्छा, इसको मैं टेस्स नहीं कहना चाहरा है, इसको मैं एक तो यह कॉंस्टेंट्स है, कॉंस्टेंट्स में जाएगा, इसको मैं टेस्टिंग स्लेक्टर्स कहना चाहरा हूँ, एक चीज यह automatically सारी imports वो मेरे लिए improve करेगा, दूसरा मैं इसको move करना चाहरा हूँ, constants में, फिर यह मेरे लिए imports को improve करेगा, okay, hopefully imports वो इंप्रूव हो चुकी होंगी, जी हो गई है, once again, यह जो है, यह package है, auto import, यह आप के लिए, यह आपके लिए automatically यह वाला काम करतेगा, जो इसने मेरे लिए भी किया, अच्छा package है, अच्छा काम करते हैं, और अब हम जो गलत काम करने लगी हैं, क्योंकि अभी के लिए हमें इसको काम को चलाना है, तो at least काम चलाते हैं, बाद में देखेंगे, testing selectors, this, और झाला हैं, अज्का हैं, जो झाला हैं, आपके लिए, और झाला हैं, तो कि नाम लिख देते हैं ताके चलें अटलीस यह हो कि अगर कोई कोड़ देखे तो इसको पता हो कि हमारी यह नॉलिज में है कि हमने इसको इंप्रूव करना है बस इसके थोड़ा टाइम लगेगा इसमजा से अब यह चीज यहां पर करेगी काम को थोड़ा सा खराब क्यूंकि एक चीज मैं यहां पर देखना चाहरा हूं कि क्या मैं यहां पर इंपोर्ट एक तो नहीं चलता रहा एक जो है वो नहीं चलता अच्छा एक मिनट मैं मुझे बस एक मिनट टाइम दें थोड़ा सा मैं इसको देखता हूं अगर यह अभी सही हो सकता है करें और आई थिंक कि यह सॉल्व हो गया लेट्स ट्राइट इदर आते हैं इस चीज को भी खतम कर है और सब्सक्राइब करता है कि अब करते हैं के अब कॉंटिन्यू करते हैं यह व्य्यूंस पहले आप पहले अब यह अजय हो गया यह अच्छाव अब और आपको पता रही था तो क्योंटू करूंट इसमें type set कर जाते हैं, देखते हैं, Cypress type set करने से यह काम कतम होता है, कि नहीं, ओके, with text global, इससे खतम होता है, नहीं, यहां पर यह जारा मसला काफी जारा हो जाएगा, can not find module constants, इसको कार कतम करते हैं, और यहां पर यह काम करते हैं, और इसको देखते हैं, यह चलता है कि नहीं चलता, लेकिन इस पर पहले, यहां पर basically इसको to be कर लेते हैं, to be equal, sorry, to equal कर लेते हैं, to be equal करने के जाए, वह session use कर लेते हैं, जो इसको भी समझ आ रही है, बजाए इसके के हम उसको, और पहले इसको देख रहे थें, कि यह चला है कर नहीं चला है, और I think कि यह चल गया, मेन के हमारा यह काम काफी असान था, फैर, बस एक मिनद यहां पर मैं एक, जो यह नेम फील्ड है, इसमें टाइप करता हूँ, अगर वो टाइप हो जाता है, तो मतलब हमारा काम चार रहा है, c y dot type, sorry, पहले गैट करने हमने, और गैट करने के लिए अब हम मुझे चाहिए, element selector dot, जो भी इसका selector है, यहां पर, मुझे चाहिए यह, pages में, is में, home में, fields में, name की field, और obviously इसको क्या चाहिए, इससे क्या मसला है, यह क्या कह रहा है, no overload match, खेर एक मिनद बस, इसको खतम करो, और यहां पर होना क्या चाहिए, यहां पर होना चाहिए, zions, इसको मैं भी अपडेट कर खार्वर्स रेकिनद, यह इस तरह होगा, यहां पर क्या होगा, हमारा काम चल गया है, very good, ठीक है, आप सिरफ हमने इसको अपडेट करना है, तो इसका काम हम, लेकिन इसका क्योंकि यह मुझे helper function यही पर चाहिए, तो इसकी मैं यूटिल की file यही पर बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा, इसमे utils helpers index.tx or export const get cy cypress element selector cy element test selector यहां पर मुझे ets चाहिए जो के string होगा obviously, और मैं return करूँगा, return भी यहां पर बता रिताँ कि मैं string की return करूँगा, और यहां पर basically क्या return किया जाएगा, वही जो चीज हमने यहां पर किया, इस चीज को यहां से cut करें, यह, और यह चीज यहां पर हो जाएगी, इस चीज को यहां से cut करें, और यहां पर हो जाएगा, get, cya, this और यह, इसी के साथ इसको save करते हैं, और यह हमारा काम complete हो गया, अब जल्दी से यहां पर data put करते हैं, basically इन सब का अभी के लिए सिरफ और सिरफ correct data put कर देते हैं और इसको finalize कर देते हैं, उसके बाद जो next काम होगा, basically जो और ज्यादा टेस्ट हैं, इसका जो invalid case है, ETC वगारा, वह हम next video में continue करेंगे, B मैं यहां पर आऊंगा, और quickly शिफ और इन्फेर्मेशन के लिए कर लूँगा और बाद यूनितराम इसके आगे की तरफ जाएंगे, सबसे पहले basically name मैंने एंटर कर दी है, और यहां पर मुझे एक चीज चाहिए current time new date dot get time ओके और यह बैसिकलिए अब डैटा है तो इस डैटा को मैं fill out करूँगा let's say के मुझे यहां पर एक तो utils को हम बाहर रखते हैं इसकी import automatically update हो जाएगी issue की मसला कोई मसली और ही बात नहीं और उसके बाद ओके एक चीज मैं यहां पर आड़ करना चाहूँगा basically यहां पर यह चीज पर आड़ है यहां पर एक चीज मैं करना चाहूँगा addcy.all is equal to cypress.all ओके और obviously इसको हमें इसमें भी बताना परेगा vtex में भी यह cy हो जाएगा is equal to cypress और इसके साथ हमारा यह जो काम हो जाएगा addcy हो जाएगा ओके next move on करते हैं यह जड़ा इंपोर्ट से इस तरह बता देंगी आप हमें यहां पर data चाहिए था उसके लिए मैं इसमें करूंगा data user index.tx export const user auth data name sn email password email a1sn at gmail.com password वो basically हमारा हो जाएगा ओके वाफिस आते हैं यहां पर user auth data dot name इसी तरह हम get करेंगे email को password को password confirmation को password को email को और एक चीज़ रफो हम कर देंगे plus this ओके यह basically time और हम्पर ब cosìकाली कि था बट्ड़ कि अमँवए सी गाय सी अविढुड गत यूनिक, इमेल, इमेल, टाइम, और यह दोनों क्या है, स्ट्रिंग है, और लैट से नंबर है, कोई फरक नहीं पड़ता, और यह रिटर्न क्या करेगा, स्ट्रिंग करेगा, और यहाँ पे होगा क्या, स्ट्रिंग, और यहाँ पे हम इसको टेस्ट करके देख लेते हैं, क्विकली हमारे लिए असानी देगी, मैं करना यह चाहरा हूँ कि लैट से एवा नेशन मैं इसको पास करूंगा, इस जीमेल डाट कॉम, उसको मैं सप्लेट कर रहा हूँ, स्ट्रिंग, कहां पर, एड पर, तो यह, डन है, यह, यह हमें देदेगा, इस तरह तो, स्ट्रिंग, कॉंस्ट, न्यू, इमेल, इकल टू, इमेल, इमेल, रे, प्लस, उसका जो है, जीरोत अलिमेंट, और सबसे पहले, यहां पर यह करना है, इफ, लेट से के, और यहां पर एमेल रसीव नहीं करते हैं, सिर्फ टाइम रसीव करते हैं, और यह जो एमेल है, यह हम, यूजर, डेटा, और डेटा, डॉट, इमेल में से ले रहे हैं, अच्छा, इसकी फिल जुरुत नहीं देगी, अच्छा, यह हो गया, जीरो, अब यहां पर पीच में टाइम आ जाएगा, प्लस, एट, और प्लस, एमेल रे का दूसरा पार्ट, यह आपकी न्यू एमेल होगी, इसको रिटान करना, उसको सेफ करें, यहां पर आजाएं, इसको करें, गैट इस, और करंट टाइम इसको पास कर देए, और इसके साथ, आप इसको सेफ करें, और यहां पर टेस्ट में आएं, यहां भी यह कुछ कह रहा है, गैन नोट रिजॉल्व, ओके, एक दफा रीस्टाट कर लें, सब से पहले मैंने यह लास टाइम मैंचन की थि iS ko close करें इसके बाद फिर यह ऑट 겁니다 कड़ हुyan ty जिया उच्छी बात था और इसको भी क्लोश कर ले आब पहले स्कुर उसके बाद पहले पहले इसको स्टार्ट होने दे और ठिर इसको स्टार्ट कर लो कि यहां पर इसको एक दफारा रेफ्रेश कर ले और यह स्टार्ट हो जाएगा और हौफुलि आपका जो इशु था वो रिजॉल्व हो जाएगा क्योंकि हम ने विर्त में और उसमें दोन हो। तो कभी रभी पिकप नहीं होता जो सिंपल सा स्ल्यूश कि इसको इसमें यह एड़ करते हैं एड़िंग इसकी जगह हम देखें कि कोई और ज्यादा बहतर तरीका होना चाहिए बजाए इसके कि यह क्योंकि हमारे पास से बस एक मिझे दिजेगा अभी कि इसको एड़ कर दूं यहां पर मिली सेकिड में बिसकली हमें चाहिए और यह हमारा यहां पर क्या कर रहा है यह एलियस के साथ क्राम कर रहा है बिसकली यह उसके एलियस बना रहा है और यह उन सब के लिए वेट कर रहा है कि यह एपीए कंप्लीट हो यह कंप्लीट हो यह एपीए कॉल कर रहा है उसका उसने एलियस बनाया है और उस एलियस पे वेट लगा रहा है कि जब तक यह पीक कम्प्रीट नहीं होती तब तक यहां पे वेट करो और उसके बाद उस पे इंटर्सेप्ट कर रहा है लेकिन हमें यह इसकी मोस्सिंपल फॉर्म चाहिए जो कि सेकेंड में हैं यहां पर हम फाइफ सेकंड वेट वैसे काफी ज्यादा बेट हो गया लेकिन कोई मस्क्रावली बाद नी लेकिन मुझे यह वाली चीज नहीं चाहिए बलके ओटमेटिक जो है वो चाहिए यहां पर यह सारी चीजें हो गई है एक चीज मुझे जो यहां पर चाहिए वो यह है कि इनकी जो स्टेट है वो वैलिड होनी चाहिए इनकी स्टेट वैलिड है कि नहीं उसका पता इसका चलेगा कि यह बटन बिस और सोड़ी एनेबल हो जाएगा सबसे पहले यहां पर हम उसको get करेंगे const submit button equal to cy.get यहां पर आजाएगा यहां पर आजाएगा actions.submit और यहां पर basically आजाएगा इसको हम as करते हैं बजाएगा इसके कि उसमें store करवाएं submit और आर्टी करते हैं submit btn ओके इससे बहतर है उसका फाइदा यह होगा कि हम बाद में इसको कर सकेंगे c y dot wrap dollar यह इस डिस तो यह क्या हो रहा है oh sorry यहां पर expect करना है expect disabled to be disabled okay और उसके बाद जब यह सारा काम हो जाएगा तो सबसे पहले इसको unfocus करो क्योंकि जब हम इसको unfocus करते हैं फिर वो जो है ना जो just one minute unfocus यह focus out whatever मुझे basically बस इसका focus out करना है oh okay यहां पर blur का होगा dot blur j done और इसके बाद यही जो चीज है इसको expect करते हैं हम कि यह to be enabled to be enabled save करते हैं देखे सबसे पहले वह और इसका wait करते हैं कि यह wait को ज्यादे ही हो गया sorry 3 seconds बहुत है यह page load हो जाए okay page load हो रहा है उसके बाद 3 seconds wait okay और यह button जो है disabled होना चाहिए था लेकिन यह enabled है okay बस एक minute सबसे पहले हम यह करेंगे कि जाना है बस एक minute वह start में enabled इस वजा से है क्योंकि जो form की state है वो अभी dirty नहीं है मतलब के अभी form को जो है touch नहीं किया गया किसी भी field को तो हम ऐसे कर लेते हैं कि इस field को focus करते हैं और blur करते हैं dot focus dot blood यह किया और अभी भी यह नहीं हुआ अलाकर यह करेंगे यह करेंगे तो यह disabled हो जाएगा लेकिन यह इसमें अभी disabled नहीं किया इसको तो एक असान तरीका फिर यह है कि इस चीज को कर लिया जाए प्रिकर जब type करेंगे तो फिर वह disabled होई जाएगा और मैंने उसके वेट को खतम कर दिया क्योंकि यहां पर यह साइप्र आटमेटिकली पेज लोड का वेट कर रहा है और जैसे ही पेज लोड हो जाता है फिर यह आगे movement है और यह क्या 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 रहा है invalid child property to be okay यह जो property है यह कह रहा है कि यह नहीं सही just one more cypress alias cypress alias variable and aliases यह as इसको जात स्टडी कर लेते हैं कि इसमें कोई गलती ना कर रहा हूँ get to find this first nav और उसके बाद as यह क्या कह रहा है alias element this okay और बाद में इसको use कैसे कर ला है okay उसको get करना है sorry wrap नहीं करना get ही करना है और इसको get कर लो और इसको भी get कर लो let's see यह कहा है यह अभी भी नहीं यह क्या कह रहा है issue तो इसको इसका ही है okay should be care no problem should we can go bus save should be disabled let's see enable यहां पे तो होना चाहिए और इस चीज़ को save करते हैं यहां पे आते हैं और यहां पे आप देश सकते हैं कि इसके पास भी होगी हैं दोनों सक्ष्ट्रास होगी है मैं यहां पे वाफिस आता हूं और यह वाला काम मैं नीचे करता हूं आइडिंग दिस तो गैटा यूनीक नेंड ओके मैं सरफ और सरफ वही जो काम है वह पहले वाला करके देखना चाहरा हूं कि उससे यह होता है कि नहीं होता डॉट फोकस डॉट बलड इससे देखते हैं कि यह चीज ओके यह चीज हो गई है कि हमने उस पर फोकस किया जब इस पर फोकस किया उसके बाद बलड किया तो वह चीज यहां पर यह डिसेवल हो गी जब यहां पर बात है और उसके बाद पर हमने इसमें टाइप किया सारा कुछ चीजों को करते गए और यहां पर जब पहुंचे तो यह अनेबल हो चुका तो इसको क्लोज करते हैं यह यहां पर कंप्लीट हो गया लास्टी बस हमने इस पर क्लिक करना है एक दफा अगर आप रिसेट पर क्लिक करेंगे तो बेसिकली सारा कौम रिसेट हो जाएगा यहां पर उस पर भी कर लिते हैं स्टार्ट में वो डिसेवल गोना चाहिए जो रिसेट का बटन है रिसेट और रिसेट और इसको बेसिकली यह जो है यह स्टार्ट में डिसेबल होना चाहिए और एंड पर यह भी एनेबल होना चाहिए और लेट से के इस पर हम क्लिक भी कर देते हैं तो इससे हमारा जो फॉर्म है वो रिसेट हो जाएगा सबसे पहले पेज लोड हुआ उसने डेटा एड किया सारी चीजें और डी सेट हो गए यह हमारी सारी स्टेट होगी और अगर हम इस चीज को बिसीकली रहने देते हैं और दूसरे को क्लिक कर देते हैं तो जो हमारा बेसीकली रिजिस्ट्रेशन का काम है वो कंप्लीट हो जाएगा सारा डेटा होगा इंपूट और यह कुछ एरर आया नेट्वर्क अरफ जो के है अंसोल में आंके क्या होगा XCS अरफ बेकेंट शर्वर जिस्टर्व फैल फैल, no data found no content available for free flight अच्छा यह मेरे क्याल से बेसीकली क्योंकि हम टेस्टिंग के थ्रू कर रहे हैं इस वज़ा से यह ब्लॉक्त हो गई है तो इसके कापी तरीके हैं एक जो सिंपल सा तरीका वो यह है कि अगर मेरे पास यहां पर एंजी रोक हो एक टीटीपी और यह पॉर्ट पांस ही यह एट पोजन है एट फोजन इस पर मैं एंजी रोक चला लूँ बेसिकली मुझे सिर्फ और सिर्फ इसका एक एक एच्टीटीपीएस का यूरल चाहिए जो के उसके पॉइंट कर रहा होगा और यहां पर मैं फ्रंट एंड में इसको चेंज कर लूँगा लेट से के इससे मैं कर लूँगा कोपी पेस्ट पहले इसको क्लोस कोपी और पेस्ट यह क्या होगा ओके कैप यह नहीं था करना यह करना था स्वर्ट इस वज़ा से वह हम्ती स्पेस थी इस वज़ा से नहीं कर लिए ओके यह कर लिया सेफ लॉस लॉस और यह आइधिंक ओटोमेटिकली रीफ्रेश हो जाता है क्योंकि यह वीट जो उसमें चेंजिस होते हैं उसको ओटोमेटिकली पिक अप कर लेता है इस टेस्ट को दोबारा रुन करते हैं देखते हैं क्या होता है लोडुबा नेम एमेल पासवर्ड ये और सब्मेट पर क्लिक ओगया और यहां पे आप देख सकते हैं कि रिजिस्टरेशन क्प्लीट हो गया हम चाहें तो यहां पे रिजिस्टर की अपियाई पर क्या नहीं प्रशाव में कर दोने शचांने ला करेστεर हो दोनेंट। प्रत फेंग करना दोने शचांथ वाइस प्रत और जाएक उनुपक्रतु करuine चाहिए, यह हम अज़ बाहरा को baruünde बाहरा करें कांने निविगेत है, मैं सिर्फ तो कुर्श ही जिया वोत्खें सेके हैं यह थी आज की वीडियो, होफ़िली आपको आज की वीडियो बहुत पिसंद आई होगी, वीडियो के दिलेटिज कोई क्वेशन हो तो प्लीज उसे कमें चेक्शन में में मैं असका ज़्राब दूँगा, वीडियो का लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब क असलाम अलेकुम, मैं हूँ एसर महमोद, एंड वैलकम तो जायांस, लास्ट वीडियो में हमने अपने रिजिस्टर पेज पे जो टेस्ट था, सक्सेस के स्वाला उसको कम्प्लीट किया था, इस वीडियो में हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे, और बेसिकली सबसे पहले हम ज testing selectors add कर लेंगे, और testing selectors add करने के बात, फिर हम वाफिस आएंगे Papa, और continue करेंगे, test cases के साथ, और एक test case लिएंगे register page पे, जो के existing user की email को use करते होवे, sign of try करेगा, और उसके उसे basically error आना चाहिए, कि user already exist, और इसी के साथ हम आज की video को पिर conclude करेंगे, और उसके बाद तिरह हम next continue करेंगे चलते हैं वीडियो के तब स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पे ब्राउजर में आ जाओंगा और साथ ही मैं कोड को भी open कर लोगा यहां पर last time हम यहां पे register इस test पे काम कर रहे थे और उसका हमने success case जो है वो define कर लिया था यहां पे sign in user okay अब मैं इसको dot skip कर दोंगा ताकि यह test अब रनना हो और next अब मैं एक new test create कर लोगा जो के होगा try sign up with existing user details it should fail यहां पे आगे और अभी के लिए मैं यहां पे सिर्फ एक log लगा दूँगा ओके ready for start और इसको हम चला के देख रहेंगे बस क्योंके यहां पर इसको मैं clear कर लोंगा और e2e dot sorry test dot e2e यह Cypress को open करेगा यहां से हम wait करेंगे इसका जैसे ही यह आगे हो जाएगा यहां से हम continue करेंगे और अजय करेंगे और यहां पर आजाना चाहिए करेंगे इसे स्टार्ट कर देगा यहां पर इसको स्लेक करूंगा और यहां पर आजाना चाहिए कि रैडिव पर स्टार्ट बैड से सर्फ इतना था काम था बैड़ी पर स्टार्ट अब हम continue करेंगे और मैं basically quickly पूरी एप के लिए जो testing selectors हैं उनको एड़ कर दूँगा हम वीडियो के स्पीड पर स्पीड अप कर लेंगे ताके क्योंकि मैं सब्सक्राइब स्टेसिंग स्टार्ट जाट कर रहा हूंगा और जैसे ही वह काम खतम हो जाएगा उसके बाद फिर हम continue करेंगे और इसकी क्योंकि जो दिमेनी पुक्षाल्ट यह उसको कम्ली सरेंगे क्योंकि आपको क्योंकि आपको पोग पैड़ कि अवट कि अवट कि पूए आप अबबाद कि अवटिछ कि अवट अवट कि अवट पोग में आप कि अवटिट कि अवटिष अजाँ यूजको झाल लाते हैं अब दो प्र टाल कर दो आया है पिजा मैणचर कर दो दोदे में हरे कर दो घर कर दो को लिए जा हम कले कर दो कले एग हमें हम्हाओ लाप कर दो नहे हैं हुआ है ब Maarुटतर toy नयों मैं नड़ला हुआ मैं चलुपलिय स настал होसला है पत्रक्था लंटर में 3 हुटतर तो, लग यादा मैं जल पर लगउते हैं कि एफिताय। झाल झाल में पाल पीडियो निता करती हुआ आछको, झाल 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 यह तो तो और यह जो आ रहा है यह मौस्ट प्रबरबिली इस वजा से आ रहा है क्योंकि हम लोकल होस्स को ट्वाइकर करने कोशिश करने और उसमें क्लोस का जो एरर है वो आ रहा है तो उसका जो सुलिशन है वह काफी सिंपल है हमने सिरफ और सिरफ आप एक लावा एक ओर रहा है यह मेरे पास एंस्ट्रॉल यह बिसिकली आप एंपियाम लोकल टर्नल यह पैकेज इसको भी प्राइग कर सकते हैं और यह पर मैं लोकल टरनल डैश पी जो पोर्ट है जिस पोर्ट पे बिसिकली चल रहा है मेरा बैकेंड वह और डैश एस इस इ फाइदा है जो एंजी रोक है जब तक हम उसके प्रेमियम वर्जन बाइय नहीं करते हैं वह हमें एक स्टैक्स अब डुमेन नहीं देता है लोकल टरनल जो है इसकी सर्विस ऐस सच इतनी कहले के एंजी रोक हम काबले में स्टेबल नहीं है लेकिन अपलीस यह में फ्री में दोमेन के जो एक स्टैक्स डुमेन है सब डुमेन वह प्रवाइड करते है तो इस वजह से हम बार पार जब सेर्वर को दी स्टार्ट करेंगे तो आlt लिसमें सें स्टैक्स डुमेन पर उन्टिल ऑंल्लेस के वह स्टैक्स डुमेन किसी और ने यूज में ना रखी है और हम यहां पर अपी एंजी लोग के साथ ही करूंगा एच टीटीपी फॉर ताउजन लैट सिप इसका सिर्फ यह नुक्सान है कि यह हल्प दफाए एक नही पॉर्ट असाइंग करता है सब्रमें तो हमें बार बार यह चीज चेंज करने करेंगी बागी यह सर्विस का फीस्टेब कर देंगे जो इसको मैं अब रिस्टार्ट करूंगा टेस्ट को जाएगा और अब की बार यह एंजी लोग की प्रॉक्सी के तरूप जो बेकन्ट प्सेस करेंगा और यह फास होजाएगा अगर यह फास होता है यह फेल हुए है यह क्या यहां पर कह रहा है जब वह बीच में नहीं है और इसलिए शायद वह भी निथा चाहएगा प्यूंकि इसने भी यह लेखते हैं यह चुलता है जी यह चुलता है जी यह चलिया तो वह मेरी उल्थी है मैंने बिस्किली ओर ताउजन लिख देए कि कि नॉर्मली नोज्यास के प्रजेक्ट में उसको और जाते हैं अच्छा लोकल तरनल की एक और बात ही है कि एंची लोग जैसे आपने देखा वह डिरेक्ली काम कर लेता है लोकल तरनल में आपने एक पहले यॉर्ल को अपने डॉसर में उपन करणा है wszystkie कि खल आप ऐसा क्लिक करना है यह को यहां करना और इसको काम करना साथ करेंगा अगरने क्योंचे अगर नगा दख़ हमे पर करें आबसुप है। कि यहां पे डिए सब्सक्राइब करते हैं और चाहरा है Warehouse और इसने सब्मिट की डिटेल और यह test case पास हो गया क्योंकि अब यह सिर्फ और सिर्फ डिरेक्ट कर रहा था उसके उपर में जो प्रेश है उस पर यहां पर इसकली जो यूजर था वो प्रेट हो गया एक प्रफाइस को फिल रण करते हैं और आपकी बार जो में बिसकली रि यहां पर आपके स्ट्रिक्ट पोजिशन आगी है रफ्रेश करते हैं और यह अभी प्रेंडिंग नहीं है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह एर्र आ गया इस एर्र का हमने बेसिकली टेस्ट करते हैं यहां पर आते हैं और इसको जड़ा अप्डेट करते हैं कि करते हैं साइन अप शुड फेर इफ दा यूजर ओर्रेड़ी एक्सिस्ट अधर्वाइस एक शुड पास जड़ा तुरा साइम कर लेते हैं यहां पर यह सारा काम हो गया और मैं आपको बहुत आता हुँ कि हम इस APA को सिस्ट करेंगे करने साइप्रस हैं इसको गां यह भायां मुक्तु करिंगे य Soc Bayern को स Reach में मीel में और इसके रिसपॉंस पर हम दिखेंग कि असमें में मों लिया और उसकी quatre-ट हाय सब्स करेंगे यह काम करें। Fast see river variables 510 में जो इंटर्सेटोफ़ा PowerPoint इंट्रीटोर्क डिक्वास्टो ग्राफियस्टोर्स रिक्वेस्टोर्स URL बताएंगे आप method भी बता सकते हैं और end पे आप एक जो static response है यहां तो बता दें otherwise जैसे कि इस URL को देखना है अच्छा get का method होगा फिर इस URL को देखना है यहां फिर आप पूरा इसको बता सकते हैं इस तरहां से और body URL बता सकते हैं जो भी आप कह सकें otherwise आप यह काम कर सकते है कि ओके इस URL को intercept करो और उसका नाम local host को करो और उसके बाद यह जो request है इसमें आके do something with the request or response यहां से response निकलाता है यह सारी चीज़ें हम यहां पर कर सकते हैं जो response है वह आपको request में से बाद में मिलता है यहां पे इस तरहां से यह देखें यह intercept किया इसको क्योंकिंके intercept की जो अपना action perform यहां पर पीच में जो होगा data वगारा आड करेंगे और पिर इस पर wait लगाएंगे और उसके बाद यह intercept इस अग्ज़ेप्शन इस अग्ज़ेप्शन इस आइड रिक्वेस्ट और रिक्वेस्ट भी होगा और उसमें पिर हम इसको चेक कर लेंगे तो इससे सबसे पहले चेक करते हैं और उसके बाद पर continue करेंगे यह network disconnected यह basically internet disconnect हो गया था तो आप देख सकते हैं जैसे internet disconnect होता है वो हमें error दे देता है अभी के लिए हम यहीं प्या जाएंगे और सबसे पहले interceptive call define परेंगे c y.intercept url बताना है और उसके लिए basically हम API urls में आजएंगे API urls registered इसको देख लेंगे कि यह क्या है ओके यह ठीक है अगर आप method वगयरा इस तरह की बाती सारी चीज़ें बताना चाहते हैं तो वह भी आप बता सकते हैं कि यहां पर url जो है वो यह है जो मैंतर है वो एपी मैंतर्स इसकी बेसिकली हम वह एक बना सकते हैं इनम बना सकते हैं ओके यह रहा और लेटी बनाया होगा इसको पोस्ट है और उसके लावा बाकिए इनकि आप देख सकते हैं कॉम कौम सी चीज़ आप भूइड करना चाहते हैं जैसे लेकर हैं जासे है अगर आप्ले कीशन जेसं आप एक लिए पे पहले ने किया है कॉंस्टेंट में अपके यह भी पहले रिफाइन ती याओं हम पर एक्स रहे हैं इसको भी के लिए मैं रहने कोगा हम पहले इसको रिस्पॉंस पर रेखेंगे बाद में इसको एज एलियस में आले ते हैंसका और अब यहां पर जब सब्मिट करना है तो इसके बाद हमने c y dot wait इस request का करना है रभी और जब यह request complete हो जाएगी तो उसके बाद अब हमारे पास इसका जो intercept result है वो आएगा जिसको के हम use करेंगे तो इसमें basically idea request response यह सारी चीज़ें होगी request में आप इसका url.atc यह सारी चीज़ें चेक कर सकते है जो जो आपने इसमें से करना पोच है तो अभी के लिए सिर्फ इसको console लो करते हैं सिर्फ देखने के लिए ताके हमें थोड़ा idea कि क्या चीज हमें receive हुई है और यहां पर id भी करते हैं इसमें से आज़ेगी response को mainly करते है intercept.response और इसमें basically body etc लेकिन यह optional है क्योंकि error आसकता है तो इस वजासे इसको press body यहां पर optional chainning करेंगे बॉड़ी में और उसके उपर अगर कुछ लगाएंगे इसके बाद जो भी response होता है basically dependent होता है यहां पर आते हैं अब देखते हैं क्या होता है okay सबसे पहले यहां पर आदर आया because it triggered a a disabled just one minute a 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 an a a a a जेगा अगर एक मिनुट में भी पीड नहीं होती तो फिर आपफना बार्ट बढल लाएं यह बार पर यहां पर यह पीड कंप्लीट पूर चुकी है आप यह आप यह ठीए यह कंप्लीट फोच यह तो फिर ओके मेरे चाल सक जो इस्यू यह आया कि हमें इसका रखना था और हमने सरफ रखा है तो इसे अपडेट करके देख लेते हैं अगर उससे काम चलता है तो ठीक है और इसको मैं थोड़ा साफ अपडेट कर रहा हूँ मैं तर एटीज सी सारी चीज़ों को मैं सिर्फ और सिर्फ अभी के लिए URL के साथ जा रहा हूँ यह, SLASH API,また SLASH REGISTER, सेफ करते हैं यहां पीजिस्टर के तैंडेक पे अप्लाविट यहां पर देखते हैं चाफ काने इसको क्लोज करते हैं और यह वह पास हो गया यहां पर आ जाए और यह हमारे पास मीन के हमने वह बस SLASH API SLASH REGISTER करना था उसका तरीका कर रिए हमें सेंपल हे फिर फंक्शन दिना लेंगे यहां पर एक्सपोर्ट कॉंस्ट गेट एपी आई यूरल गेट कम्प्लीट एपी यूरल यहां पर हमें एपी आई पाथ चाहिए जो कि स्ट्रिंग होगा और यह रिटर्न करेगा जो हमें भी दिया है स्लैश एपी और यहां के हम चेक्टर लेंगे इफ पाथ दॉट इंक्लियूड्स और नहीं स्टार्ट विट अगर इसके साथ स्टार्ट होता है तो फिर सेदा पर सेदा फिस्पूल एड कर दो और अधर वाइस यहां पर एपिये स्लैश पार्ट इसको कॉपी कर लें यहां पर आजाएं और यहां पर इसमें इससे कॉल कर दो अट इसके साथ यह चीज़ कंपीट हो जाधी अब हम कंटिनी करते हैं और यहां पर हम देख सकते हैं यह रिकस्स स्टार्ट हुई हो घुए यहां पर यह हमारे पास स्पॉंस आया आप इसको जरा स्टडी कर लिए यह हमारे पास इंटरसेप्ट का रिजल्ट आया जो भी उसमें यह जो भी आपने बाकियों को अगर स्टडी करना है तो कर सकते हैं क्योंके बॉड़ी क्या थी एडर्स क्या थे सारी चीजें आपके पास अवेलेबल हैं प्रोपर जो रिक्वाइस्ट मेंड हुई है उसका जो जल्डी है सर्च क्यूरी का रमजा है किसी अचा स्टन ठेडिफन पैस पम homem ext in जो नहारा जाती हैंं और इसको one yağ जैक्राइन थी बॉड़ी है इसको अमने बर फ़ॉर्मेट पर अग theo तो स्कीं में प्रिब्जिक में अञांते हैं आजिए जरुग पेंडियावर्स का यह को पर मैं बांगा एल्याएस्ट में अजिस्टर म तो response का उसको कैसे कर ले ते यह हमारे फास डेटा आ रहा था और उसको हम बाद में कर ले थे API response मेन के उसको map कर ले थे एक किसम का type assignment कर ले यह क्या करता है कि errors result यहां पर हम यहां पर हम type assignment कर ले थे कि जो API का response है अगर इसको open करो errors हो सकते हैं result हो सकता है और यहां पर basically हमारे फास किया है यहां पर errors वही same जो है यह चीज़ है जो हमने यहां पर okay तो यहां पर मैं यह करूंगा और यह body में ही है इसको यहां से close करें यह body है और यह same है okay हमने यहां पर गड़ना है const less body response body equal to इस चीज़ को सबसे पहले हमने देखना कि यह चीज एक्जिस्ट की या के नहीं की अगर यह exist करती है तो okay otherwise basically जो error आया है उसको else c y dot log यहां पर अब हमें messages चाहिए उसके लिए utils में messages की खुना रहते है messages slash index dot tx response export messages और हमने यहां पर देख लिए हैं कि इसमें messages को capital रखा था small messages में आते हैं यहां पर capital रखा है तो convention follow करते हैं और यहां पर करते हैं रिजिस्टर और यह जन्रल है जन्रल और यह चीज़ को हमारे पास पिर नहीं है यहां पर दिया है तो यह messages हम यहां पर ले लेते हैं और यहां पर हम इसको c y messages करते हैं ताकर कोई messages specifically इसके लिए हम चाहिए हो तो यहां पर हम करते हैं अभी के लिए यहां पर वाफिज आते हैं और यहां पर messages import करते हैं और general में आते हैं fail message that's it यहां पर हमारे पास अगर body आ गई है और body में mainly हमने यह देखना है क्योंके हमारी कोई भी API request होगी तो उसके body में यह parameter ज़रूर होगा message का तो हम यहां पर आते हैं message को वैसे रहने देते हैं code को करते हैं and code अगर यह exist करता है तो फिर as high API response और उसमें यह register okay यहां पर और उसमें जो result आ सकता है वो user i user यह हमारे पास result आ सकता है अब सबसे पहले हम इस चीज़ को ट्राइ करेंगे के if dot code equal to response code item exist तो यहां पर हमने करना है असर्ट करना है इस चीज़ को कि यह जो selector है इस पर हमने selector लगाया और यह unique selector यहां पर आप देख सकते हैं यह selector है यह basically एक तो visible होना चाहिए और इसका जो text है वो इसके equal होना चाहिए इसको search कर लेते हैं कि यह text और यह back-end से आ रहा है यह back-end से आ रहा है तो यहां पर आ जाते हैं यहां पर कल जाते हैं user एक्जिस्ट और यह इसको कोभी करते हैं और इसको अभी के लिए store कर देते हैं बस यह अभी rerum नहीं होना चाहिए यहां पर सबसे पहले मुझे इस item को get करना है इसका जो phone है वो यह है जिसको हम get करेंगे c y dot get और यहां पर element selector dot यह है page dot gesture page form fields और यहां पर यह email field पर होगा parallel message issues को get करना है और उसका जो contains यह जो message है यहां पर एक चीज में आपको और दिखाता हूं जो थोड़ी सी आपके लिए helpful हो सकती है इसको आप dot then लगाके यहां पर element को पकर सकते हैं यह element जो है आपके लिए फाइदा होगा और उसके बाद इस चीज को आप compare कर सकते हैं expect to equal to contains यहांदा to contain just run यहां भी हमें c y messages चाहिए user exist और इसको भी to lowercase करते हैं आप checking बस न बस involved is to map you इसका मतलब यह कि अगर यहां पर बेसिकली लैट से मारा मैसेज यह था अगर पिसमें गलती से यूजर इस तरह लिख दी यहां सारा ही यूजर लिख दी है तो उसकी वज़ा से मारा कैस्ट फेल नहीं होना सही क्योंकि मैसेज तो एक लिस वहां पर है और मैसेज एक्सिस्ट अगर यह है तो इस तरह अगर तरवाइस एल्स की केस में एल्स इफ यहां पर इसका कोड फिर एक दफ़ा चेक कर रहेंगे सक्सेस क्योंकि दूसरा केस सक्सेस ही हो सकता है और सर्वर डायर का केस भी हमने देखना है अब यह सक्सेस का केस देखनें इसमें री डायक्ट होना है उस पर जो है सक्सेस केस में सरफ यह देख लेते हैं कि जो लोगाउट का बटन है वह विजिबल महां चाहिए बटन पॉर पोग Our बटन पॉर विजिबल महां जो रायर की की ए opens लैड विभल दो और उस भी है विजिबल एै विजिबल ओिखन झाड्ड़ है और भान चाहिए विजिबल एम झाड़ ओटन खूर यह क्लिक डिवरे प्लिक की अबना है लगा है टॉसियु और गॉसिप्ट पांब बुट और लास्टी ऐस थाल फीड एप टॉट नने फैंड़ है घॉक है expect यहाँ पर sale a c plus test मैं रॉली यहाँ बे हम देख रहते हैं ओके गच मेद आए को भी कि अहाँ तो चुरे यहाँ झाँ आए यहाँ आए यहाँ झाए को शेन झाँ झाए झाँ झाए झाँ बेख भी कर दो यह ठीक है और यहां पर इसको वेसिकरी चेक कर लेते हैं कि यह हमने सम फिंग वेंट रॉंड का मैसेज करेंग पर आड़ दिया हुए सेफ करते हैं और अब देखते हैं यह करेगा यह इंटर्चेप्ट करेगा एपिया का वेट करेगा एपिया जैसे ही पास हो जाएगी उसके बार यह चेक करेगा कि वो इसे यहां पर वो रिक्वेस्ट फेल होगी है यहां पर यहां पर नजर आई है जो मैंने यहां पर किया है बेसिकली मैं यहां पर डिरेक्ट जो कंपोनेंट सेलेक्टर उसको गैट करने ही कुशिश कर रहा हूँ जबकि हमने यहां पर यह करना था इसको इस एलिमेंटर तो बारा रिफ्रेश करते हैं इसको, सेफ किया है, यह अटमेटिक ली दीनन हो जाएगा, एपीए का वेट करेगा, और अब की बार जब यह बेसिकली एपीए फेल होगी, तो most probably उसको देखेगा मैसेज को, वो स्रेक्शन पास हो जाएगी और यह टेस्ट और और पास हो ओके यह अभी request pending state में, ओके वो, यहाँ पर देख सकते हैं कि यह हो गया, और यह यहाँ पर कह रहा है, invalid child session, to contain, did you mean contain, ओके, यह जो assertion है, यह invalid है, contains, ओके, includes, content, okay, खेर, यह assertion जो है यह अभी पास में तो हम simply इसको यहाँ से remove करेंगे, इसकी हमें message ज़रूरत भी नहीं है, तो हम यहाँ पर directly आजाएंगे, contents में आजाएंगे, contents, this, और इसको lower में नहीं करना क्योंकि वो match नहीं होगा, अब, इसको फिर सेफ करते हैं, register की API कॉल होगी, वो wait करेगी request का, यहाँ पे हम backhand में भी देख सकते हैं, तोड़ा सा time ले दिया है, अलाकर register की API को इतना time नहीं लेना चाहिए, और यह सारा टेस्ट पास हो गया, basically यहाँ पे assertion होई है, और यह जब message आया, तो इसने इसको get किया, और यह session लगाई है कि यह contains है, जो कि पास हो गई है, और हमारा overall test पास हो गया, अगर आपने उस चीज़ को test करना है कि जो new user है वो पास होना चाहिए, तो आप simply यहाँ पे जो data पास करेंगे उसको change करेंगे और वो उस पे पास हो जाएगा, यह submit पे इसको मैं यहाँ से delete कर रहा हूँ, सर्ब्मेंट पे basically user create हो जाएगा और उसके बाद हम यहाँ पर भी इस API को intercept कर सकते हैं, और अब जो जो basically data repeat हो रहा है उसके लिए हम इस चीज़ को जरा modify कर सकते हैं, ताकि जरा हमारा repetition वाला काना वो come हो जाएगा, यहाँ पर हम चाहें तो इसको एक API में move कर सकते हैं, इस तरह basically sorry एक function में और उस function को यहाँ पर call कर सकते हैं, अभी के लिए मैं सब्सक्राइब इसको यहाँ से copy करूँगा, और इसको ज़रा simple message कर दूँगा इसका, यहाँ पर सबसे पहले intercept करो इस call को, उसके बाद end पर इस intercept call के continue करो, और यहाँ पर इस चीज़ को यह नहीं आ सकता है, यहाँ पर सिर्फ success ही आना चाहिए, और यहाँ भी हमने check करना है, otherwise हमारा जो fail की request आ जाएगी और यहाँ पर भी जो है fail की request आ जाएगी, invalid this API response, यहाँ पर यहाँ पर और इसको API response कहा रहते हैं यह यहां पर इसी के साथ इसको save करते हैं लेकिने अपकी बार मैं इसको skip करूँगा और इसको dot only के साथ चलाऊंगा only save यहां पी आएंगे और यह refresh हो जाएगा और अब यह basically जो sign up का case है वो success होना चाहिए यहां पर इस चीज़ को और यहां पर आप देख सकते हैं कि पहला जो दो सर्चन्स भी वो पास होगी हैं इसी तरह यह डेटा करेगा यह क्लिक करके इस एपिए का वेड़ करेगा जैसे ही वो एपिए कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद basically यहां पर री डिरेक्शन होगी और फिर यह जो लोगाउट का बटन है उसको सर्च करने में लग जाएगा कि लोगाउट का बटन मिल रहा है इसको स्क्रीन में कर नहीं मिलता तो जैस ही देख सकते हैं आगिए अब देख सकते हैं अब यहां पर मेंली उसकी स्को सर्च कर रहा है कि इसको कंपॉनिंट में जो बटन है लोगाउट का बल जाया और यहां पे लिए च्रूयार बटन मिल है हमारा यह है ट्टेस्ट overall पास हो तक यहां पहाँ लिग व्रेइं पास साइन अप का जिसमें के यह होगा हम जब साइन अप पेज पी आएं इसको भी स्किप कर जाते हैं और यहां पर इप डॉट अउन्ली अहां एर्र मैसेजेज शुड् शॉर इफ नॉ वैलिप डैटा इस प्रोवाइड इड एंड सब्मित बटन इस प्लेट यह टेस्ट है कि ओफुली आपने कैस कर लिया होगा क्या होने वादा यहां पर सिंपल हमें यहां पर सब्मित बटन को रेफरेंस करेंगे उसको क्लिक करेंगे डिरेक्ली और उसके बाद एर्र इसको चेक करेंगे यहां पर आप इसको रेफरेंस ही कर लेंगे कोई इतना मसला नहीं है और इसको बटन क्लिक करेंगे आप सब जगह पर बिसिकली सारी फिल्ड्स में आलगा आना चाहिए और उसके लिए मुझे यहां पर जो मैसिजिस हैं उनको चेक करना पड़ेगा सिर्फ इतना पहले ट्राई कर लेते हैं ताकि जो एर्र मैसिजिस आएंगे उससे फिर मुझे चेक करना सामगों यह सारे एर्र मैसिजिस आगे हैं अब यहां पर मैं वन इन एर्र मैसिजिस को देखोंगा और बजाए इसके कि मैं एर्र मैसिजिस को देखों मैं यह रेखोंगा क्योंकि यह विजिबल होना चाहिए और इसकी जो स्टेट है वो इन्वैलिड होनी चाहिए इसको कोपी करें यहां पर इसको देख लेंगे जो हमारी स्टेट है यह यह रैड है इसी तरह यह इसमें हम चेक कर सकते हैं कि इसका जो कर रजाए हो रैड है लेकिन मैं यहां पर सेंट्री सब यह देखोंगा कि यह जो error messages है यह विजिबल होने चाहिए that's it cy.get यहां पे हम element selector use कर दे होंगे once again इसके साथ ताकि वो selector properly बन जाए और हमारा यह है register sorry pages register page उसमे form fields और सबसे पहले name field का error message should be visible इसी तरह इसको copy कर लेंगे चार दफार और यहां पर email आ जाएगी यहां पर password आ जाएगा और यहां पर password confirmation आ जाएगा that's it और इसके बाद basically आप यहां पर one by one इन में character type करके इस चीज को confirm कर सकते हैं कि वो should not be visible होने चाहिए उसके लिए यहां पर इसी चीज को मैं copy कर लेता हूँ यहां से इस data को copy करते हैं और यह यहां पर नहीं आएगा और मज़े यहां पर password confirmation चाहिए यहां पर यहां पर नहीं चाहिए जब नेम एड़ हो जाए तो उसके बाद नेम वाला जो नोट दी विसेबल उके उसके बाद जब email कर लिया तो email वाला विसेबल नहीं होना चाहिए यहां पर आजाएगा email का email उसके बाद जब password लिख लिए तो password वाला विसेबल नहीं होना चाहिए और लास्टली जब confirmation हमने कर लिया तो password confirmation वाला विसेबल नहीं होना चाहिए और यहां पर एक चीज़ जो मैंने गल्द की है वो यह है कि मैं director उनके names के थुरू उनको call कर रहा हूं उसका नुकसान ही होगा कि अगर मैं इस चीज़ को यहां पर change करता हूं मैं आपको यह दिखाता हूं कि इसका नुकसान कैसे होगा मैं आता हूं enums में form data this और यहां पर इसका नाम मैं change करता हूं यहां पर आप देख सकते हैं name भाली जो field है वो change क्योंकि हमने code को इस तरह लिखा है कि हम एक जगा पर change करते हैं हर जगा पर change हो जाता है कि बजाए इसके हम इसको इसको इस तरह access करते हैं से पहले इसको change करते हैं रवार इसके बाद यहां पे हमने make sure करना है कि यह जो चीज है यह इसको access करने की बजाए इस चीज को access कर लिगा नहीं प्रदों करो हैं ताक्ट कि भाम उस्कों चेंज करें जिला हैं त дов us को दो उत्य है लिए कि पहले हैं ने इसकी आएगा इस तरह से पासवर्ट कंफिरमेशन और फॉर्मेट कर लेंगे एक रफा ये काम खतम हो गया उसके बाद देख रहेंगे के कोई चीज रह गई या तो उसको भी अपडेट कर देंगे अधर वाइस मारा ये काम कंप्रीट हो गया यहां पे ये गलत हुआ यहां क्याएगा फील्ड्स और इसी के साथ ये काम कंप्रीट हो गया और एक चीज यहां पे आगे कंटीजिन करने से पहले ये और प्लिक और उसके बाद शुड बी डिसे और एंड पे वह शुड भी एनेबल्ड हो जाना चाहिए क्लिक करने के जोड़ने है शुड वी अनेबल्ड बैसे इप सेफ करते हैं यहां पे आते हैं देखने क्या हो तो इस सबसे पहले जो पहली सर्चन थी वह गई और आप यह क्या कर रहा है और सॉरी नॉट भी विजिबल और यह सर्चन पास हो तो गई है अच्छा वो एलिमेंट ग्याट करने की कोशिश कर रहा है यहां पे हमने यहां पे यह जो है यह फेल हो रहा है बैसिकली क्योंकि नॉट भी विजिबल यह एलिमेंट को ग्याट करने की कोशिश कर रहा है तो हम यहां पे इसको करेंगे शुट नॉट एग्सिस्ट और फुली यह पास करेगा नॉट विजिबल को नॉट एग्सिस्ट कर देंगे और दोबारा चाही करेंगे यह ओके यह ठीक था और इसी के साथ आप देश सकते हैं कि यह मारा टेस्ट कम्प्लीट हो गया और करते हैं यहां पर यहां पर वाफिज आ जाते हैं इसी के साथ अगर हम वाफिज आते हैं ऐस स्पैक्स में इस में और यह और वल्वा λाधा रटा स्काran करेंगा यहां पर हमारे पास यह था रिप्लीट होगे यह यहां पर इसके साथ complete हो गया नेक्स्ट अब हम move on करेंगे और login पेज के tests को लिखेंगे यहां पर हम एक नया folder create करेंगे basically a file जो के login के लिए होगी slash index.cy.tx इसमें हम काफी कुछ यहां से copy कर सकते हैं मैं यहां पर almost सब कुछ ही copy कर दोंगा और अभी के लिए इन दोनों को delete कर दोंगा यहां पर only add कर दोंगा यहां पर login हो जाएगा यहां पर login हो जाएगा इसकी जगा पर यह वैसी रहेगा यह mainly change होगा यह login फील सो जाएगा obviously नीचे errors आएंगे लेकिन उसको बाद में देखते हैं और name etc इस नहीं करता यहां पर हम इसकी जगा email को focus कर लेंगे और यहां पर इसको मैं remove कर दोंगा और इसकी जगा पर मैं simply user details यूज कर रहा हूंगा user auth data dot email और user auth data password इसको यहां पर किया और end पर dot blur कॉल कर दिया सिर्फ confirm करने के लिए और बाद में यह भी enable हो आचाई यह दोनों enable हो मैं चाहिए इस पर click करना है और register की बजाए login की API को intercept करना है login API intercept यहां पर हमारे पास login होगा इसको हम cut कर देंगे यहां पर register को search कर लेंगे login कर लेंगे और यहां पर हम यह चीज कंप्लीट हो गई है इस तरह से अगर success का case आता है तो बस इसको यह कर लेंगे और that's it otherwise यह इसको save करते हैं यहां पर आते हैं और हम specs पे वाफिज आते हैं हमारे पास login का test आ गया है इस पर click करेंगे और यहां पर देखेंगे किया result आता है यहां पर एक जो obviously गलती इसको stroke कर दूँगा यहां पर जो गलती हुई है वो यह है कि मेरे जो selectors है वो सारे अभी register page के हैं तो उसको पहले update कर लेंगे यह login पेज हो जाएगा और इसी के साथ hopefully यह काम चल जाएगा वाफिज आते हैं इस पर click करते हैं और अब देखते हैं यह सारा कुछ पास हो गया है यह आ गया और हमारा overall जो test था वो हमारा pass हो गया next continue करेंगे और basically invalid details के साथ login को try करेंगे मैं यहां पर once again इदर आऊँगा और मैं इसी को copy paste कर दूँगा यहां पर क्योंकि इसको skip कर दूँगा copy paste इसे only पहले आऊँगा with incorrect कर दूँगा यह और अब की बाद reset button की कोई ज़रूरत नहीं है reset button lasting और में ओके वह session रगाए थी सिरह यहां पर इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है सिर्फ उसमें जो यहां पर यादर हम करेंगे const current time equal to new date dot get time इसको यहां पर add कर देंगे basically email हमें एक unique email चाहिए तो मैं यहां पर time pass करूंगा get unique email और उसके बाद password यही दाने दें कोई फरक नहीं पड़ता और और लास्टली आप यह reset button को मैं खत्म कर रहा हूं तो कि इसकी ज़रूरत नहीं है reset button खत्म कर रहा हूं यहां से भी सिर्फ submit button है जो के enabled होना चाहिए और उसके click करना है और उसके बाद इसको यहां पर wait करना है और यहां पर अब इसका result है वो false होना चाहिए जो इसका result है वो fail में आना चाहिए और यहां से देख लेते हैं bad request आएगा most probably नहीं not found शायद आएगा क्योंके user not found इसको simply call करते हैं और देख लेते हैं जो भी यहां पर result आएगा वो हमारे लिए easy होगा उसको वैसे continue करना यहां पर आगया okay no user found और यह most probably इसका result होगा वो 4040 होगा लेकर भी confirm करनेते हैं 404 और not found और यहां पर यह क्या कह रहा है undefined to not exist assert यह एकर अएगा okay यह हमतार let's see हम किस पर काम कर दें इस भी पर कर दें यहां कर जिसके तो equal नहीं है और स्वजा से नहीं आया क्योंकि यहां पर यह यहां पर आएगा अब देखते हैं login wait और यहां कर रो और अब यह क्या कर रहा है यह बैसे कर लिए उसकी post की request को wait कर रहा following arrow originating not from cypress network arrow track ओके यह वाला काम नहीं कर तो पर लिए ठीक था okay continue करते हैं यहां पर यह होना चाहिए not found और यहां पर user not found error should be visible हमने सिरफ और सिरफ यहां से उस error को देखना है element pages login page form fields email और once again यहां पर यह नहीं करना यहां पर login करना है और उसमें else यह हो जाएगा save करते हैं और अब की बार यह test पास होना चाहिए और यह कहरा है कि यहां पर error आ गया जो कि है क्रोस्ट इचन एडर यह शाद स्टोप हो गया तो इसको दबारा यहां पर आप देख सकते हैं हमारी जो सारी assertions नहीं पास हो गए यह test भी हमारा complete हो गया next अब हम last test करेंगे कि basically जब submit का button click करेंगे तो सारे other messages शोने चाहिए और उसके बाद जब हम data put करें तो वह other messages disabled होने चाहिए और submit का button enable हो जाना चाहिए यह हम next करेंगे continue करते हैं यहां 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 सीख़क कर लेघर मेद करेंगे और इसको सबस्क्राइल सीखटर नहीं पर जाएगा यह पर लुस्तर करेंगा यहां कर अदर और इसको यहां सीख़क कर्लेगा दोने कर दोस्ता पर सिम्राइगा именно messages there's on that अखेistое लूण घब हमाने लिडे से लोग से लगसे है अशजव के सांट निया मुदलिटि हमंतिक Да और सब्सक्राइब का लापन सब्सक्राइब है, यहां पर अधर, इसपे हम एले क्लिकर देंगे, cy.get, this.click, इससे अधर मेसज़े से शोर देंगे, और इसके बाद यह शुर्द, और यहां पर उसके उपर लाद देंगे, .should, इससे, sorry, v, disabled, next, यहां के आएगे, इसमें, बिसिकली सिर्फ email एकर है, यहां के आएगे, इसमें, बिसिकली सिर्फ email एकर है, user.za.eemail, और अब, इससे से ने, जो, messages ने आएवां को चेंगे, यहां के वजाएगा, cy.get, get, cy element selector, elementslector.pages.loginpages.form, fields, loginpage.email.caralmesseg, प्रोड शोड़ वी लिजिबार भॉसके बाद उसमें टाइब करो और आभ ये शोड़ बीजिबार आप चाहेंगे ऺखार आप में सका अजोडिया हमसे ब्रेंट कर लिके लाइया बंप यहसे लना सबस्टें और लिए प्रेंस, व्लगन पेंसे इमेंल, पिल अरॉड और बाद में इसका फादाई होगा कि यहां पर इसकी बजाए है एक डिस करने है शुट नॉट एक्सिस्ट यह चीज़ कंप्रीट होगी नेक्स मोगँ एक पर इसकी बाद में एल में आठीक षाद पर फील में और जिल से बाद माम ढय में और भया करने है अभर्ण यहां प्रॉत यहां प्रॉत चुट यहां इना यहां चल्ट का 밑 एहां 29 इसके आपने ग्राइस कर दिया होगा यहां पर इंप्रूब्मेंट किया होगी कि यह जो मैसेज़ेज हैं हम इनको इनके अलियस्स यहां पर जना लेंगे ताकि नीचे जब इनको पॉल कर रहे हैं तो इसके साथ कॉल करेंगे कि क्या नेम फिल्ड अदर मैसेज और नीचे जब इसको कर रहे हैं को यहां पर लेंगे यहां पर कर लेंगे यह होजाएगा इमेल यह होजाएगा पासवर्ड यह होजाएगा पासवर्ड कंफर्मिशन उसके बाद यह जब होगा तो अब की बार हम सिर्फ इसको करेंगे अधिस नेक्स्ट हम सिर्फ इसको करेंगे अधिस उसके बाद हम सिर्फ पासवर्ड फिल्ड के लिए इसको यूस करेंगे और लास्टली हम इसको यूस करेंगे करेंगे और यहां करेंगे और यहां करेंगे इसको फिलाल कंट्रॉल जई करो एक है क्या हुआ यहां पर यहां पर यह इसको ने के साथ परना शुख हो रहें यहां कर दूंग इसको इसके साथ मिला दू नेक्स अब हम इमेल के साथ करेंगे यह इमेल की जो टाइप हमने करना वो करेंगे और यहां पर इसको असर्ट करेंगे नेक्स्ट पासवर्ड यह पासवर्ड टाइप करेंगे और यहां पर इसको असर्ट करेंगे next confirmation यह चीज यह assertion और obviously इसको एक दफा टेस्ट करते हैं तकि confirm हो जाए कि यह चाह रहा था other messages यह सारे show होंगे पास होंगे और सारह test password इसी के साथ login और register page के जो test पे वो complete हो गे हैं अब हमने next यूप काम करना है कि इसको यूजर को प्रोब्रमेटिकली कोड के थूरू लॉगिन करवाना है और उसके बाद फिर वहां से हम करें ये थी आज की वीडियो, होफुली आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी आज की वीडियो में हमने लॉगिन और रेजिस्टर पेज़ के जो टेस्ट केसिस थे हमको कंप्लीट किये है अब नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे और यूजर को प्रोब्रमेटिकली कोड के थूर लॉगिन करवाएंगे अपनी एप में और उसके बाद फिर हम नेक्स्ट नेक्स्ट टेस्ट केसिस के साथ कंटिन्यू करेंगे और हम स्टार्ट करेंगे माई अकाउंट के टेस्ट केस के साथ इस कोर्स को अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ और सोचल मीडिया पर ज़रूर शेयर करें ताकि ज्यादा से स्यादा लोग इस कोर्स से फाइदा हंसिल कर सकें और ओटोमेशन टेस्टिंग को सीख सकें वीडियो के देलेटेट कोई क्वेशन हो तो प्लीज इस से कमेंट सेक्शल में मैं असका जवाब दोओगा वीडियो को लाइक, शेर एंड गुमेंट करें चैनल को सबस्क्राइब करें मैं आप से मिलूँगा नेक्स वीडियो में तब तक लिए लिए लाह आफिस असलामों अलेकुम, मैं हूँ एसर महमूद एंड वेलकम तो जाइओंस लास्ट वीडियो में हमने अपनी लॉगिन और रेजिस्टर टेज के टेस्ट केसिस को कम्प्लीट किया था आज ही वीडियो में हम वहां से कंटीनु करेंगे और सबसे पहले फुक्षनल्टी एड़ करेंगे्गे जिसके तो हम अपने Cypress App में Environment variables को इंट्रद्यूस कर्वाएंगे Environment variables क्या होती है कैसे यूज किया जते है उसके बाद Environment variables को use करते होए क्योंकि हमें user का authentication details होती है जो हम एडियो एपने set प्लों वो require यूजर को अपते टेस्स केसिस में प्रोग्रमेटिकली लॉगिन करवाएंगे जब यूजर लॉगिन हो चुका होगा उसके बाद हम माई अकॉंट पेज पर उसके जो टेस्स केसिस हैं उनको डिफाइन करेंगे इस काम को हम आज की वीडियो में कम्प्लीट करेंगे चलते है स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर ब्रॉजर में आ जाओंगा और हम सर्च करेंगे साइप्रस इंवार्मेंट वेडियो और इस पर आ जाते हैं इसमें चले जान जो भी है यह गाइड में आ जाते हैं और यहां पर बेसिकली आप इसको पूरा स्ट्रडी करना चाहें तो क्सथे हैं मैं स्टेट फोरवड जो जो चीजें रिक वायर हैं तो यह नो यह तरह रहां पर इस स्टेट कर रहा है लेकिन मैं यह स्पस्ट फाइल के तरू जा रहा 효ंँँ हम एक file create करेंगे, हम यह file create करेंगे, यहां पर आ जाओंगा, और इसको close कर दूँगा, यहां से close, Cypress main, एक, sorry, यहां पर main पी create होगी, जाँब से Cypress complete गया, यह, और इसमें basically JSON-right structure के साथ आप, जो आपको data चाहिए होगा, आप रड़ लेंगे, let's say मुझे user auth, यह, auth details कर लेते हैं, जैसे भी आप लिखना चाहिए, auth details, और इसमें आजाएगा token, जिसकी कुछ value होगी, और साथ में user data, उसकी कुछ होगी होगी, यह depend करता है कि आपके system में जब आप login करते हैं, तो क्या-क्या detail आप save करते हैं, यह application to application vary करेगा, क्योंकि हम जब इस application को develop करे देते हमने इसकी authentication को काफ़ी straightforward रखा था, यहां पर email और password में करके आपको दिखा रेता हूं इसकी authentication, अभी यह जो हैं यह 10 stack query के हैं, यह हमारे नहीं है, करना हैं, तो आप देख सकते हैं, यहां पर जो authentication detail शो होती है, यहां पर login की अप्लेश होई है, और यहां पर वाफ़ राता हूं है, हमारे जो detail हम set करते हैं, वो यह दो हैं, basically क्योंकि हम capacity storage को यूज कर रहे हैं, तो इस वजा यह front में आता है, उसके बाद हम इन चीज़ों को यूज कर रहे हैं, यह दो details हैं, जो हम use कर रहे हैं यहां पर front end, हम इनको as it is, अगर अपनी basically profile में set कर देंगे, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं, मैं अगर एक private tab open करता हूं, local host उसमें open करता हूं, और अभी क्योंकि इसकी local storage में कोई key नहीं है, मैं सिर्फ यहां पर आता हूं, इस key को copy करता हूं, यहां पर इस key को generate करता हूं, यहां पर और refresh करता हूं, तो आप देखेंगे कि यह login हो चुका होगा, क्योंकि हमारी जो authentication की state है वो इन दोनों से control हो रही है, यही काम हम अपने cypress में भी करेंगे, उसके लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ यह detail required है, अब इसमें से एक, अब इन दोनों में से एक जो चीज है वो basically authentication token है और दूसरा जो है वो user data है, उसके लिए मैं यहां पर आँगा और utils में, constants में, यहां से हम main में आजाएंगे, मुझे local storage की जो keys है, local storage, local storage keys, यहां पर यह दहा, user data, factor auth data, यह कहां से आ रहा है, यह constants में से आ रहा है, और यह चीज मुझे चाहिए, यहां इसके लिए, जो user data है, वो यह है, हम यहां पर आएंगे, यह जो है, token है, और यह user data है, done, मैं इसकी value copy करूँगा, और यहां पर environment variables में, token में paste कर दूँगा, और इसकी value copy करूँगा, और इसको यहां पर paste कर दूँगा, आप चाहें तो obviously, यहां पर थोड़ा सा message भी कर सकते हैं, otherwise, इसको आज़ाएंगे, सबसे पहले, हम इसको यहां पर call करके देखेंगे, ताके हम यह देख सकें कि call कैसे करते हैं, और etc, उसके लिए हमें यहां पर helpable function में वो चाहिए, जो login करवाएगा, उसकी तरफ बार में जाएंगे, यहां पर सबसे पहले हम एक file बना लेंगे, my account, उसमें आगे, और index.cy.ts, यह हो गया, और यहां पर अब once again, मैं यहां सही, जो starting structure है, उसको follow कर दूँगा, ताके हमें बहुत कुछ लिखना ना पड़े, only वाले को रहने देंगे, skip वालों को delete कर देंगे, यहां से इस लों को delete करेंगे, और continue करेंगे, यहां पर change कर दूँगा, मैं login user into the air using cypress.env variables, यहां पर आ जाते हैं, और सबसे पहले, सिर्फ और सिर्फ environment variables को यहां पर मैं log करवा के लिखाता हूँ, ता कि हम यह देख लें कि हमारे पास यह आ गए, उसके लिए cypress.env यहां पर आप नाम यूज़ करेंगे, जो के हमें यहां पर हम नहीं यूज़ किया है, यह जो दोनों चीज़ें हैं यहां पर, इसके लिए मैं एक चीज़ सर्फ यहां पर देखना चाहरा हूँ, बूलना जाएं, यहां पर हम एक simple rule लिखेंगे everything.env, simple, कोई भी अगर env की file है, और end पर everything कर जाते हैं, यह और एक without, यहां पर और simple इसको कर सकते हैं, अगर लेकिन env अगर ऐसे करेंगे तो वो जड़ा मसला हो सकता है, यह कर देते हैं, बाहर सेट, यह भी हो गई, skip और यह भी skip हो गई, इसको close कर देते हैं, वाफिज आते हैं, यहां पर एक चीज़ सिर्फ मैं चाहरा हूँ, यह क्या कह रहा है, के जो, यह environment variable मैं यह चाहता हूँ के, इसको हम, किसी js की file में रखनें, that's it, okay, यह उन्हों ने अभी सर्फ JSON की file लिए provide किया, अगर JS की file होती तो उसका फाइदा यह होना था, कि हम उसको basically उसमें import और गयरा को use कर सकते थे, well, अभी के लिए यह चलेगा, यहां पर आते हैं, और अब यहां पर जो चीज़ें होंगी, उनको हम ज़रा improve करेंगे, जो के सबसे पहले वही local constants को मैं open करता हूँ, इसमें यह चीज़ है, और हम ऐसे करते हैं कि environment variables में, इनके नाम को भी same रख लेते हैं, इससे हमें फाइदा होगा, लेकिन यहां पर अगर हम इसके नाम को same रखने कोशिश करेंगे, तो वह match नहीं करेंगा, क्योंकि जब हम इसकी की को करेंगे तो वह वहां पर different होगी, इसको हमें यहां पर करना ही परेगा, यहां पर आते हैं, देख करते हैं constants, constants, यहां पर directly, env, keys, flash index.tx, और इसमें export, const, env, keys, और यहां पर देख लेते हैं कि इस project में मैंने कैसे env keys को किया था, क्या नाम दिया था, ताके envs कहा है, लेकिन यहां पर cy envs होगा, बाकी convention फूलो करेंगे, और यहां पर अब, मैं auth detail नहीं कह रहा हूं, मैं simply यहां पर इसको simple रख रहा हूं, user data, user auth token, user auth token, simple as that, इससे यह फाइदा होगा कि यह चलें इसके साथ थोड़ा सा match करेंगे, इसको save कर लेंगे, इसको उपर आपने करने तो उपर कर लेंगे, वैसे कोई फरत नहीं बेटा इससे, save, अब, यहां पर, user data, जो कि इसके equal होगा, और user auth token, जो कि इसके equal होगा, इसको read only बना लेंगे, यहां पर आएंगे, इसको import करेंगे, user data, और इसके साथ ही यह काम होगया, इसको copy करेंगे, और user auth token, that's it, save, यहां पर आते हैं, यह क्या कह रहा है, error reading this, no problem, try again, simple, यहां पर आ जाते हैं, यह हमारे पास my account है, और इसमें log, ओके, यह वैसे login पर नहीं था जाना चाहिए, यहां पर आप देख सकते हैं, values लीड होगी है, लेकिन यहां पर हमें login पर जाने की जूरत नहीं थी, हम simply आप को विजिट करें, और आप में जो root URL है, उसको विजिट करने है, that's it, root URL, क्योंकि यहां पर हमें as such कुछ भी अभी नहीं चाहिए, जो unused imports हैं, उनको बस verify कर लेके हैं, इस file में दोनों में clean unused imports हैं के नहीं, अगर हैं आप उनको खतम कर दे, यहां सभी अभी के लिए खत करके जाएंगे, that's it, यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास environment variables आगे हैं, अब हम next continue करेंगे और एक helper function लिखेंगे, जिसके तुरू हम user को अपने browser profile में, जो basically यह cypress में running है, इसमें login करवाएंगे, continue करते हैं, हम यहां पर एक helper function अभी के लिए मैं इस file में बना लूँगा, यहां अगर आप start ही better करना चाते हैं, तो आप simply उसको यहां पर यहां पर यह लैदा में बना ले, export const authenticate user, यहां पर यहां पर यह हो गया, और अब हमें यहां पर दो चीज़ें चाहिए, जो के है, user का जो data, user data, और user auth token, यह दो चीज़ें चाहिए, दोनों string है, यह भी string, और जब यह दोनों हमारे पास available हैं, यहां पर हम सिर्फ पर सिर्फ इतना काम करेंगे, कि user जो window.local storage, लेकिन क्योंकि हम cypress को यूज़ कर रहे हैं, तो इसकी वज़ाए हम cypress को ही यूज़ करेंगे, ताके हमारी app भी इसको डीटिट कर सके, तो इसके लिए हम करेंगे set auth data, और यह दोनों चीज़ों को required कर रहा है, और इसको basically, दोनों चीज़ें उस form में चाहिए हैं, जो actual इसकी form है, ताके यह उसको यूज़ कर सके, ओके, तो मैं यहां से फिर इसको यूज़ कर लूँगा directly, बजाए इसके यूज़ करने हैं, इसको async बनाएंगे, यहां पर storage लेके आएंगे, यहां पर keys लेके आएंगे, और यहां पर issue यह है, कि यह basically उसको करेगा, उस तरहाँ, नो problem, यह user data आ रहा है, हम इसको simply decrypt करके, तब store करवालेंगे, okay, mean, यहां पर अब हम थोड़ा सा काम करना परेगा, समसे पहले user data equal to decrypt data, उसमें user data pass करो, और यह generic type है, तो इसमें हम बता सकते हैं कि यह user return करेगा, यह हो गया, okay, duplicate, str कर लेते हैं, okay, यह यहां पर कर लेते हैं, यहां पर यह user data होगा या नल होगा, उसके बाद और इसको basically let's से पहले करते हैं, और, sorry, copy, sorry, यहां पर यह try catch, इसे try करो, और अगर if user data dot, email कर लो, नहीं तो id कर लो, यह id जारा बतर है, अगर है तो ठीक है, otherwise return null, और अगर यह है, तो अब simply set auth data in local storage और अब हमारे पास user data भी है, और user auth token भी है, यह क्या कह रहे है, ओ, sorry, यह हमने यहां पर एक parameter में काम करना, यह रहे, और यह भी a sync है, इसको भी यह wait करेंगे, यह यहां पर void return करेंगा और return true, that's it, इसको हम copy करेंगे, यहां पर आ जाएंगे, और यहां पर इस चीज़ को आप चाहें तो save कर सकते हैं, और यहां पर आप कह सकते हैं, user data str equal to this, और इसको close कर देंगे, और इसकी जगा पर इसकी जगा पर और यहां पर आप करेंगे, और यह काम हम before each में कर सकते हैं, जब visit किया, उसके बाद हम यह काम करें, और यहां पर authenticate user करें, यहां पर इसको async कर लें, यहां पर authenticate user में हम user data string पास करें, और user auth data पास करें, और once again यहां पर यह genetic type में नहीं है, जिसके जो तीन overlords है, अच्छा, यह है key, any type की environment variable, और object like, और host, और यहां पर हुआ है, ओके, इसको ऐसे करें, सबसे पहले हम नहीं यहां पर इसको चेक कर रहा है, if, यह, और, यह दोनों exist करते हैं, अगर यह दोनों exist ही नहीं करते हैं, तो फिल कुछ भी करने का यहां पर फाइदा नहीं है, और यहां पर basically आप simple एक कर सकते हैं, let user is authenticated, obviously उसको चलें, जैसे भी आप, और यहां पर इसको इस तरह करते हैं, boolean और null, simple यहां पर आएं, यहां पर आप इसको false return करते हैं, simply, और यहां पर इसको care भी दें कि यह जो return करेगा, boolean करेगा, और obviously वह promise में होगा, यहां पर आदे हमाफिस, यह हो गया और इसमें आप simply कर लें, अगर यहां पर इसके बाद यह हो गया, और authenticate होने के बाद हमने इसको किये करना है, cy.visit, अब हमने basically उसका जो page है, वो change करना है, okay, यहां पर हो जाएगा app roots.my account, यह, और lastly यहां पर हम देख रहेंगे, if user is authenticated then हम यहां पर cy.log कर लें, user authenticated successfully otherwise or user authentication fail. यहां पर आते हैं और आप देखते हैं क्या आता है, okay, यह क्या क्या रहा, यहां पर क्या रहा, यहां पर क्या रहा, the following environment, sorry, the following error originating from your test code not from cypress, सबसे पहले इसको interface refresh कर लेके हैं देखने के लिए के, okay, अब इसको देखना परेगा, यह क्या रहा है, we dynamically generated a new test to display the stream, cannot read of undefined, okay, just one minute, यहां पर see why this, यह authenticate हुआ है, यह इसको call कर रहा है, इसमें हम ENVs को call कर रहे हैं और वो इस चीज़ को call कर रहा है, okay, और यह चीज़ I think मसला कर रहा है, क्योंकि वो इसमें कोई इतना issue वाली बात नहीं है, हम जो authentication वाला काम है वो यहां पर food लिख रहे थे हैं, यहां पर मैं सरफ सरफ इतना कर रहा है, यह helpers आ रहे हैं इसमों भी, सबसे पहले इसको decrypt वगारा करके देख रहे हैं, यह decrypt होता हैं, अगर तो decrypt करते वक्त भी यह error दे रहा है, तो उसको फिर दर हमें move on करना परेगा, उसका logic भी जड़ा थोरा सा देखना परेगा कैसे होगा, यहां पर इस चीज़ को मैं अभी के लिए comment कर रहा हूं, return true कर रहा हूं, देखते हैं क्या होता है, refresh, अब इसको मैं यहां से comment out कर रहा हूं, और इसको यह कर रहा हूं, और यह देखते हैं यह पास होता है कि अच्छा, यह कह रहा है कि Cypress detected here, you return a promise from a command while also working one or more CY commands in that promise, the command that returned the promise was this, a command you invoke inside the promise was, because Cypress commands are already promise-like, you don't need to wrap them or return your own promise, Cypress with a Zolian command with whatever the final Cypress command will be, okay, because this happens occurred in, okay, इसको करते हैं यह basically यहां पर नहीं है, फिर हम यह कर सकते हैं कि इस चीज़ को dot them में लगा दें, और result, और result, और इस चीज़ को इसमें करते हैं देखते हैं, अच्छा, अब यह क्या कह रहा है, अच्छा, अब यह क्या कह रहा है, यहां पर, अच्छा, ठीक है, यह इस चीज़ में इशु गह रहा है जब हम उसे करने की पोशिश कर रहे हैं, यहां पर अब बिसिकली जब प्रॉमिस रिटर्म कर रहे हैं, तो यह इस चीज़ को, यहां पर अगर मैं एसिंग कहता हूं, तो इसको भी यह कहता है, अच्छा, साइपर्स, विफॉर इच, एसिंग, अच्छा, यह बिसिकली साइपर्स की जो रैप की कमांड है, यह बहुत जबर दस्त है, क्यार मैंने सर्फ रैप लेकिया, साइपर्स रैप जो कमांड है, यह बिसिकली यह बिसिकली रेट करती है, उस चीजों की यील्ड का, इस अब्जाइक्ट वर्टस राइवर, और यह चीज मेरे जैन से निकल दी थी, हम यहां पर वाफिस आएंगे इसको इसमें वाफिस कंवर्ट करेंगे जो भी हम कर रहे थे इधर वाफिस आजाएंगे इसको ऐसे ही रहने देंगे इसको भी करेंगे ओके यह ठीक है यहां पर इस चीज को हम कर देंगे c y dot wrap और अब ये क्या कह रहा है just one minute c y dot wrap ये basically promise boolean और ये अब unknown है ये यहां पर कह रहा है कि मुझे promise boolean assignment है option जो है वो है और यहां पर वाफ़ज आते है और इस तरहा से इसको मैं सरफ और सरफ log करवा रहा हूँ अभी के लिए यहां पर c y dot log result और ये कह रहा है कि और कि ये unknown है ये जनेरिक टाइप है और कि ये डिपेंड करता है कि मैं इसको क्या यहां पर रहा हूँ इसको अभी के लिए यहां से खतम करते है और देखते हैं कि ये result क्या देता है refresh और कि ता following ये अब आलर वही जो लास्ट अडर था उसका है हमें इसकी फंक्शनलिटी को यहां पर मूफ करना पड़ेगा ये जो इन्वार्मेंट वेडियेबल्स यूजो हो रहे हैं और चीज़ों को और इन्वार्मेंट वेडियेबल्स अब के लिए मैं इन फंक्शन्स को जो फंक्शन्स हमें चाहिए उनको वहां पर मूफ कर रहा हूं और फंक्शन्स मूफ करने की बजाए मैं सिंप्ली जो उनका सफ लॉजिक है वही मूफ कर रहा हूं क्योंकि पूरे फंक्शन्स मूफ करते वक्त तो उसमें काफी ज्यादा टाइम लगेगा यहां से इसको कॉपी करते हैं और यह इसको यहां पर इंपॉर्ट कर लेते हैं यह वैल्यू जो है इसकी जगा यह चीज आएगी और यह क्लिप्टो सीकर्ट जो है इसको हम इसमें अड़ कर लगे बाद में इसको देखेंगे इसका क्या तरीका कार हो सकता है और गेटर और यहां पर हम आएंगे इसको यूज करेंगे यह और ओविसली यह होना चाहिए डबल कॉट्स क्लॉस यह हो जाएगा यहां से यहां पर आप साइप्रस भी नहीं ओके साइप्रस यहां पर वैलेबल यहां पर मुझे वह चाहिए क्रिप्टो सिक्लेट इसको करो इस और यहां पर नहीं यह इस चीज़ पर इसको यहां पर करना है एक असाइन और इसको यहां पर करना है इस चीज़ को यहां पर करने की जूरत नहीं है यह जो है इसकी जगा पर डिरेक्ट हम इदर से उठा लेंगे और यहां पर क्या जगा यूजर डैटा टू स्ट्रिंग यह भी वहीं से आ रहा है और ये जो ए है, आ यू zajडा और ये यूजर डेटा आगया तो यूजर डेटा में आगर ऐडी है तो इसके बार इसके बार स्टोरेज का काम करना भी हमें डिरेक्ट्री करना पड़ेगा पंपर इदर आ जाओ और इदर preference को save करो और preference यहां पर await dot set और यहां पर options में keep जो key है वो है local storage keys dot user data और उसकी value जो है वो है encrypted value जो के हमें यहां पर इसको पर decrypt करने की जूरत ही नहीं है हम direct यह जो encrypted value है उसकी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हमने mean इसकी जूरत नहीं है user data की जूरत नहीं है हमसलब और सलब यह देखेंगे user data string cost user data str equal to this and user data auth token equal to user auth token अगर यह दोनों exist करते हैं तो हम assume करेंगे के okay account और इसको हम यहां पर sign कर देंगे इसको copy paste करेंगे यह क्या कहता है okay any हो सकता है इसको हम कह देंगे just one minute यहां पर इसको string में convert करेंगे परय реально ji पर haya बीवारा देंगे और dot trim ॅअए फिर आप आप소 ट्रिंट अभार मू अपर देंगे थीन Paul यहां पर देए तीन फर्यूंग अभी क्या कह रहा है ओके यहां पर वैल्यू आएगी ना पही है और इसी तरहां यहां पर यूजर और उसकी वैल्यू जो है वैल्यू यह यह दोनों चीजें असाइन हो जाएंगी और पिर हम रिटांग करतेंगे और अगर इसके दुरान कोई भी एरर आता है तो फिर हम रिटांग कर देंगे फॉल्स सेव इसको क्लोस किया इसको क्लोस किया और एक मिनट उसमें वाफिज आते हैं जो हेल्पर्स हैं साइप्रस के इसमें मैंने सब यह देखना है कि जो अन्यूस चीजें उनको फत्म करना है यहां फिर यहां पर यहां पर इसमें इसकी जुरुत नहीं है यह करने दें और इसमें इस चीज़ की जुरुत नहीं है और लास्ट ली इसको करो यहां पर आएं और देखे हैं जिजिसेट करेगा और अचारेगा और ठैसे यहां पर आप्टिक्ट करेगा यहां पर आप यह नहीं है एक प्र हमने वर फिरस्डीज करेंmos कौनेंके थेषらई वसलन्हां तर प्र यहां पर हमने यह देखना है कि एप्लिकेशन में डेटा सेट हो गए नहीं यह सेट हो चुका है मतलब हमारा जो काम है वो ठीक है next continue करते हूं यहां से continue करते हूं हमारा जो auth data है वो सेट हो चुका है और उसके लावा बेसिकली अगर हम यह देखना चाहें क्योंकि auth data क्या है क्या नहीं है तो हम यहां पर अपनी app में आ सकते हैं और इसके लोड पर और यहां पर यहां पर हम यह कह सकते हैं अब के इसके लिए अभी यूज की हमारे पास हुक नहीं है वो experimental है उसके लिए फिर हम यहीं करना पड़ेगा यूज एफेक्ट में गाना पड़ेगा this that or void passing यह await const of data यह और यहां पर console.log करना परेगा यह और यहां पर log message इस चीज़ को और यहां पर यह इसी के साथ अगर यहां पर आते हैं और इसको refresh करते हैं तो hopefully हमें कमस्कंद जो auth data होगा वो यहां पर दिखा देगा यहां पर अंपो यहां देख सकते हैं कि जो auth data ने पर फिर यहां पर हैं मेन के हमारा जो और टाटा हम स्टोर करवारे हैं वो बिल्कुल कॉलेक्ट है हमने अब सिर्फ और सिर्फ यहां पर एक काम करना है जो कि है इसको क्लोज करते हैं और यह रैप में बेसिकली मुझे इसका जो रिजल्ट है वो यहां पर चाहिए गिली मुझे में इसका जो चाहिए जो कही है जो कि मैं नहीं पर लेट से के चील करते हैं और यह प्रूव आगा है पीश्ट के और यहां पर करके देखते हैं अन्न रहा है अब अदोड रमारे को यह क्या है क्योंकि आप bulion के साथ sign नी कर सकते लेकिन हमें पता है कि यहां पे as bulion यह बुलियन होगा ओके नहीं पर एस बुलियन कर जाए हैं और अब सेख करते हैं अब यह आथ टेटा हुआ और इसके बाद यहां पर यह लोगिंग सक्सेस्फ़ली कम्प्लियेट होगा और यहां पर यह जो माई अकाउट है और उसके पेज़ पे लैंड भी सुकसेसफुली होना चाहिए यह बिसिकली जो यूजर की एपिएज हैं उनको हिट कर रहा है यूजर डाटा एक्टी सी लाने के लिए यह साथ ही सुकसेसफुली पास होने चाहिए और यहां पे हम माई अकाउंट के पेश पर लेंड होने चाहिए यह मॉविंग फॉरवर्ड हम एपिएस को भी मॉक कर देंगे क्योंकि यह बहुत ज़्यादा टाइम ले रही है यहां पे हम बेसिकली इनका डाटा यहां से जब यह सकसेस हो जाती है हैं तो इनका data से पकरेंगे और इनको मॉक कर देंगे दाट से थाके इनपन habe주 तैंपे लिए और माउच करनेंगे और सुंपर लन क कर देंगे कि यहां पे आदेख सकते हैं कि माईे काउंके पेश घौ सिकसेस्फुली सेफ यहां पर देखते हैं वंस अगेन यह बिसिकली सारी जो डेटा उसको फिर फैच करेगा एटी सी उगारा उसमें जरा टाइम लगेगा जो एपियर रिक्वेस्ट हैं हमें लेकिन होफुली जरा जल्दी पास हो जाएगी इस दफ़ा और यहां पर आप देख सकते हैं यूजर अथन्टिकेशन फील्ड सिर्फ मुझे यह यहां पर चाहिए था और यहां पर हम एक चीज़ सिर्फ लगा लेंगे कि अगर यह हुआ है थन्टिकेटिड हो गया तो ही यह करो अधर वाइस एल्स बैसिकली सी वाए डॉट सिंपल उसको रहना तो वो प्रिफेर वाल्स की केस में पर दी मैनेज कर लेगा इसको यह कर दो यहां पर यह करते हैं और इसी के साथ हमारा यह जो काम है वो कंप्लीट हो गया और आप यह वाले लॉक्स जो हैं वो भी यही पर मौफ कर सकते हैं एल्स दिस और इसको मौफ कर दो यहां पर यहां पर यह कह दो रैडी तो स्टार्ट अब नेक्स हमने काम करने आगे कंटीनू करने से पहले वो यह है कि हमने इन एपिए इसको मौफ करना है सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो एपिए ह क्योंको आता भी होगा वो यह strict mode है क्योंकि यह जो react का strict mode है ना यह development में APS को double call करते था है अब आप देखेंगे कि यह जो APS हैं वो एक एक दफाई कॉल होंगी पहले आप देख रहे थे कि जो यह यहां पर आप देख सकते हैं कि अब जो APS है वो एक दफाई कॉल होगी ओके पहले ही एक ज्यादा दफाई कॉल हो रही थे यह जैसे ही complete होगा यहां पर हमारा काम खत्म हो जाएगा यहां पर वाफिज आते हैं और उसके इलावा यहां पर हम एक काम यह भी कर सकते हैं कि इसको विजट ना करें हम और यह भी हम यहां पर नहीं चाहिए क्योंकि वह काम भी हम वहां पर कर रहे हैं तंटीगेट करें और उसके अकॉर्डिंगली बस आगे continue करते हैं that's it यहां पर हमें और किसी भी चीज़ की जोट नहीं है save करते हैं और एक दफ़ा फिर देखते हैं कि क्या improvement हुई है को इसको मैं यहां पर close कर रहा हूं basically यहां पर लाके close और start again और अब देखते हैं कि क्या होता है यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी अगर मैं application टैब में आऊंगा तो कोई author detail नहीं है मैं जैसे यहां पर आऊंगा author detail सेट हो जाएगी और अब वो यहां पर basically read करने कुशिश कर रहा है और अब आप देख रहे हैं कि at least पहले से कम जो API calls हैं वो लेकिन अभी भी यहां पर यहां पर यह जो है ना API calls दो दफ़ा कॉल हूं है मैं चाहता हूं कि यह सिर्फ एक दफ़ा गैट यूजर की API calls करें और ज्यादा ना करें लेकिन अभी पहले से यह काफी बेतर हो चुका है अब हम next यह काम करेंगे कि इस API को mock करेंगे एक काम यहां पर confirm कर दोगा के अभी यह इसको इक दफ़ा फिर रण करते हैं अभी आप देख सकते हैं कि यह प्री फ्लाइट है यह एक्चॉल है उसके बार यह प्री फ्लाइट है यह अच्छल है मतलब सिर्फ यह दो रफ़ा कॉल हूं है अब मैं इसको यहां से में में आ status code होता है यहां इसको खतम करके देख सकते हैं यह pre-flight है 204 pre-flight होती है फिर actual है pre-flight और actual that's it और जैसे यह complete हो जाएगी उसके बाद फिर मैं यह strict mode को दोबारा add करूँगा और दोबारा test करेंगी अगर यही रहता है तो हम इसको ऐसे रहने हैं save close और यहां पर एक दफ़ा एक complete refresh कर लोगा यह सारा कुछ refresh कर लेगा एक दफ़ा दोबारा reload कर लेगा और अब हम देखेंगे कि क्या कितनी दफ़ा गर सिर्फ दो दफ़ाई कॉल होती है तो सिर्फ हम उसको वैसे ही रहने है ओके यह pre-flight यह actual उसके बाद देखते हैं आप यह और यह यह pre-flight थी यह actual है यह pre-flight और यह actual है दो दफ़ाई यह ओर दिया तो हम उसको वहीं पर लेने देंगे ताकि उसका issue ना हो यहां पर आप इस काम को improve करने का एक तरीका का और हो सकता लेकिन अभी के लिए मैं इसको ऐसी दाने दूँगा यह काम हो गया यहां पर pre-flight actual, pre-flight actual यह चीज हमारी complete हो गी है next अब हम यह देखेंगे कि हम API को intercept कैसे कर सकते हैं basically वह हमने पहली देखा हुआ लेकिन अब हमें सरफ intercept नहीं करना data का mock भी करना है कि हम अपनी इन का यहां से data copy कर लेते हैं यहां से यह जो data आ रहा है हम simple जैसे यह API request आएगी हम उसी वक्त actual request को खतम कर देंगे और इस data को return कर देंगे इसी तरह जैसे यह request आएगी हम actual request को खतम कर देंगे यह data return कर देंगे ताकि हमें जैसे मैंने कहा कि हम यह data हमें require होगा हम इस data को copy कर लेते हैं यहां पर एक और बना लेते हैं mock data उसमें index.tx export const update user status API response equal to this और इसी तरह इसको भी copy कर लेंगे export const यहां पर आप एक ही कर सकते हैं जरा अपनी सानी के लिए export const APIs mock data और इसमें hopefully आपने guess कर लिया होगा यह हो जाएगा ऐसे और इस पर आपने यहां पर हो जाएगा get user data यह यह और इसकी जरूरत नहीं है इसको close करते हैं और यहां पर आप continue करेंगे ब्राजर में आते हैं इन चीज़ों को close कर देते हैं यह हमें जरूरत है इसको भी close करते हैं इसको भी और यहां पर साइप्रस mock API response यह network results में देख लेते हैं यहां पर देख लेते हैं इसको फिर्ट है आपके हमने इंटरसेप्ट करना है इस यूजर आ गया और और ऑके यहां पर आ जाते हैं और इसमें यहां पर लिखा होगा करेंपर यह रहास टावी माट प्रस्पानस और ऑके ऑके इसको भी देखते हैं, यह क्या चीज है, और mainly हमारा वैसे यह है, यह जो intercept response है, इसे पहले करके देखते हैं कि यह हमारा यहां पर काम करता है कि नहीं, हमें चाहिए c y dot intercept, intercept हम ने क्या करना है, get complete API, sorry, get API, no, complete API URL, यह चाहिए हमें, और यहां पर हमें चाहिए API URLs dot get user data, और इसमें हमें, एक उसके लवा यहां पर मुझे यह देखना है, get user data, क्योंकि मैं माई यह गांट में था, इस वज़ा से कुछ और पैस नहीं हूँ, यहां पर अब static क्योंकि data तो API mock data, I think, उसमें get user data, यह हो गया, इसी तरह इन दोनों को दूसरे को भी कर देते हैं, ताकि वेटर अगर यह काम करता है, update user status, update user status, that's it, save करते हैं, देखते हैं, यह हुआ है, और यहां पर आप देख सकते हैं, कि उसी वक्त यह काम, save हो गया है, लेकिन once again, इसमें मसला क्या होगा, कि वह मैं आपको बता रहत जब हम यहां पर test कर दे होंगे, अगर मैं यहां पर नेम को update करता हूँ, let's say मैंने इस नेम को कर दी है, even एसर, और अब मैं update करता हूँ, basically update की call पूरी complete हो जाएगी, और जैसे ही get की call होगी, यहां पर अभी तो यह complete होगया, और यह complete और पर successfully complete होगया, यहां पर, अगर मैं end पर आ जाता हूँ, तो अभी यह फिलहाद बस spending है, इसको फोड़ा से time दें, जैसे ही complete होगा, पर मैं आपको बताता हूँ, यहां पर यह pre-flight request है, और यह actual request है, और इसमें यह कह रहा है के, error आ गया है इसको, okay, no problem, refresh करते हैं, और यह, जिसमें करते है, one lesson, update, और वो close region की वज़ा से fail हो रहा है, यह शायद हमारा back end stroke हो गया, इसको दोबारा close करते हैं, दोबारा start कर लेते हैं, यह, बस service ऐसे ही काम करती है, तो इसका, यहां पर आप देख सकते हैं, अब यह फिर delay ले रही है, काफी ज्यादा स्टार्टों ने में इसको one करते हैं, य इसको दोबारा start करते हैं, चलें, अब यह start हो गई है, फिर एक दफार इसको refresh करते हैं, यह load हो गया, और इसको यह कर देते हैं, अपडेट करते हैं, और hopefully अपकी बार यह pass हो जाएगी, और यहां पर आप देख सकते हैं कि अब, यहां पर अभी यह यह दिखा रहा है, अगर मैं refresh करूंगा, तो आप देखेंगे कि यहां पर SM आ जाएगा, क्यूंकि यह data हमने mock किया हो, इस वजा से यह थोड़ा सा issue है, कि हम यहां पर इस चीज़, और जैसे उन्होंने इसमें कहा भी था, कि interceptor करते वक्त जो stepping के जो disadvantages हैं, कि no guarantee match actual server data, क्यूंकि हमने update कर दिया, तो अब यह कोई guarantee नहीं है, कि actual server data हम use कर रहे हैं, that's it, यहां पर हम एक काम कर लेते हैं, उसको हम करते हैं, let's say कि इसमें use करते हैं, environment variable ना, अबीकली इसको false कर दिता हूँ, और enable कहते हैं, enable, okay, इसको मैं add कर दूँगा, utils में, envs में, इसमें, यह खतम हो गया, इसमें यह, और यहां पर if cypress.env, और यहां पर cyenv.this, अगर यह है, तो इसको यूज कर लो, otherwise, actual data को fetch कर लो, ताकि चले हमारे पास दोनों control हो, यहां पर आभी यह actual data fetch करेगा, जो कि backend request से आ रहा होगा, यहां पर थोड़ा time लगेगा, क्योंकि यह back end में API call करेगा, और वहां से data को fetch करेगा, और फिर प्रोपली यहां पर display करेगा, नीची आ जाते हैं, actual requests पर, यह new requests हैं, इनको थोड़ा time लगेगा, जैसे यह complete होंगे, फिर हम cut data, यहां पर आप देख सकते हैं, कि यह updated data है, और अब इसका फाइदा यह है, कि अगर हमने, इसी तरह मैं बाकी जगा पर भी इसको use करूंगा, और अगर हमने basically mock data, step data को use करना होगा, तो हम सिर्फ इसको यहां पर आएंगे, यह new requests में इसको true कर देंगे, और save करेंगे, और यह basically, जो mock data उसको use करने लग पर देगा, इसको इसको खतम करें, यहां पर, जो कि at least relatively कापी fast होगा, next, अब मुझे, मैं यहां पर आता हूँ, और इसकी network tab में आता हूँ, मुझे इसका जो, यह है, new search articles, इसका result चाहिए, copy object, इसको close किया, और अभी के लिए, okay, इसको close किया, यहां पर इसमें आए, और इसमें, यह हो गया, यह इसकी API को यहां से copy कर लो, और इसके लिए मैं एक लाइदा पेज ही बनाओंगा, क्योंकि यह तो कापी ही ज्यादा है, इसके लावा, इसमें आजो, जैसे इसका data आता है, इसको भी मैं copy paste कर लोगा, और इसके साथ हमारा काम complete हो जाएगा, एक मुझे detail का भी data चाहिए, लेकिन उसके बिना भी मारा काम चल जाएगा, क्योंकि हम जो view detail पेज है उसको use कर दे होते हैं, यहीं से जो data हमारे पास होता है, उसके फिरूप, यहां से हम इसका data भी copy गल लेंगे, copy object, और यहां पर, इसको यहां से इसका नाम, format, और basically यह जो लंबे text हैं, इसको हम छोटा कर सकते हैं, क्योंकि इतना ज्यादा text वैसे ज़रूरत नहीं है, mock data है, तो literally इतने text की ज़रूरत नहीं है, यहां से कुछ भी एक point पकरें और वहां से यहां तक कट करते हैं, इसी तरह, यहां से, यहां तक, यहां से, यहां तक, अखिर, अभी मैं इस पर ज़र ज़र टाइम नहीं लिगाना चाहरा तो बाकी जो आवएसी दाने दे, close करें, इदर आजाँ, हमारे पास जो data है वो available हो चुक है, इसके बाद हमने अब यहां पर सिलफ और सिलफ जो आगे काम करना है, वो यह है कि यह जो चीज है, इसको देखना है, इसको हम एक helper function में call कर सकते हैं, just one minute, यहां पर आता हूँ, और इसमें कहता हूँ, export const mock यहां, intercept stab api response, this और इसमें basically एक मुझे परामेटर चाहिए, get user data, get user data boolean, if get user data, then यह वाला काम और यहां पर सबसे पहले हम ने यह देखना है कि जो basically यह है, enable hackening, यहां पर हम यह कह सकते हैं, by pass global check, by pass, e and v check, boolean, और यह यहां पर, इन दोनों में से एक चीज़ हो जाए, तो हम इस चीज़ को यहां पर यह कर सकते हैं, same, इस इस तरह हम ने पर जाए and हम इसको करेंगे, यहां पर और अपने गास कर लिया होगा, यह यहां पर इस तरह हो रहा होगा, यह यहां पर आएगा, यह यहां पर आएगा, गुलियन आएगा, और इसको कॉपी करेंगे, यहां पर आ जाएंगे, और यहां पर हम सिंप्ली इसको करेंगे, और यहां पर जिस जिस डाटा को हमने बैसिकली मॉक करना उसको सिरफ और सिरफ यह कह देंगे और अभी के लिए इसको अगर यहां पर देखें तो यहां पर आएं और यहां पर आएं रिलान करें तो आप देख सकते हैं कि यह मॉक जल्दी से कंप्लीट हो जाता है जैसे हम यहां पर आते हैं बिसिकली यह सिर्फ पेज को लोड कर रहा है जैसे ही पेज लोड होता है कर सकते हैं कि इसमें अब यह जो गैट और दोनों request हैं उनका wait करने लगकर है और इसमें एक last काम हम कर सकते हैं वह यह है कि bypass this true save और जैसे ही हम यह करेंगे तो पिर यह दोनों को bypass कर देगा तो हमने इसको और जग्सानलिटी को better कर दिहाए इसjam को अभी हम यह यहां से अब हम continue करेंगे और यह my account page के जो tests हैं उनको लिखेंगे अभी के लिए इतना लिखेंगे के ओके जो user data है वो यहां पर available होना चाहिए मेन के यह button enable होना चाहिए यहां पर हम कुछ type करें तो यह enable हो जाना चाहिए अगर वाफिस में आ जाते हैं तो फिर यह disable होना चाहिए और अगर सारा कुछ खतम कर देते हैं तो फिर यह message है यह show होना चाहिए यह और उसके इलावा एक जो test हमने लिखना है वो यह लिखना है और सिर्फ को किया जाता है ताकि जो data fetching में वह faster लेकिन आफ एक्चुल जो data updation है बेकेंड में वह मर्लब एफेक्ट माँ यहां पर इसको खतम कर दोंगा और इन दोनों को इसको और इसी के साथ हम इसमें आएंगे यहां पर इसे उपर ले जाओंगा इसे उपर ले जाओं और यहां पर मुझे दो और चाहिए हैं जो कि obviously मैं यहां से ले रहा होँगा इस चीजिज को और इस चीज़ को कोपी करूंगा यह इन दोनों को कोपी करूंगा यहां पर और यहां पर इसको केस्ट कर दोऊगा और इसको मैं यहां पर call करना भूल गया और यहां पर इसको मैं paste कर दूंगा यहां पर that's it इसी के साथ यह हमारा complete हो गया intercept की API की call इसे close कर देंगे इसे close कर देंगे और इसी के साथ हमारा जो flow है वो complete हो गया next अब हम next वीडियो में continue करेंगे और जो test cases मैंने अभी आपको explain किये हैं उनको complete करेंगे यह थी आज की वीडियो hopefully आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी आज की वीडियो में हमने कुछ new concepts सीके जिसमें हमने यह देखा कि environment variables क्या होते हैं उसके बाद हमने यह देखा कि यूजर को code के थ्रू हम authenticate कैसे कर सकते हैं और उसके लावा हमने यह देखा कि हम किसी भी API को intercept कैसे कर सकते हैं उसके response data को mock कैसे कर सकते हैं जिससे के उसका response time में वो बहुत ही काम हो जाता है और हमारी जो basically testing है वो काफी ज्यादा fast हो जाती है यहां से हम next video में continue करेंगे और जो my account page है उसके test cases को finalize करेंगे once again इस course को अपने friends के साथ family members के साथ और social media पर ज़रूर share करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस course से फाइदा हासिल कर सकें और automation testing सीख कर अपने career में grow कर सकें course के related, video के related, channel के related कोई भी question हो तो प्लीज उसे comment section में mention करें मैं उसका जवाब दूँगा video को like, share and comment करें channel को subscribe करें और bell icon को press करना बिलकुल न भूलें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तक के लिए Allah आफिस don't forget to like this video and also subscribe to my channel स्लमाव अलेकुम मैं हूँ एसन महमूद and welcome to zions लास्ट वीडियो में हमने साइप्रस में environment variables का concept study किया था उसके लावा हमने user को code के तुरू authenticate करवाया था और उस logic को काफी improve किया था लास्ट ली हमने यह देखा था कि हम साइप्रस में जो aps है उनको intercept कैसे कर सकते हैं उनके response को कैसे control कर सकते हैं ताके जो हमारा testing time में वो कम से कम हो जाए और speed हमारे test की ज्यादा से ज्यादा हो जाए इस वीडियो में हम वहीं से continue करेंगे और जो हमारा my account page है उसके test cases को define करेंगे और उनको complete करेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ स्टार्ट करने के लिए मैं code में आ जाओंगा और browser open कर लूँगा और cypress मारा यहां पर running में है मैं इसे यहां पर स्टार्ट कर लूँगा और यहां से e2e में pages में my account में आ जाओंगा यहां पर basically हम यहां पर एक चीज कर सकते हैं कि जो authenticate वाला test है उसको कर लें कि user का जब तक data नहीं है वो unauthenticated state में होना चाहिए उसके बाद जब user का data हो वो authenticated state में हो और जब हम logout करें और उसके बाद फिर refresh करें तो वो वाफिस unauthenticated state में चले जाना चाहिए यह good test case है जिसको हम नेक्स वीडियो में cover करेंगे अभी move on करते हैं और हमारे पास यहां पर यह चीज है यह दोना aps हम intercept कर रहे हैं उसके बाद हमने next अब यह करना है कि इसके जो selectors हैं वो बनाने हैं मैं यहां पर simply जो app है उसको यहां पर open कर लूँँगा ताके जो इसके selectors तो गयरा है वो easy भी get cut सबको यहां से my account में आएंगे और यहां से हम simple इसके जो testing selectors हैं इसके जो starting value है वो हमने get करना है क्योंके जो mock data उसमें हम उसकी value है उसको रख रहे हैं SM पे equal तो हम यह assert कर सकते हैं क्योंके इसकी value है SM की equal होने चाहिए सबसे पहले यहां से start करते हैं c y dot get get c y element testing selector उसमें element testing selector dot pages my account dot form dot fields dot यहां पे आजेगा my user account data fields name dot input यह हो गया इसको as करतो my account page name field और इसमें value यहां contains यहां पर अब यूजर यहां पर वैसे mock data directly use कर सकते हैं API mock data dot get user data dot result dot data dot name name और इसको देखते हैं यह पास होता है कि नहीं क्योंकि बिसिकली यह text पे लगी हुई है और यह input है ok ok get नहीं dot value नहीं ठीक है बस एक नहीं Cyplus assert on input value of च यौ कुण ए अ Arkansas स्वश you अब दिस एंड एड ओके यह रही ठीक है शुट थैव वैल्यू दिस सेफ करते हैं यहां पर आते हैं और यह पास हो गया लैस्ट है अब हमने इसको करना है कि जो यह बटन है दी सेट का यह बदोना चाहिए यह यहां पर सबसे पहले तो यह मैं कहां पर लगाओं ओके सबसे पहले माई अकाउंट पेज एटूई टैस्प्स ताकि यह ओके अब अबडेट यूजर डैटा सुक्सेस फुली यह बटने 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 यह ब बी डिसेबल ये हो गया और सब्मेट बटन शुड़ बी अनेबल ये सब्मेट हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पर अब हम इसकी जो बैसिकली वैल्यू है उसको खतम करेंगे c y dot get this dot type यहां के clear ओके और उसके बाद यहां पर ये जो है ये अनेबल हो जाना चाहिए c y dot get this should be enabled और ये जो है disabled हो जाना चाहिए उसके बाद यहां पर हमें उसके error का message चेक करना है कि error message आना चाहिए c y dot get get c y testing selector element testing selector और यहां पर pages my account form fields और once again जो काम और क्योंकि यह काम अभी करना है बदेगा वो input पर था यह उस पर है error message इसको as कर दो और यह हो जाएगा my account page name field error message dot should should be visible और यहां पर हम एक काम कर सकते हैं इसको यहां से पहले उठाएं और यह और यहां पर dot should not exist एक section यह लगा सकते हैं उसके बाद यहां पर c y dot get और add this यह लगा और उसके बाद last हमने यह काम करना है कि इसमें data add करना है यहां पर c y dot get यहां पर add this type let's say कि क्योंकि हमें एक new name each time एक new name चाहिए तो हमें यहां पर वो time चाहिए कि मैं यहां पर create कर सकता हूं उपर तो use नहीं करता cost current time new date dot get time time को लिया और यहां पर this data को use किया plus this क्योंकि हम mock data use करें लेकि फिर भी यहां पर my confirmation के लिए from time को use करेंगा that's it और इसके बाद अब यह जो है should not exist और यह जो है should be enabled यह जो है should be enabled और lastly dot click click क्लिक करने के बाद हम नहीं यहां पर करना है c y dot intercept जो है get c y api complete api url और यहां पर api urls update user data इस पर intercept करना है और intercept करके हमने इसके इसको wait किया यहां पर const user data और यह जो है इसको store कर लो const user updated name equal to this यह यहां पर यहां पर हमने करना है के intercept result dot response dot response यह क्या कहरा है sorry body dot हम पहले intercept कैसे कर दे थे यहां पर हम intercept उपर लगा दे थे और उसके बाद नीचे उसको wait करते थे और रोकी करते थे तो ऐसे ही करते हैं इसको intercept को फल लगा देते हैं dot as update user data API request इसको यहां पर get करते हैं obviously get नहीं करना वेट करना है और यह dot then में आ जाएगा और then यहां पर wait यह dot this और यह और इसके साथ यह response आ जाएगा यहां पर body आ जाएगी और और इस body को हम as a I API response और उसमें I user यह करेंगे यहां पर हम check कर लेंगे if this यहां पर okay बस एक नट यह कर लेंगे rest body और इसकी जगा हम कर लेंगे dot result dot data ठीक है यहां पर कर लेंगे cost rest data यह और इसको हम कर लेंगे dot this अगर यह exist करता है तो आगे आजो और यहां पर हमने एक्सपेक्ट this dot name to equal updated name that's it save करते हैं यहां पर आते हैं अब देखने क्या होता है सबसे पहले obviously assertions लगेंगी यहां पर यह क्या हम से जर्शन नेयम और के यह कहा रहा है यह को get करने की कोईशच कर रहा है और यह तो exist ही नहीं कहता अब यह और के क्योंकि एक चीज़ exist नहीं करती तो इसको get करने का भी कोई फाइदा नहीं है get वही चीज़ हो ही जो exist करती हो तो यहां पर हम इसको यहां से remove कर देंगे बाकी काम करने देंगे यह और जब हम इसको clear करेंगे जो के हम पर कहा रहे हैं जो के हम कहां पर कर रहे हैं उसके बाद Cartag attendees यह काम अभोना चाहिए Okay यह वा clear क्लियर के बाद उसका बलर कॉल करने है .blur उसके बाद उसका बलर नेम आ गया यहां पर अब यह क्या कर रहा है not to exist in dawn यह किस चीज़ को assert कर रहा है यह assert कर रहा है ओके नहीं basically इसके बाद यह not existing यह be visible होगा be.visible continue यहां पर यह होगा यह होगा नेम होगा अपडेट किया और उसके बाद आएड़ आ गया यह invalid जो चाहिए session है यह काफी ज़्यादा तंग कर रही है यह basically both is यह जाता था let's see कहां पर आया है तू डाट तू वी डाट इक्वल नहीं के साथा यह session is available थी यह वहाँ पर वी टेक्स में available हैं यह पर नहीं है पर नहीं है कोई मसला दी cv.rap यह should इक्वल इसके that's it let's see और यह यह और यह यह और यह ठीक है लेकिन ठीक है चलें साइप्रस में जो भी आप उसको रैप करके उसको बेसिकली एक वैलियू बना लें जो इसमें साइप्रस की क्मांद्स चल सकती है लेकिन वह session तो गयरा काफी असान तरीका था और यहां पर आप देख सकते हैं यह हमारा सारा complete हो गया इसी के साथ जो हमारा test cases था और इसमें एक ही case में हमारा जो सारा data था वो complete हो गया और इसकी अब हमें जरूरत नहीं है यहां पर हम basically इस चीज़ को कर देंगे comment यहां पर comment आप कर दूंगा हम comment the following line to intercept fetch APIs and speed up the test flow data will be more data not the actual server data that's it अब यहां पर एक दफास यह confirm कर देते हैं क्योंकि यह अगर हम server के साथ fetch करें तो भी चलता है और अब आप देख सकते हैं कि जो नाम था वो यहां पी आया है और यह क्या कह रहा है और यहां पर इस वजह से यह खेल हो गया क्योंकि यह उस पे रहा एक चीज़ जो मैं यहां पर करूंगा इस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए यह है कि मैं यहां पर यहां पर बैसिकली एक सब्सक्राइब इसको इससे सेश्चन को फ़तम कर देते हैं क्योंकि यह सेश्चन तभी ट्रू होगी जब हम डेटा को मॉक कर रहे हैं तो उसके लिए हम उसको जड़ा और इंप्रूव कर सकते हैं लेकिन अभी जो क्रेंट हमारा टेस्ट केस है वो काफी बहतर है यहां पर यह टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है नेक्स्ट अब हम एक सिंपल सा टेस्ट लिखते हैं जिसका यूसकेस ही होगा कि अगर सबसे पहले हम एप को विजिट करेंगे सिंपल बस एप को उपन करेंगे हमें लॉग इन और रिजिस्टर का पेज नदर आना चाहिए उसके बाद हम यूजर को लॉग इन करवाएंगे यूजिंग कोड और पेज रिफ्रेश करेंगे फिर हमें लॉग आउट और बाकी बटन्स नदर आने चाहिए मेंली सरफ हम सिंपल लगें इन खाम को और लास्टली फिर हम लॉग आउट करेंगे और बिसिकली एक्शन और उसके बाद लॉग आउट करने के बाद पिर हमें लॉग उट करेंगे और बिसकली अपिये का वेट करेंगे उसे पीए पे एक तोर सब्सक्राइट लगा लेंगे के वह सिकसेस होनी चाहिए और उसके बाद हम रिफ्रेश करेंगे यह देखेंगे के वैसे यह एस पीए यह आटमेटिकली वहां पर जानी चाहिए लेकिन हम और वन्स अगेन हमारे पास लॉग इन और रिजिस्ट्रिट के बटन्स शोगने चाहिए यह हमारा टेस्सकेस बन चाहिए स्टार्ट करते हैं से मैं यहां पर एक और फाल बना लूँगा जनरल टेस्ट्स इंडेक्स.Cy.ts और इसमें मैं इससे कोपी कर लूँगा इसमें देख लेंगे कोई अन्यूस्ट इंपोर्ट है यह थी और सेव प्लेस यहां पर अब यह है जनरल यहां के हम क्या करना है लॉगिन लॉगिन इक्षिंस इसको भी खतम कर देंगे फिर ये सिर्फ रिजल्ट रहने देंगे एक रिजल्ट और इसको इन्फो कर देंगे नहीं ये है इन्फो इन्फो करना एक साइन होता था शायद एक मुना बेटर कमेंट्स में देख रहते हैं बेटर कमेंट्स ये हमारे पास अलर्ट हाइलाइट क्वेस्चन नहीं अगर अगर एक कर देंगे तो यह हो जाएगा लेकिन मुझे स्टैरिक ही ठीक है सिर्फ हाइलाइट करना सेफ और यह ठीक है इसको क्लोस कर दो यहाँ पर यह बालबाल रंतों नहीं हो रहा है इसमें वाफिज आजा है और इसको क्लोस कर दो यहाँ पर अब सबसे पहले मुझे इंटरिसप्ट को गएरा कुछ नहीं करना सिर्फ और सिर्फ जब हम एप को विजिट करें c y.visit app routes.route हमने सिर्फ और सिर्फ यह confirm करना है .get यहाँ पर get c y element selector element selector dot header dot this login dot as login button और इसकी मैंने कोई अब दी बेशन बनाई हुई है हम प्रोजेक्ट रिकॉर्ड में आएंगे इसमें header navigation header search करते है header यह है login btn और यहाँ पर should be enabled visible भी होना चाहिए और runnable भी होना चाहिए यहीं से continue करेंगे और दूसरे पर भी assert लगा देंगे register बटन रिजिस्टर उसके बाद जो है यहाँ पर सी वा है sorry const let current url path window.location.href इसको आप यहाँ पर hit cut के देख सकते हैं कि क्या receive होता है क्या नहीं होता यह पूरा हो रहा है तो हमें पूरा नहीं चाहिए हमें path name चाहिए जो के basically इसके बाद होता है that's it तो हम यहाँ पर path name कर लेंगे और यहाँ पर आप मैंने cy.rep current path name .should equal app routes .login एक उसके बाद अब मैंने यहाँ पर करना है और basically क्योंकि यह app है मैंने खुद बनाई है सारा कुछ इस वजा से मैं assertions दिमागे में करता जाता है आप यहाँ पर जब हम route पर होते है तो यह automatically app इसको redirect करती है और मेरे क्याल से हमारा authentication state थी वह private enabled थी शहए okay private app पहले enabled अब अगर enable करेंगे local host अब अब नक्तिकेशन state नहीं available होगी जब हम route पर करते हैं तो यह automatically login पर ले आता है उसकी वजा से मैंने assertion लगाई कि यह login पर होना चाहिए उसके बाद अब क्योंकि हम login पर आ गया तो एक तो हमारे पास यह login की heading होनी चाहिए assertion में लगाने लगाँए इसको हम selection लगाएंगे यहां पर login हो गया और get और यह है pages dot login page dot heading heading यह basically as login page heading should be visible उसके बाद यह यह अनेबल होना चाहिए इस पर इस सेकेंड इस सेक्ट लिकाऊंगा c y dot get इसको copy कर लो यहां पर आजाएगा यह as इसका नाम भी यही रखता हूँ dot should be enabled dot should मैं बस एक हो जिस clickable हो है नहीं यह हो गया अब और यह enable है उसके बाद इस पर click कर देना है हमने उसके बाद हमने once again यही काम करना है because we made it यह इसके बाद इस चीज़ काम करेंगे के यह रिजिस्टर होना चाहिए और यहां पर अब इसके बाद इसके बाद इसके बाद अब इसके बाद सहरे इसके बाद इसके बाद बढाद आश्ए यहां पर ही लॉग इन पेज्ट ये इसको लॉग इन पेज्ट यह ही कहा देंगे और यह शुड भी अनेबल्ड और इसके इलावा बहुत सारी इसर्शन्स है मैंने बिसिकली अभी बहुत बैसिक चिहए पे तक आपके पुसला हैं, विस हमाँ में लगा बाएंअ की है यहां के पास अप्टों प्रसों सर रहा हैं उप कलिक की कर देंगे अब इसको फिर असर्ट करेंगे इस चीज़ को और उसके बाद इसको और इसको यह एक्जेस्ट नहीं करना चाहिए यह बी वीजिबल होना चाहिए और इसको इतना ही बहुत है सेफ आ जाएंग जनरल टेस्ट इस पर क्लिक करते हैं यह हमें लोग इन सबसे पहले लोग इन पेज पर लेके जाएगा और आप यह क्या कह रहा है यह असर्ट कर रहा है यहां पर यह बटन पर देख रहा है यह यहां पर कंप्लीट हो गया यह यहां पर फेल हो गया क्योंकि बिसिकली यह इस एलिमेंट को यह यहां पर कहां पर फेल होगा यह है कि यह यहां पर फेल होना चाहिए इसको इनेबल ना किया क्योंकि वह बटन है तो उसको विजिबल ही रहने जाए यह बटन ही है तो इसको बी विजिबल आइस्ट के बाद यह क्या क्या है खुने है कि यहां पे एक तो मैं इसको भी खतम करता हूं मैं जो अंसोल लोग लगा हूँ है यहां पे पहले कंसोल लोग्स खतम कर लेते हैं और लोग्स यह क्या है कि मैं इसको खतम करता हूं इसकी जड़र्ट नहीं है वाफिस यहां पे ओके इसकी जड़र्ट नहीं है अद्रस इसको भी खतम करता हूं अच्छा अब इक लिए यह क्या कर रहा है यह बिस्किली यहां पे यह जो चीज इसके पास आई है यह क्रेंट पाथ विंडॉ लोपेशन इसको अगर मैं लोग कर वाके देखता हूं कि यह क्या है इसको विंडॉ को और लोकेशन को विंडॉ डॉकेशन सुरी लोकेशन मैं देखना चाहता हूं कि यह मुझे क्या देखा रहा है जो पात है लोकेशन जो है वो इस तरहां यह मुझे दे रहा है विसली यह चीज़ वह है वो इस ने हम यह वगारा ओडिजन जो पाथ ने मैं वो मैस्ट अप है वो एक्चुल पात नहीं नहीं है वो बिसिकली इस साइपरस का ओविएसली को कि यह आई फ्रेम से वगेरा में जा रहा है तो उस चीज़ का यह है ठीक है यह सर्चन स्टैने ते ओविएसली इसका एक तरीका का यह हो सकता है मैं करके दिखाता हूँ जस्ट इन केस के अगर कोई इंट्रस्टेट है कि यह हम में अगर पाथ नहीं में इसमें चाहिए हो तो इसको कैसे कर सकते हैं इसका एक मैं सिम्पल सा स्लूइशन बता रहता हूँ लेकिन वंस अगे मैं वह रिकमेंट नहीं करूँगा क्योंकि इतनी सुरुकत नहीं है लेकिन अगर किसी प्र आप्सलूट्री नहीं हो तो यह एक वरकरांड इसका हो सकता है उसके लावा हो सकता है यह कोई स्पेशल क्वालिफाइड वे भी हो लेकिन अभी में रिजयन में वह नहीं है आपको अगर इसकी बहुत स्पेसिफिक नीट होगी तो आप इसकी दोक्मेंटेशन में जा सकते हैं और यह जो वरकरांड मैं दिखाने लगा हूँ वंस अगें मैंने प्रले ट्राइ नहीं किया वह वरक एफैक्त इंटर्डीus करवाइं और यहां पर हम लोकेशन पर यह चीज लगाएं, जोके हमारा आ हरे होगी आ रहे होगी, तोपले आपने क् ड्यांस्ट आ प्राइए उस्ट इरभपन लेका होगी तो वरकर लचेशन इसे और यहां पर मैं इसको पार्ट में पर सर्प प्रक्तर हूं। आप इसको और ज्यादा स्पेसिफिक कर सकते हैं। और अब इसको बिसिकली कहीं पर शो करवाना है। इसकी वैसे यहां पर इतनी जिवर्व भी नहीं है। बस एक मिनट मुझे देजाएगा। यहां पर हम इसको कह सकते हैं कोई एक element बस इंटर्ड्यूस करवा रहें जैसे के let's say मैं input इंटर्ड्यूस करवा रहता हूं या फिर एक P इंटर्ड्यूस करवा रहता हूं जिसको style देते हैं will, position, absolute, top, negative 100% and right, सिरफ इसको screen से main के away गारो connected 100% user select none and visibility is done और इसमें basically इसको मैं कर दोंगा और इसमें basically हम इसको output करते हैं यहां पे हम json.stringify कर सकते हैं location को main इसको जुरूरत मेगी है इसको फतम कर देंगे that's it और इसको testing selector अभी के लिए add करेंगे और वो मैं एंदे पे करूँगा get testing attribute और अभी के लिए मैं इसको दे रहा हूं app location info यहां पे आते हैं let's see अब मैं document वैसे यह करने की जूद नहीं है यहां पे आते हैं test में और इसको मैं skip कर रहा हूं क्योंके मैं इसको test पिरना चाहता हूं it dot only testing this c y dot get get c y element selector यह और इसकी मुझे value चाहिए basically इसका जब text है उसको मैं कर सकांट then element यह और content equal to element dot get content नहीं el dot content el dot contents let's see let's see यहां पे console log लगा लगा लते हैं और EL पे भी console log लगा लते हैं और अब देखते हैं क्या होता है यह मेरे क्याल से कोई हमने चीज विजिट नहीं की इस विज़ा से c y dot visit और app routes dot register यह नहीं पहले register कुछ विजिट करें और यह आगया jquery यहां पर यह 0 और और at least इन्होंने उसको get कर लिया लेकिन मुझे यह text यहां पर चाहिए और यह dot data यहां पर आता हूं क्या मैं इसका text कह सकता हूं direct यहां पर नीचे आते हैं और यह ले यह content में इसका direct text आ गया और इसको basically आप कर सकते हैं json.parse save refresh और यह ले और इस पर आप पर सर्चन लगा सकते हैं यह एक complete सा work और इस पर आप पर सर्चन लगा सकते हैं और अगर इसका कोई official way होगा जो के अभी मेरे जहन में नहीं तो फिर एक बुरा impression भी होगा इस वज़ा से इसको अभी के लिए commit कर लेते हैं और बाद में इसको remove कर देंगे कि यह सिर्व और सिर्व आपको सिखाना के लिए था यह हमने पुछ कर दिया और उसके बाद मैं इसको code को remove कर दूँँगा क्योंकि जैसे मैंने बताया कि यह सिर्व और सिर्व आप लोगों को बताने के लिए था आप में से किसी को जिध्यायर हो और इस तरह कोई चीज जो तो फारदा को दो सके यह लोगे खृवार आपको मैं एक दाफार्द मारी के साहते हो अज़ें कर दो लिए इसको एक हमारेक जाएत है gonna show ज़े दो मने और नहीं हुआ lash bei इस चीज को खत्म कर देंगे इस चीज को खत्म कर देंगे और इस चीज को खत्म कर देंगे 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 और इस चीज को खत्म कर देंगे और इस चीज को खत्म कर देंगे और इस चीज को खत्म कर द एप में यह एप एंट्री पॉइंट में चाहा पर भी यह रियक्ट डैप टूल्स जो हो गया है यह मुझे नहीं चाहिए जस्ट वन मिनुट मैं यह इन्वार्मेंट वेडियेबल्स में डिर्क करोंगा यह इस इस टेस्टिंग इंपूर्ट डॉट मैटा डॉट विटैक्स नहीं यह बिसीकली इस क्यब्स पर हम उसमें कर रही हं साइपरस में आप यह रियुब्ल इंट्रूजूस कर भाच सकते हैं कि कि मैं टेस्टिंग कर लाँ और इसकी बेस्पर को खतम कर सकते हैं ओके मैं अभी के लिए इसको रहने को बादार से यह इतना जबरूरी नहीं है सर्फर से लेंडम से सिजेशन थी जो मैं यहां पर इसको कर सकते हैं इसको क्लोज कर देंगे और इसी के साथ हमारे यहां पर यह जो जनरल टेस्ट था वह भी पास हो गया नेक्स्ट अब हम मुवण करेंगे और सर्च न्यूज आर्टिकल्स और न्यूज फीड इन दो पेजिस के जो है वो लिखेंगे टेस्ट के सिस्ट यह थी आच की वीडियो ओफुली आपका आच की वीडियो बहुत पसंदाई होगी वीडियो के रिलेक्टिट कोई क्वेस्ट आपको प्लीज उसे कमेंट सेक्शन में में मैं अच्छा जवाब दोंगा वीडियो को लाइक शेर एंड कमेंट करें चैनल को सब्स्क्राइब क स्लमालेकुम मैं हूँ एसल महमूत एंड वेलकम टु जायांस लास्ट वीडियो में हमने अपनी न्यूस्पेपर एप की एंटो एंट टेस्टिंग को और मॉस्ट कम्प्रीट कर लिया था उसमें कुछ टेस्किस रुमैनिंग है लेकिन वह आप फुद वहां पर इस वीडियो में हम एक न्यू टेस्टिंग टाइप से स्टार्ट करेंगे जो के है कम्पोनेंट टेस्टिंग एंट्रियूस रही है यह नया फीचर है जिसके तुरू आप एक इंडिविज्वल कम्पोनेंट को टेस्ट कर सकते हैं डिरेक्ली डॉम में मॉंट करके और करते हैं वीडियो की तरह स्टार्ट करने के लिए मैं यहां पर ब्राउजर में आ जाओंगा और साथ ही कोट को अपन कर लूँगा और यहां पर मैं साथ ही इसे भी स्टार्ट कर लूँगा साइप्रस को और कम्पोनेंट टेस्टिंग क्या है किस तरह काम करती है ओवियसली बैसिकली इस में पूर्स में तो मैं आपको बताई रहा हूंगा लिखिन अगर आपने और जादा सीखनी है तो आप यहां पर साइप्रस की ओफिशल वेड़साइट में जाकर उसको स्टड किरें यहां पैस्त्राइब करने क्या साइप्रस करिया झार्स कन्तिकश लिया निज्ट और उसके बाद नेक्स्ट यहां पर इसने हमारे लिए विज दो इंठ चन्पोनेंट्टेस्टिंग की Tois और यहां पर सत्य ने ट испनें ऑर यह फॉर्ट करते हैं स्टर्ट फॉर्ड य इसको देखते हैं यहाई है, header, ओके, यह हमारे पास यहाँ पर component mount हो गया है, यहाँ पर create हो गया, अब यहाँ पर हमारे पास cypress में mount की command है, जिसमें हमने component देना है, header, let's say के इस component हम test करते है और इसको यह self-closing component है that's it और यहां पर इसको करते है header component testing test that header component shows logo and logo login and and register button save करते हैं यहां पर आते हैं और यह basically यहां पर error आ गया कि इस component को उपन करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें हम यहां पर यह यहां पर यह स्टेट यूज कर रहे हैं इसी तरह navigation में किस तरह की चीज़ें यूज कर रहे हैं जो कि जो हमने स्टार्टिंग में यह provider setup गिये थे उन पर depend करते हैं इसका अब solution क्या है और कैसे करेंगे यह अब हम next से करेंगे बेसिकल इसका solution बहुत ही simple सा है हम यहां पर HOC में आएंगे और एक HOC क्रेट करेंगे testing wrapper hoc index.tsx और यहां पर const testing wrapper कुछ भी नाम दे सकते हैं hoc react.functional component और muterface try this props यहां पर props में अभी सरफ हमें children चाहिए react.react not और यहां पर हम कहेंगे try testing props यहां पर children receive करेंगे और यहां पर अब हमें जो जो चीजें चाहिए मैं यहां से पूरा कोपी कर लोंगा क्योंकि यह almost सारे चाहिए जो चीजें नहीं चाहिए और को remove कर देंगे testing container को anything क्योंकि को इसकी जगा पर यूज किया हुगा है यह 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 चीज़ इसकी जगा हम memory router यूज कर देंगे तो ज़रा साम रहेगा हमारे लिए यह हमें नहीं चाहिए यहां पर memory router आगे है इसमें यहां पर हम child sorry जो चिल्गा ने उसको पास कर देंगा तो अधियर क्यूरी क्लाइट चाहिए हमें इसको यहां से कोपी कर देंगे और लास्ट यहां पर क्यूरी क्लाइट चाहिए वह हम यहां से कॉपी करेंगे और यहां पर पेस्ट कर देंगे यहां से इसे इंपोर्ट भी कर लेंगे और इसके लावा और अबकर कोई हमें जो है एचोसी चाहिए होगा पर वाइडर वह भी एकड़ सेख़़ए तो को यहां पर क्लोजी करने से पहले, फिल हमें जोवार यह फिलाने से लेगा यह अंपिलीमैंट करना पर एगा क्या हम इन दोowan को यहां पर लावन को यहां पर लानी किया का इनपर लहाओ मैंने खुन से एक्सपोर्टि गया export भी नहीं गिया export default this यहां पर आजाएं import और यह लें यह आपके सामने लोड होगे अब जो भी आपको component टेस्ट करना और अगर आपको कोई भी यहां से देख लते हैं या date picker input यह करना था select obviously इसको वो चाहिए सारी inputs चाहिए तो जो जो इसको inputs चाहिए वो आपको इसे provide करनी परेंगी आपके सर्फ यह चाहिए थी और जब आप वो inputs ओके इसको और जो set field हो गया रहा है अब इसको यह अच्छी एक example है क्योंकि इसको जो क्योंकि इसको एक formic क्योंकि इसे formic का hoc पी चाहिए यह formic में रैप होगा तो पिर इसका काम सलेगा तो उसके लिए हम एक formic का वो बना लेते हैं hoc rapper इसमें बना लेते हैं formic hoc testing index.tsx const this react.functionalComponent interface i this props children react.react node यहां पर चिल्डरन आ गया यहां पर चिल्डरन आ गया यहां पर return और यहां पर अब हमने करना है formic उसमें form यहां रखरना जाएं तो कर लें और इसमें basically children this इसको तरफ इसे को तरफ अनिस्ज्ड वैल्यूउ एटीसी इसराइं कर टें तक 추가 ऑब एक्सपर्ट टेफॉल्ड यह کो पी करें यहां पर आजें इस्में और इसको यहां पर रैभ करकें इसके साथ इसी के साथ hopefully यहां पर आपका असाइन हो गया है once again क्योंकि इसको date picker को वो चाहिए है इसके styles तो वो styles हम इस formic में assign कर देंगे ताकि अगर इसको हम use करें तो वो वहां पर use हो गया है यह styles है इनको यहां पर use कर लेंगे save और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह काम कर रहे है और क्योंकि हमने set state etc नहीं किया तो इस वज़ा से वो काम नहीं कर रहा लेकिन बाकि जो mounts वाला काम है वो काया रहा है और यहां पर refresh करके दिखा रहता हूं कि अब जो console वो ठीक है और यह भी यहां पर काम कर रहा है यह कंपोनेंट टेस्टिंग का स्टार्ट था अब हम next continue करेंगे और हैडल कंपोनेंट में जो उसकी assertion है उसके सिरफ एड करेंगे assertions को और वीडियो को continue करेंगे मैं यहां पर आऊंगा code में इससे close करूंगा इन सब को अब एक चीज जो मैं खरना चाहरा हूँ यहां पर वो यह है कि इसको यहीं पर रहने दें कोई इतना फ़रक नहीं करता है यहां पर वातिस आते हैं इस टेस्ट में और इसमें से इसकी जलूरत नहीं है यहां पर मुझे header की जलूरत बस और इससे remove कर दें save करें यहां पे header load हो गया है और अब से लोग पर से अब इसकी assertions यहां पर करना है cya.get यहां पर get cya element selector element selector.header.logo पर लगा लेते हैं .should और यहां पर be visible यहां पर I think should be a image भी होना चाहिए .image next move on करते हैं इसी को copy कर जाते हैं यहां पर हमें next चाहिए navlinks.login यह visible होना चाहिए उसके बाद register यह login होना चाहिए और यहां पर search not.exist save करते हैं और इसे के साथ यह session सारी पास हो जानी चाहिए इमिज के लोड़ होने का wait कर रहा था that's it इस वजा से और यहां पर हम कर लेते हैं c y.wait wait अगर करते हैं okay whatever वह automatically wait कर रहा उसके लिए तो हमें इसको वर ज्यादा complex करने के ज़रती है वह simple item का wait कर रहा है और that's it उसके load होने के बाद यह करता है तो इसी तरह आप जिस भी component का चाहिए test लिख सकते हैं obviously आप component को state pass कर सकते हैं सारी चीज़ों को control कर सकते हैं और इसका और ज्यादा due type यहां पर आपको मिल सकता है कोई चीज़ अगर आपको ना समय लगे तो वह आपको चैनल पर मुझसे बूच सकते हैं और मैं उसे explain करणाँ अबसे यह थी आज की वीडियो hopefully आपका आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी वीडियो के related कोई question हो तो please segment section में mention करें मैं असका जवाब दूँगा वीडियो को like, share and comment करें चैनल को subscribe करें मैं आप से मिलूँगा next video में तब तके लिए Allah अपिस